वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
uppsc RO aro prelims 2024 जो 11 फेब 2024 को होना है, इसके लिए OFFLINE test series चल रही है study for civil services की। उत्तर प्रदेश के विभिन्न सेंटर्स में कई सारे लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं। पहला test जो ये आपका कंडक्ट हुआ था 6 जनवरी को, इसका सेट ए यहाँ पर सॉल्व करके दिखाया जाएगा हमारी एक्सपर्ट टीम मेंबर के द्वारा, और यहाँ से आप अपने उत्तर भी ला सकते हैं। हालांकि पोर्टल से पीडीएफ भी आंसर की और एक्सप्लेनेशन की डाउनलोड कर सकेंगे आप, लेकिन अगर वीडियो से उत्तर देखना चाहते हैं तो यहाँ से देख सकते हैं। ये हमारा पूरा क्वेश्चन पेपर है, इसमें सेट ए का दिखा रहे हैं, लेकिन सेट बी वाले भी इससे मिला सकते हैं, क्योंकि अब आपके पास पीडीएफ तो आई गई होगी सोल्यूशन की। आप यहाँ पे एक्सप्लेनेशन सुन समझ सकते हैं। कुछ लोगों को दिक्कत थी, कई सारे ट्रिकी टफ क्वेश्चन इसमें डाले गए हैं, उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं ये यहाँ पे बताया गया है। हिंदी का जिनको की मिलाना है तो पिंड मैसेज में आपको हिंदी का लिंक भी मिल जाएगा यहाँ से। pcs प्रीलिम्स 2024 के लिए हमारे कोर्सेज शुरू हो चुके हैं। आप गिवन नंबर्स पर कॉल करके WhatsApp करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमारे विभिन्न पेड बैचेस के बारे में 844 पेजेस का यहाँ पर कंप्लीट स्टडी मटेरियल का लास्ट मोमेंट वाला जो सिलेक्शन मटेरियल हम लोग रिलीज करते हैं वो भी ग्रुप शुरू हो चुका है, आप उसमें एडमिशन ले सकते हैं।
study for civil services की ओर से OFFLINE test जो आयोजित किए जा रहे हैं, 6 जनवरी को पहला test हमारा था। उत्तर प्रदेश में विभिन्न केंद्रों पर इसे आयोजित किया गया था और आप में से कई सारे अभ्यर्थियों ने इसमें साक्षात हिस्सा लिया था। तो उन्होंने हार्ड कॉपी के रूप में बुकलेट, आंसर बुकलेट और क्वेश्चन बुकलेट उनके पास होगी, आंसर भी वो जान चुके होंगे, उन्होंने ATTEMPT किया है। लेकिन बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि परीक्षा केंद्र तक नहीं पहुंच पाए थे और उनकी प्रबल इच्छा थी कि पेपर कैसा था ये देखा जाए। तो यहाँ वीडियो के माध्यम से एक्सप्लेनेशन भी दी जा रही है और आप पेपर भी देख लेंगे, लेकिन वो परीक्षा वाला अनुभव आपको तभी मिलेगा जब आप इसमें हिस्सा लेंगे। तो फिलहाल gs के जो प्रश्न थे 140, उन पर हम चर्चा करने वाले हैं। ये 6 जनवरी का पेपर है, ठीक 3 घंटे का पूरा समय दिया गया था, लेकिन 3 घंटे में आपको हिंदी के भी प्रश्न करने थे 60। तो हिंदी वाली जो एक्सप्लेनेशन है वो पहले ही दे दी गई, उसका वीडियो कल आ गया था तो उसको देख लीजिएगा, यूट्यूब पे अवेलेबल है। ये gs का है, 140 प्रश्न हम देखेंगे। आइए शुरू करते हैं। बुकलेट हमारी कुछ इसी प्रकार की थी, मतलब ये हिंदी अंग्रेजी दोनों में इंस्ट्रक्शन छपे हुए हैं जैसे आयोग देता है। और बाकी प्रश्नों का आरंभ यहाँ से होता है। 140 प्रश्न देखिए। पहला क्वेश्चन, इसमें ये मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का क्वेश्चन है। इसमें 3 स्टेटमेंट दिए हुए हैं, जो सही है उसकी तलाश आपको करनी है। तो देखिएगा ध्यान से। अनाथ बालिकाओं की देखभाल और शिक्षा के लिए वर्ष अठारह सौ छियानवे में धोंडो केशव कर्वे के द्वारा एक अनाथ बालिकाश्रम की स्थापना की गई थी, पहला। दूसरा स्टेटमेंट यह है कि रमाबाई रानाडे ने महिलाओं और बच्चों के कल्याण तथा विधवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के उद्देश्य से वर्ष 1909 में पुणे में, पुणे महाराष्ट्र में सेवा सदन की स्थापना की थी। रैयतवाड़ी बंदोबस्त के प्रणेता थे थॉमस मुनरो और अलेक्जेंडर रीड, और यह व्यवस्था ब्रिटिश भारत के 51% यानी 51% भूक्षेत्र पर लागू की गई थी। इसमें से सही कौन सा है ये आपको देखना था।
तो ध्यान से देखिएगा, इसमें सब जितने भी स्टेटमेंट दिए हुए हैं सभी के सभी सही हैं, इसीलिए हम सी का चयन करते हैं, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड। ठीक, सभी करेक्ट है। प्रश्न संख्या दो में आपको क्रोनोलॉजी अरेंज करनी है। तो यहाँ कहा जा रहा है कि पहली पहला जो सौर ऊर्जा संयंत्र है वो स्थापित होता है। दूसरा कि रसड़ा में पहली जूट मिल की शुरुआत होती है। रसड़ा कहाँ पे है ये आपको पता होना चाहिए। रसड़ा कहिए चाहे रिसड़ा कहिए, मतलब ये क्षेत्र जो है ये कहाँ किस इलाके में आता है, अंदाजा रहेगा तो आप अंदाजा इस, मतलब सही प्रश्न तक और सही उत्तर तक पहुँच जाएंगे। तो रसड़ा में पहली जूट मिल की शुरुआत होती है। इसके बाद भारत में पहली बार इस्पात का उत्पादन शुरू होता है और बम्बई में पहली कपड़ा मिल शुरू होती है। तो आपको इनकी तारीखें पता होनी चाहिए, तभी आप अरेंज कर पाएंगे। फिलहाल इसका जो सही जवाब था वो इसमें से था आपका बी वाला। ठीक, बी को आपने चुना। चौथा, दूसरा, तीसरा और पहला इसी क्रम में करेंगे। पहला सौर ऊर्जा संयंत्र 2012 में, ठीक। रिसड़ा में जो पहली जूट मिल की शुरुआत होती है वो समय था 1855 का, ठीक है, ये जूट मिल वाला। और इस्पात का उत्पादन शुरू होता है भारत में पहली बार 1874 में, 1874 में। और बम्बई में पहली कपड़ा मिल का आगाज होता है वो समय था अठारह सौ चौवन का। तो सबसे नया इसमें क्या है, सौर ऊर्जा संयंत्र। वैसे भी सौर ऊर्जा के नाम पे आपको पता लग ही जाएगा कि ये सबसे बाद वाला है, तो इसमें से हमने बी को चुना था। इसके बाद जो तीसरा प्रश्न है, ये दूसरा आपने हल किया, इसमें क्रोनोलॉजी थी, तीसरे वाले में भी वही है, मतलब कालानुक्रम में आपको व्यवस्थित करना है, ऐसे प्रश्न आयोग अक्सर देता है। तो यहाँ कुछ हड़तालों का दिया हुआ है, मतलब स्ट्राइक है, जैसे कि ग्रेट इंडियन पेनिसुलर रेलवे हड़ताल है पहली, उसके बाद गोलमुरी टिन प्लेट हड़ताल है, असम बंगाल रेलवे हड़ताल है, अहमदाबाद टेक्सटाइल हड़ताल है। इसको आपको अरेंज करना था, सबसे पहले वाली और अंत में सबसे बाद वाली। तो इसमें अगर आप देखेंगे ध्यान से तो जो हड़तालों का क्रम है, इसमें गोलमुरी टिन प्लेट हड़ताल का टाइम है 1929, ठीक। इसके बाद ग्रेट इंडियन पेनिसुलर रेलवे हड़ताल जो है इसका टाइम है 1930, ठीक है, 1930। असम बंगाल रेलवे हड़ताल का अगर देखा जाए तो 1921 और अहमदाबाद टेक्सटाइल हड़ताल का जो समय है वो आपका यहाँ पर हो जाएगा 1918, ठीक है, 1918। अहमदाबाद टेक्सटाइल हड़ताल जो है ना स्ट्राइक, ये आपकी 1918 की है, असम बंगाल वाली 1921 की है और पेनिसुलर रेलवे हड़ताल जो थी वो 1930 की है, जबकि टिन प्लेट वाली जो है वो आपकी गोलमुरी टिन प्लेट हड़ताल जो है वो असल में 1929 की है। तो इसमें से आप देख लीजिएगा कौन सा सही विकल्प होगा, तारीखें आपको पता होनी चाहिए। प्रश्न संख्या चार को देखते हैं। चौथे क्वेश्चन में कहा गया कि द सत्य महिमा धर्म ऑफ उड़ीसा, इसकी स्थापना की गई थी महिमा गोसाई के द्वारा। गुजरात के स्वामीनारायण संप्रदाय की स्थापना सहजानंद स्वामी के द्वारा की गई थी। साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना सर सैयद अहमद खान ने की थी और सेवा समिति बॉय स्काउट्स एसोसिएशन जो है ये श्रीराम वाजपेयी के द्वारा स्थापित हुआ था। तो अब आपको ये देखना था कि इसमें सही कौन सा है, ठीक है, सही कौन सा है बताइए।
तो चौथा आप देख रहे हैं, सही जवाब इसका डी वाला होगा। इसमें जितने भी दिए हुए हैं सभी के सभी ठीक ठाक है। ठीक है, डी वाले विकल्प को हम चुनते हैं। ये डी वाला ऑप्शन हमने चुना, मतलब द सत्य महिमा धर्म ऑफ ओडिशा की स्थापना महिमा गोसाई के द्वारा अठारह सौ बासठ में होती है और सहजानंद स्वामी के द्वारा 19वीं शताब्दी में गुजरात में जो स्वामीनारायण संप्रदाय है उसको इस्टेब्लिश किया जाता है। और साइंटिफिक सोसाइटी जो है ये सर सैयद अहमद खां के द्वारा ही स्थापित की जाती है। समय था इसका एटीन सिक्सटी फोर का, ठीक है, एटीन सिक्सटी फोर, अठारह सौ चौंसठ। और सेवा समिति बॉय स्काउट एसोसिएशन ये श्री राम वाजपेयी के सौजन्य से बम्बई में स्थापित होता है। इसका स्थान था बम्बई और समय था 1914 का। तो ठीक है, हमने डी को चुना है। प्रश्न संख्या पाँच की ओर चलते हैं। यहाँ देखिए गलत जो है उसकी तलाश आपको करनी थी। तो पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम यानी पंजाब लैंड एलाइनेशन एक्ट जो है इसको वर्ष 1900 में वर्ष 1900 में लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में पारित किया गया था। मतलब समय दिया हुआ है और उस समय गवर्नर जनरल या वायसराय कौन था वो दिया हुआ है। इसके बाद कहा गया कि 1876 यानी 1876 में लॉर्ड लिटन के द्वारा ये सुझाव दिया गया था कि भारतीय राजाओं की एक आंतरिक परिषद का गठन किया जाना चाहिए। ये जो इनर काउंसिल है ये भारतीय राजाओं के लिए बनाई जानी चाहिए। मदर टेरेसा ने कहा था कि ब्रिटिश साम्राज्य पूरी तरह से सड़ा हुआ है और हर दिशा में भ्रष्ट, अत्याचारी और हीन है, मतलब कहीं से भी ये ठीक नहीं है, ऐसा मदर टेरेसा का कथन था। और इल्बर्ट बिल ये 1833 में लॉर्ड रिपन के शासनकाल के दौरान पेश किया गया था और इसमें अच्छा खासा विवा-, विवाद होता है। तो अब आपको देखना है कि इसमें गलती कहाँ पर है। प्रश्न संख्या पाँच, सही जवाब इसका सी हो जाएगा। यहाँ जो मदर टेरेसा का स्टेटमेंट दिया हुआ है ना, इसी में गड़बड़ है। ये जो कथन आप देख रहे हैं ये सिस्टर निवेदिता का है, मदर टेरेसा का नहीं है, उनका तो समय बाद का है। सिस्टर निवेदिता ने कहा था कि ब्रिटिश साम्राज्य पूरी तरह से सड़ा गला है, इसमें कोई भी अच्छी बात नहीं। तो ये एकमात्र गलत है, बाकी सारे सही। ठीक है, लॉर्ड रिपन के समय में अठारह सौ तिरासी में इल्बर्ट बिल आता है। और बाकी जितनी चीज़ें हैं, चैम्बर ऑफ प्रिंसेस का आप सुनते हैं 1921 में ये गठन इसका किया जाता है, लॉर्ड लिटन के ही सुझाव पे ये गठित भी किया जाता है। तो बाकी चीज़ें ठीक हैं। अब इसके बाद छठवें क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर कुछ तीन स्टेटमेंट दिए हैं, सही कौन सा है ये आपको बताना है, एक से ज़्यादा सही हो जाएगा। तो यहाँ पर कहा गया कि मोहनदास करमचंद गांधी ने 1903 में, समय ध्यान से देखिएगा, 1903 में अहमदाबाद में इंडियन ओपिनियन नाम का समाचार पत्र शुरू किया था। मोतीलाल तेजावल या तेजावत कहिए, मोती, मोतीलाल तेजावत, इन्होंने भीलों को संगठित किया था और भील आंदोलन ने असहयोग की गतिविधियों को मजबूत किया था। असहयोग आंदोलन में इनका योगदान है, ऐसा कहा गया। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना 1870 में महादेव गोविंद रानाडे और गणेश वासुदेव जोशी के द्वारा की गई थी। तो अब आपको बताना है कि इसमें से कौन सा करेक्ट है। प्रश्न संख्या छः, और इसका जो सही जवाब है वो इसमें आपका हो जाएगा बी वाला। दूसरा और तीसरा इसमें सही है, लेकिन पहला वाला जो दिया हुआ है ना उसमें गड़बड़ है। मोहनदास करमचंद गांधी यानी अपने महात्मा गांधी जो हैं, इन्होंने 1903 में दक्षिण अफ्रीका में ये इंडियन ओपिनियन को शुरू किया था, न कि गुजरात में। ये इसकी स्टार्टिंग गुजरात में नहीं होती है, तो ये स्थान गलत दिया हुआ है। बाकी दोनों ही स्टेटमेंट एकदम सही है, उसमें कोई समस्या नहीं है। प्रश्न संख्या सात को देखते हैं। यहाँ पर कुछ तीन स्टेटमेंट हैं, आपको जो सही है उसकी तलाश करनी है। तो वेदांत कॉलेज जो है इसकी स्थापना होती है 1825 में और इसके संस्थापक थे राजा राममोहन राय, ऐसा दिया है। सोम प्रकाश समाचार पत्र था, सोम प्रकाश एक समाचार पत्र था और ईश्वर चंद्र विद्यासागर के द्वारा अठारह सौ उनसठ में द्वारकानाथ विद्याभूषण के संपादन में इसको शुरू किया गया था। माने संस्थापक हैं ईश्वर चंद्र विद्यासागर और इसके संपादक हैं द्वारकानाथ विद्याभूषण, ऐसा कहा गया। होम रूल को बढ़ावा देने के लिए श्यामजी कृष्ण वर्मा ने लाला लाजपत राय के साथ मिलकर 1905 में लंदन में प्रभावशाली इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना की थी। अब ये जो तीन स्टेटमेंट आप देख रहे हैं, इसमें से सही कौन सा है ये आपको बताना है, ध्यानपूर्वक देखिएगा। और आपका जो सातवां क्वेश्चन है इसका सही जवाब इसमें से हो जाएगा आपका सी वाला। तीनों ही कथन सही है, तीनों में कोई समस्या नहीं है, ठीक, तीनों ही स्टेटमेंट सत्य हैं। वेदांत कॉलेज 1825 का है, राजा राममोहन राय इसके संस्थापक थे, सोम प्रकाश का आप जानते ही हैं। ईश्वर चंद्र विद्यासागर ध्यान दीजिएगा, उन्होंने स्थापना की थी, शुरुआत की थी, संपादक वो नहीं थे, संपादक थे द्वारकानाथ विद्याभूषण। और सूरत, गुजरात का जो सूरत है वहां पर जन्मे थे श्यामजी कृष्ण वर्मा। इन्होंने होम रूल को बढ़ावा देने का काम किया था और उसी के सौजन्य, मतलब उन्हीं के प्रयासों से ये होम रूल सोसाइटी जो है इसकी स्थापना होती। ठीक, तो इसमें से हमने सी को चुना। अब इसके बाद आठवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें तीन स्टेटमेंट है, आपको जो कथन है यानी स्टेटमेंट है उन पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट कहता है कि इंडियन मिरर नाम का जो न्यूज़पेपर है ये स्टार्ट होता है अठारह सौ बासठ में और इसकी स्टार्टिंग होती, होती है कलकत्ता में। ठीक है, इसका जो ओरिजिन है वो कलकत्ता से होता है देवेंद्र नाथ टैगोर के माध्यम से, और यह समाचार पत्र अंग्रेजी में प्रकाशित होता था, ये इंग्लिश का न्यूज़पेपर था, ऐसा कहा गया। तीसरा स्टेटमेंट, माफ कीजिएगा, दूसरा स्टेटमेंट जो है वो ये कह रहा है कि ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनतालीस में और कहाँ पर हुई थी तो पश्चिम बंगाल में, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। फॉरवर्ड ब्लॉक का अखिल भारतीय सम्मेलन 1942 में नागपुर में आयोजित किया गया था। अब आपको ये बताना होगा कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट ठीक है, तीनों सही है या कोई दो ठीक है इसमें से। तो आठवां आप देख रहे हैं, सही जवाब इसका क्या होगा, ए हो जाएगा, केवल पहला और दूसरा ही इसमें सही है। जो तीसरा वाला स्टेटमेंट यहाँ फॉरवर्ड ब्लॉक के अखिल भारतीय सम्मेलन वाला है वो गड़बड़ है, है ना। फॉरवर्ड ब्लॉक का अखिल भारतीय सम्मेलन 1940 में होता है नागपुर में।
1942 के आसपास तो यहाँ नेताजी की जो गतिविधियाँ हैं वो बाहर चली जाती हैं, देश से हट जाती हैं, देश देश में जो उनका प्रयास था वो यहाँ से विस्थापित होकर विदेश में होने लगता है, बाहर से ये आज़ादी दिलाने की कोशिश करते हैं। तो 1942 का आप यहाँ जो समय देख रहे हैं वो 40 होना चाहिए था। फिलहाल आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 9 को देखते हैं। यहाँ पर भी फिर स्टेटमेंट दिए हुए हैं और ये जो कथन है इनका संबंध इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी से है। ठीक है, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी के बारे में चार स्टेटमेंट दिए हैं, उसमें से कौन सा सही है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर कहा गया कि इसकी स्थापना समाज में ब्राह्मणवादी और पूंजीवादी संरचनाओं के खिलाफ एक राजनीतिक संगठन के तौर पे की गई थी। इसके गठन के समय कम्युनिस्ट नेताओं ने इसका विरोध किया था, समर्थन नहीं किया था, मतलब विरोधी थे। और 1937 का जो समय था, तीसरा स्टेटमेंट, 1937 के जो प्रोविंशियल इलेक्शन थे, प्रांतीय चुनाव थे, उनमें से 17 में से 13 सीटें इसके हाथ लगी थी। किसके? इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी के। और इसने औद्योगिक विवाद विधेयक यानी उन्नीस सौ उनतालीस वाला जो था उसकी शुरुआत का विरोध किया था। और क्यों किया था? क्योंकि इसने श्रमिकों के हड़ताल करने के अधिकार को हटा दिया था। मतलब इस विधेयक के पास होने से क्या होता, जो लेबर थे वो हड़ताल नहीं कर सकते थे। तो कुल मिलाकर इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी का आपने यहाँ जो योगदान है उसे देखा, लेकिन सारे कथन सही हो या आवश्यक नहीं है, तो बताइए कि इसमें ठीक कौन सा है। प्रश्न को आप देख रहे हैं और इसका जो सही जवाब है वो इसमें हो जाएगा, सही ही सिर्फ हमें चाहिए था तो हम सिर्फ एक को चुनेंगे, पहला दूसरा तो ठीक है, लेकिन बाकी जो दोनों है ना उसमें गड़बड़। मतलब इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी का जहां तक आप देख रहे हैं तो ये ब्राह्मणवादी गतिविधियों को सीमित करने के उद्देश्य से राजनीतिक संगठन के रूप में सामने आता है। साथ में पूंजीवादी संरचनाओं का भी ये विरोध कर रहा था। ये 1936 में स्थापित हुआ था डॉक्टर बी आर अंबेडकर के माध्यम से, और गठन के समय कम, कम्युनिस्ट नेताओं के द्वारा इसका विरोध किया गया था, समर्थन नहीं किया गया था। तो ये दोनों सही था स्टेटमेंट। बाकी 1937 का जो प्रांतीय चुनाव था, यहाँ आप देख रहे हैं ना, उसमें 17 में से 13 नहीं बल्कि 15 सीटें इसे प्राप्त होती हैं। यहाँ सीटों की संख्या में त्रुटि है। और औद्योगिक विवाद विधेयक जो था 1937 वाला, यहाँ उनतालीस दिया हुआ है, यहाँ पर क्या होना चाहिए, 37 होना चाहिए। इसका इसने विरोध किया था और विरोध करने का जो कारण है वो बिल्कुल ठीक दिया है, लेकिन समय सही नहीं दिया था, इसलिए हमने दोनों को गलत कह दिया। तो हमारा उत्तर है ए। इसके बाद प्रश्न संख्या अगले को देखते हैं जो कि है दसवां, और यहाँ पर तीन स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट ये कहता है, इसमें भी आपको सही ही तलाशना है कि भरधवस का वर्णन सबसे पहले प्राकृत भाषा में खारवेल के हाथी गुम्फा अभिलेख से प्राप्त होता है। भारतवर्ष इसको रूपांतरित करके समझा गया, लेकिन प्राकृत में लिखा हुआ था भरधवस। तो ये जो भरधवस शब्द है ये हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन से प्राप्त हुआ है, जो कि खारवेल का है, कलिंग के राजा के सौजन्य से स्थापित करवाया गया। इसके बाद दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि ईरानी विद्वानों ने भारत को यिंतु कहा है, ठीक। और मगध का राजा था बिंदुसार, इसने भगवान बुद्ध के निवास स्थान के लिए वेणुवन नाम का महाविहार बनवाया था। अब आप बताइए, प्राचीन भारत का जो क्वेश्चन है इसमें से सही स्टेटमेंट कौन से है? दसवां, तो दसवें का जो सही जवाब है वो इसमें आपका हो जाएगा ए वाला, ठीक। ए को इसलिए चुना क्योंकि इसमें एकमात्र पहला ही सही है, भरधवस वाला सही, ये इन्फॉर्मेशन ठीक है कि प्राकृत में लिखा गया था, ये शब्द प्राकृत का है और बाद में इसका संस्कृत रूपांतरण भारतवर्ष के रूप में किया गया। खारवेल के हाथी गुम्फा अभिलेख से इसका ब्यौरा मिलता है, ठीक। बाकी यिन तू जो कह के संबोधित करने का काम था ये वेनसांग का था, ये ईरानी विद्वानों का नहीं था। यिन तू का मतलब होता है चंद्रमा। और मगध का राजा था बिंदुसार नहीं बल्कि बिंबिसार, हर्यक वंश का। बिंदुसार अगर आप कहेंगे तब तो मौर्य डायनेस्टी में आ जाएगा। ये हर्यक वंश का बिंबिसार था जिसने कि गौतम बुद्ध के निवास स्थान के लिए वेणुवन को बनवाया था। वेणुवन क्या था? ये एक महाविहार था। तो हमने केवल ए को चुना। प्रश्न संख्या ग्यारह में चलते हैं। यहाँ पर हड़प्पा स्थल का चयन आपको करना है। तो बीरभानपुर दिया है, लोटेश्वर दिया है, पैसरा दिया है और बालू दिया है, इसमें से बताइए। देखिए इलेवेंथ क्वेश्चन जो आपने देखा ना, इसका सही जवाब इसमें से क्या हो जाएगा, ध्यान से देख लीजिए। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें से डी वाला, ठीक। बालू मध्य पाषाणकालीन स्थल और उसकी वर्तमान अवस्थिति जब आप देखते हैं ना तो उसमें बीरभानपुर, लोटेश्वर और पैसरा का नाम आता है। साथ में सराय नाहर राय को भी आप उसी से जोड़कर देखते हैं। बाकी हड़प्पापुरा स्थल में अगर देखें तो बालू का नाम आता है। कैथल जिले में ये पड़ता है स्थान। बालू नाम की जगह कहाँ पे है? ये हरियाणा में जो कैथल नाम का कैथल जिला है वहाँ पर है। बीरभानपुर अच्छा कहाँ है? तो बीरभानपुर की लोकेशन पश्चिम बंगाल में, लोटेश्वर आपका गुजरात में पड़ेगा, पाटल जिला, और पैसरा जो आप देखते हैं ये मुंगेर में है, यानी बिहार में। तो इसका हमने डी चुना। इसके बाद प्रश्न संख्या बारह को देखें, यहाँ तीन स्टेटमेंट है और इस पर आपको विचार करके बताना है कि सही कौन सा है। तो फाहियान ने विशेष रूप से गुप्त काल के बारे में ब्यौरा दिया है, वेनसांग ने विशेष रूप से वर्धन काल के बारे में बताया है और ईद सिंह ने विशेष रूप से पूर्व मध्य काल के बारे में काफ़ी खास जानकारियां दी। तो बताइए इसमें सही क्या है? तीन विदेशी यात्रियों का यहाँ पर ब्यौरा दिया हुआ है, इसमें से सत्य कौन सा है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा इसमें से सी वाला, पहला, दूसरा, तीसरा, तीनों ही सत्य है, तीनों में कोई समस्या नहीं है, जैसी इंफॉर्मेशन है ठीक है। जो चीनी लेखक था वेनसांग, ये वर्धन डायनेस्टी या पुष्यभूति डायनेस्टी के बारे में काफ़ी अच्छी इंफॉर्मेशन अपने विवरण में दर्ज करता है, बाकियों का भी ठीक। इसके बाद तेरहवें को देखते हैं। यहाँ पर देखिए कुछ तीन स्टेटमेंट फिर से आ गए, ये तीन तीन का चल रहा है यहाँ पर, तो इसमें आपको देखना है कि सही कौन सा है। सबसे पहले मोहम्मद गोरी ने मंदिरों को तोड़कर मस्जिद बनाने और मुस्लिम शिक्षा देने की परंपरा को शुरू किया था। मोहम्मद बिन तुगलक ने किसानों के विकास के लिए उन्हें सोंधर नाम का एक एग्रीकल्चरल लोन जो है वो प्रोवाइड कराया था, मतलब कृषि ऋण उपलब्ध कराया था। इसका नाम था सोंधर। और औरंगजेब दिल्ली का पहला सुल्तान था जिसने कि अमीर सादा के पद पदों पर नियुक्ति की थी। ठीक, अमीर सादा ये जो पोस्ट है इस पे अपॉइंटमेंट का काम औरंगजेब के द्वारा किया गया था सबसे पहले। बताइए इसमें सही कौन सा है?
तो सही है इसका ए वाला, केवल पहला, दूसरा। तीसरा स्टेटमेंट यहाँ गड़बड़ है, ये जो पोस्ट और साथ में औरंगजेब का नाम जोड़ा हुआ है, तो हमने ए को चुना। अच्छा, यहाँ सही इन्फॉर्मेशन क्या हो सकती है? तो ये भी काम एमबीटी का ही था। मोहम्मद बिन तुगलक ने किसानों को सोंधर नाम का ऋण प्रदान करवाने का बंदोबस्त किया था और साथ में इसी ने ये दिल्ली का पहला ऐसा सुल्तान था जिसने कि अमीर सादा के पद पर नियुक्तियाँ की थी। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चौदह में कहा गया कि कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी ने देवगिरी का नाम बदलकर दौलताबाद कर दिया था। ये पहला स्टेटमेंट है। दूसरा स्टेटमेंट है कि सैयद डायनेस्टी ने दिल्ली सल्तनत में सबसे कम समय तक शासन किया था और इल्तुतमिश ने दिल्ली को न केवल भारत में तुर्की साम्राज्य का राजनीतिक और प्रशासनिक केंद्र बनाया, बल्कि उसकी सांस्कृतिक गतिविधियों को भी यहीं पर केंद्रित कर दिया। तो ये तीन स्टेटमेंट है और डी वाले में कहा गया है कि ए और सी दोनों सत्य हैं, ऐसा विकल्प दिया हुआ है। मतलब चार विकल्प आपके पास मौजूद हैं, डी वाला जो है वो दो विकल्पों का समर्थन करता है। तो आप बताएं कि इसमें से हम चुने किसको। चौदहवां आप देख रहे हैं और इसका जो सही जवाब है वो इसमें हो जाएगा सी वाला। इल्तुतमिश ने दिल्ली को न केवल भारत में तुर्की साम्राज्य का मतलब तुर्की साम्राज्य की एडमिनिस्ट्रेटिव और पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ का केंद्र बनाया, बल्कि इसको जो कल्चरल एक्टिविटीज़ थी उससे भी जोड़ दिया। यही वाला इसमें एकमात्र ठीक है, बाकी सारी इन्फॉर्मेशन गड़बड़ है। इसमें डी देने का मतलब ये नहीं है कि आप डी को चुन लेंगे। कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी के द्वारा देवगिरी का नाम दौलताबाद नहीं रखा गया था, देवगिरी का नाम कर दिया गया था कुतुबाबाद अपने नाम से। और 1327 के आसपास की बात है कि मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी को दिल्ली से देवगिरी यानी दौलताबाद शिफ्ट किया था। राजधानी परिवर्तन उसके गलत निर्णयों में से एक माना जाता है और उस समय उसने नाम रखा था देवगिरी का दौलताबाद। और खिलजी वंश ने सबसे कम समय तक शासन किया था, यहाँ सैयदों का दिया हुआ है, तो वो दोनों गलत है, सिर्फ सी वाला सही है इसमें। इसके बाद प्रश्न संख्या पंद्रह को देखते हैं। यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन आपको चुनना है। बाबर ने 17 मार्च 1527 को खानवा के युद्ध के बाद गाजी की उपाधि को धारण किया था और बाजार नियंत्रण व्यवस्था को लागू करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा दीवान रियासत नाम का एक विभाग स्थापित किया गया था। पानीपत के तीसरे युद्ध के समय मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय था और आलमगीर द्वितीय के शासनकाल में दिल्ली पर अहमद शाह अब्दाली का कब्जा था। प्लासी का युद्ध मुगल सम्राट मोहम्मद शाह के शासनकाल के दौरान लड़ा गया था। तो अब आपको बताना है कि इसमें से सही कौन सा है, बताइए। यहाँ कुछ पांच स्टेटमेंट दिए हुए हैं, पांचों भी सही हो सकते हैं, लेकिन ध्यान से देखिएगा। फिलहाल इसका जो सही जवाब है वो इसमें बी हो जाएगा, अर्थात पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा सही है। पहला ठीक है, ये खानवा वाला। दूसरा बाजार नियंत्रण व्यवस्था अलाउद्दीन खिलजी ठीक है, उसमें कोई समस्या नहीं है। पानीपत का तीसरा युद्ध ये भी सही है, है ना। चौथा वाला भी ठीक है, लेकिन ये प्लासी के युद्ध वाली जो इसमें इंफॉर्मेशन दी है ना, ये गड़बड़ है। प्लासी का युद्ध आलमगीर द्वितीय के शासनकाल के दौरान लड़ा गया था, मतलब दिल्ली पर उस समय अगर हम मुगल बादशाह का आधिपत्य देखें तो वो आलमगीर द्वितीय का था।
ठीक है, ये एकमात्र इसमें गड़बड़ है, तो हमने बी को चुना। प्रश्न संख्या 16 को देखिए, यहाँ पर कुछ सूची मिलान वाला दिया हुआ था, मतलब कुछ मेजर साइट्स दी हुई हैं और एक्सकेवेटर्स जो हैं उनके नाम दिए हुए हैं उत्खननकर्ता के। तो बालाथल है, कौशाम्बी है, हुलास है और गुप्फ कराल है। अब यहाँ नाम दिया है वीरेंद्रनाथ मिश्रा, काशीनाथ नारायण दीक्षित, अरुण कुमार शर्मा और गोवर्धन राय शर्मा। मिलान आपको करना है और नीचे कोड चुनना है। तो सोलहवां आपने ध्यान से देख लिया होगा, इसका जो सही जवाब है वो इसमें हो जाएगा आपका ए वाला। थोड़ा सा आपको आगे पीछे करके इसमें मिलान करना होगा। मतलब ये है कि बालाथल के उत्खननकर्ता कौन है? वीरेंद्रनाथ मिश्र हैं। इसमें कुछ नहीं, ये आमने सामने मैच। कौशाम्बी के हैं गोवर्धन, गोवर्धन राय शर्मा, ठीक, कौशाम्बी के क्या है? गोवर्धन राय शर्मा है। और हुलास के हैं काशीनाथ नारायण दीक्षित, दूसरे से मिला लीजिए। अब बचता है गुफकराल, इसको अरुण कुमार शर्मा जी से मिला लीजिए, काम हो जाएगा। तो हमने ए को चुना। प्रश्न संख्या सत्रह, यहाँ देखिए, इनकरेक्ट आपको चुनना है, बहुत देर से करेक्ट चुन रहे थे, यहाँ पर गलत की तलाश करनी है। तो आ, कुल मिलाकर तीन स्टेटमेंट है, ध्यान से देखिएगा। मुगल वंश की स्थापना बाबर ने 1526 में लोधी वंश के शासक इब्राहिम लोधी को हरा कर की थी, एक सीधा सा स्टेटमेंट। और कनिष्क के शासनकाल के दौरान चौथी बौद्ध संगीति यानी जो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल है उसको ऑर्गेनाइज किया गया था और वहाँ पे बुद्धिज्म के दो पर, दो टुकड़े हो जाते हैं, हीनयान और महायान। इसके बाद कहा गया कि 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर में सैनिकों ने चर्बी वाले कारतूसों के प्रयोग से मना कर दिया और एक सैनिक मंगल पांडे ने चौंतीसवीं, ध्यान से यहाँ एक एक जो डिजिट वगैरह है उसको देखिएगा, चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के अपने सहयोगी के विशेष सहायक पर आक्रमण करके उसकी हत्या कर दी। अपने सहयोगी के विशेष सहायक पर हमला करके इन्होंने उसे मार डाला था, ऐसा दिया हुआ है। तो अब आप बताइएगा कि इसमें गलती कहाँ पर है, सारे सही भी हो सकते हैं, तो ध्यान से देखिए, करेक्ट आंसर इसका डी ही है। ठीक, इसमें जितने हैं सभी सही हैं, इनमें से कोई नहीं गलत है, इसका मतलब है कि जितने हैं सभी सही हैं। ये आपको देखने में लग रहा होगा कि इसमें सारी इंफॉर्मेशन ठीक है या नहीं, लेकिन सत्य है। ठीक, इसके बाद आगे बढ़ते हैं। तीनों स्टेटमेंट यहाँ परफेक्ट थे। प्रश्न संख्या अट्ठारह, और यहाँ फिर कुछ स्टेटमेंट हैं, चार हैं टोटल, और करेक्ट आपसे पूछा जा रहा है कौन सा है। यहाँ से ज्योग्राफी आरंभ हो गई है। कहा गया कि उत्तर पश्चिमी रूस में स्थित लडोगा झील अपने सतह क्षेत्र और पानी की मात्रा दोनों के मामले में यूरोप की सबसे बड़ी झील है और सुपीरियर झील दुनिया की सबसे बड़ी अलवणीय झील है। ठीक, फ्रेश वाटर लेक है और सतह क्षेत्र के संदर्भ में उत्तर अमेरिका में ये सबसे बड़ी है। जो इसका सरफेस एरिया है वो नॉर्थ अमेरिका में देखा जाए तो सबसे बड़ा है। इसके बाद विक्टोरिया लेक के बारे में या विक्टोरिया झील के बारे में कहा जा रहा है कि ये अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है। किस मामले में? तो वही सरफेस एरिया के मामले में। और बैकाल लेक जो है ये दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी झील है। अब इसमें सही कौन सा है?
तो अट्ठारह को आप देख रहे हैं, सही जवाब इसका क्या हो जाएगा? देखिए ध्यान से, इसमें सफ़ेद झूठ किसमें बोला गया है? बैकाल को आप भी जानते हैं कि ये रूस की है, ये अमेरिका में कहाँ से चली जाएगी? तो ये संभव नहीं है, चौथा गलत है, और चौथा गलत है तो फिर इसमें हमारे पास दो ही ऑप्शन बचते हैं। दो को आप आराम से एलिमिनेट कर सकते हैं, ए और बी में से आपको चुनना था, और ए और बी में से थोड़ा थोड़ा सा भी आप तीनों स्टेटमेंट के बारे में जानते हैं तो आप बी को चुनेंगे। पहला, दूसरा और तीसरा तीनों सत्य है, केवल चौथा वाला गलत है। ठीक, इसके बाद आगे चलते हैं और प्रश्न संख्या उन्नीसवें को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया कि भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किन देशों से होकर गुजरती है। अब यहाँ देशों के नाम दिए हैं, तो माल्टा, कोलंबिया, साओ टोम और प्रिंसिपे, इंडोनेशिया और मालदीव। इक्वेटर कहाँ कहाँ से पास करता है ये आपको देखना है। ऐसे ही ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉर्न का भी पता होना चाहिए कहाँ कहाँ किन देशों से गुजरती। फिलहाल उन्नीसवां जो है इसका सही जवाब इसमें से क्या होगा? सही जवाब इसका हो जाएगा सी वाला, मतलब दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। ठीक, तो हमने सी को चुना। अब बात यह है कि इक्वेटर जो है वो तेरह देशों से होकर गुजरता है। दक्षिण अमेरिका, अब यहाँ महाद्वीप के हिसाब से आप देखें तो दक्षिण अमेरिका में इक्वेडोर, कोलंबिया और ब्राज़ील से, अफ्रीका में गैबून, कांगो मतलब कांगो, कांगो रिपब्लिक जो है आपका, Uganda, Kenya, Sao Tome, Principe और सोमालिया, ये ऐसे देश हैं जहाँ से कि होकर इक्वेटर पास करता है। एशिया में मालदीव और इंडोनेशिया से, और किरीबाती जो है ये ओशेनिया में आता है, वहाँ से भी इक्वेटर गुजरता है। तो हमने सी को चुना। प्रश्न संख्या बीस को देखते हैं, यहाँ आ जाइए। देखिए इसमें तीन स्टेटमेंट हैं, आपको जो सही है उसकी तलाश करनी है। तो भारत की मानक मध्याह्न रेखा उत्तर प्रदेश राज्य के शहर मिर्जापुर से होकर गुजरती है। भारत की मानक मध्याह्न रेखा उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा और त्रिपुरा से होकर गुजरती है। ठीक है, मानक मध्याह्न रेखा यानी देशांतर रेखाओं के पैटर्न पे उसे ड्रॉ किया जाएगा, यानी ये खड़ी रेखाएं होती हैं उत्तर से दक्षिण को मिलाने वाली। तो अब यहाँ ध्यान से देखिएगा कहाँ कहाँ से होकर गुजर रही है। और भारत के पहले परमाणु रिएक्टर अप्सरा का संचालन अगस्त 1956 में किया गया था और भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र का जो ट्रॉम्बे परिसर है वहां से ये आरंभ होता है। तो अब आप बताइए इसमें सही कौन सा है? देखिए बीसवां जो है ना, इसका सही जवाब इसमें से सी हो जाएगा, केवल पहला और तीसरा ही सही है। ये जो दूसरा दिया हुआ है ना, इसमें साफ साफ देखकर पता लग रहा है कि इतने स्थानों को ये एक साथ कैसे कवर करेगी। ये कोई कर्क रेखा तो है नहीं कि आराम से ये जितने भी प्लेन पैरेलल आपके राज्य मिलेंगे सबसे होकर गुजर जाएगी। तो इनमें मानक मध्याह्न रेखा का अगर हम देखें तो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा और आंध्र से होकर गुजरती है, इसमें त्रिपुरा नहीं आएगा। ठीक, त्रिपुरा जो है वो कर्क रेखा की जद में आता है, लेकिन यहाँ मानक मध्याह्न रेखा जो है इसकी जद में नहीं आएगा। तो इसमें से हम दूसरे वाले स्टेटमेंट को निकाल लेंगे, बाकी पहला तीसरा सही है। प्रश्न संख्या 21 को देखते हैं। यहाँ पर फिर से चार स्टेटमेंट दिए हैं, जो सही है उसकी तलाश करनी है। तो जंगल महल नाम का एक क्षेत्र है जो कि मणिपुर राज्य में पाया जाता है, इसका नाम है जंगल महल।
इसके बाद 30 डिग्री जो देशांतर है आपका, लॉन्गिट्यूड है, इसके कारण ही भारत में सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी भागों के समय में लगभग दो घंटे का अंतर, यानी अरुणाचल से गुजरात के बीच में दो घंटे का फर्क पाया जाता है। छत्तीसगढ़ का कोल्हान नाम का एक एरिया है जो कि खनिज उत्पादन के लिए काफ़ी अच्छे तौर पे जाना जाता है, मतलब मिनरल प्रोडक्शन के लिए उसको जानते हैं। और मध्य प्रदेश के धार जिले में विंध्य पर्वतमाला से निकलने वाली माही रिवर कर्क रेखा को दो बार काटती है। अब आप बताइए इसमें सही कौन सा है? तो सही जवाब इसका बी वाला हो जाएगा। दूसरा और चौथा सही है, दूसरा सही है, चौथा सही है, लेकिन पहला तीसरा गलत है। ये जो जंगल महल है ना, जंगल महल नहीं जंगल महाल कहा जाता है। जंगल महल क्षेत्र है पश्चिम बंगाल में और यहाँ दिया हुआ है मणिपुर में, तो ये पहला गलत हो गया। और तीसरे में क्या समस्या है? तो ये जो कोल्हान एरिया आप देख रहे हैं मिनरल के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है, ये झारखंड में है। छत्तीसगढ़ से भी पाए जाते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन ये जो एरिया है ये आपका झारखंड का है। ठीक है, तो हमने बी को चुना। प्रश्न संख्या 22 में चलते हैं। यहाँ देखिए, इसमें आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो दार्जिलिंग और सिक्किम, मतलब सिक्किम हिमालय क्षेत्र जो है, इसमें द्वार स्थलाकृतियां पाई जाती हैं। द्वार, ये द्वार का बिगड़ा हुआ रूप है, मतलब द्वार का अर्थ क्या होता है? दरवाजा। द्वार या दर्रा शब्द जो है ये पर्वतों के बीच में से प्राकृतिक मार्ग उपलब्ध कराने वाले क्षेत्र होते हैं। फिलहाल ये जो स्थलाकृतियां हैं, द्वार स्थलाकृतियां, इनका इस्तेमाल चाय बागान लगाने के लिए किया जाता है। इसके बाद पश्चिमी घाट को महाराष्ट्र में सह्याद्री कहा जाता है, कर्नाटक तथा तमिलनाडु में नीलगिरी कहा जाता है और केरल में अन्नामलाई और इलायची की पहाड़ियां यानी कार्डेमम हिल्स के रूप में जाना जाता है, ऐसे कहा गया। लघु हिमालय को हिमाचल प्रदेश में नागटिब्बा कहा जाता है, ध्यान से देखिएगा, और उत्तराखंड में धौलाधर कहा जाता है। तो अब ये जो पर्वतों का यहाँ नामकरण किया गया है ना, पर्वतमालाओं का, बहुत ध्यान से देखिएगा और बताइए इसमें सही कौन सा है। प्रश्न संख्या 22, सही जवाब इसका हो जाएगा आपका ए वाला। पहला दूसरा तो ठीक है, दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय में ये द्वार स्थलाकृतियां ढलान युक्त होने की वजह से यहाँ चाय बागान लगाए जाते हैं। नमी की मात्रा अच्छी है लेकिन पानी रुकता नहीं है क्योंकि ढालू एरिया है, और ऐसे ही क्षेत्र आदर्श होते हैं चाय के बागानों के लिए। मतलब वर्षा हो, खूब आर्द्रता रहे, लेकिन वहां पर पानी टिके ना, स्थिर न रहे। दूसरा पश्चिमी घाट वाला भी बिल्कुल ठीक दिया है, लेकिन यहाँ समस्या है ये नागटिब्बा और धौलाधर वाला। लघु हिमालय को हिमाचल में कहते हैं धौलाधर और उत्तराखंड में कहते हैं नागटिब्बा। यहाँ ये गलत दिया हुआ है, उल्टा दे दिया है असल में। तो हमने ए को चुना। प्रश्न संख्या 23 में चलते हैं, यहाँ आ जाइए। श्रीलंका भारत से मन्नार की खाड़ी और पाक जलडमरू मध्य के द्वारा अलग होता है। कांगो नदी एकमात्र ऐसी मुख्य नदी है जो कि भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है। और भारत के चार उत्तर पूर्वी राज्य हैं, अरुणाचल, मेघालय, मणिपुर और मिजोरम। ये अपनी सीमा रेखा को म्यांमार के साथ साझा करते हैं। अब आप बताइए कि इसमें सही कौन सा है। प्रश्न संख्या 23, और इसका जो सही जवाब है वो इसमें ए हो जाएगा, पहला और दूसरा इसमें से ठीक है, लेकिन तीसरा वाला गड़बड़ है।
देखिए, भारत के चार उत्तर पूर्वी जो राज्य हैं उसमें अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम आएगा। यहाँ पर मेघालय को डाल दिया है, इस वजह से काम गड़बड़ हो गया है। प्रश्न संख्या 24 में चलते हैं। यहाँ देखिएगा कुछ तीन स्टेटमेंट है। कहा गया कि इसमें से सही की तलाश करिएगा। भारत में कर्क रेखा, यहाँ ध्यान से देखिएगा, भारत में कर्क रेखा तथा भारतीय मानक समय रेखा का जो कटान बिंदु है, कर्क रेखा ऐसे, मानक समय रेखा ऐसे, तो इनका जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वो छत्तीसगढ़ राज्य के सूरजपुर डिस्ट्रिक्ट में आपको मिलेगा। दोनों एक दूसरे को यहीं पर काटती। और नीलगिरी की पहाड़ियाँ पूर्वी और पश्चिमी घाट का जो मिलान बिंदु है, मतलब नीलगिरी हिल्स जो है, पूर्वी घाट है, पश्चिमी घाट है आपका, वो सब मिलते हैं कहाँ पर आकर? नीलगिरी की पहाड़ियों में। मतलब बोलने में थोड़ा सा यहाँ मिस्टेक मेरे द्वारा हुआ है, माफ कीजिएगा। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट जो है ये नीलगिरी की पहाड़ियों में जाकर मिल जाते हैं, वहाँ एक गांठ के रूप में इनका मिलन हो जाता है। और लिम्पोपो एकमात्र ऐसी नदी है जो कि मकर रेखा यानी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न को दो बार पार करती है। इसमें से बताइए करेक्ट कौन सा है? चौबीसवां आप देख रहे हैं और इसका जो सही जवाब है ध्यान से देखिएगा, इसका सी वाला हो जाएगा। पहला, दूसरा, तीसरा तीनों सत्य हैं, इसमें कोई समस्या नहीं है, तीनों के तीनों यहाँ पर ठीक दिए हुए हैं। ठीक है, प्रश्न संख्या 25, यहाँ पर भी चार स्टेटमेंट है, उसमें से भी आपको सही ही देखना है। तो मैकमोहन रेखा चीन और भारत के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है। आठ डिग्री चैनल मिनी, मिनिकाय और मालदीव के बीच में है। ठीक, मिनिकाय और मालदीव द्वीपों को ये अलग करने का काम करता है। चैनल का मतलब क्या है? ये पानी का एक पतला, पतली नाली आप समझ सकते हैं, समुद्री ये एक चैनल यहाँ विकसित हो जाता है जो कि स्थल खंडों को तोड़ने का काम करता है और पानी की जो दो वाटर बॉडीज होती हैं उनको जोड़ने का काम करता है। इसके बाद नौ डिग्री चैनल जो है ये मुख्य भूमि लक्षद्वीप को कवरत्ती से जोड़ता है और दस डिग्री चैनल ये उत्तर, यहाँ आप ध्यान से देखिएगा, दस डिग्री चैनल के द्वारा उत्तर में अंडमान निकोबार, दक्षिण में, यहाँ ध्यान से देखिएगा, उत्तर में अंडमान दक्षिण में निकोबार अलग हो जाता है। मतलब दस डिग्री चैनल के द्वारा उत्तर में अंडमान और दक्षिण में निकोबार ये दोनों अलग अलग हो जाते हैं, दोनों को अलग करने का ये काम करता है। तो चैनल अलग करने का काम तो कर रहे हैं, लेकिन यहाँ ध्यान से आप देखें कि इसमें से कौन सी जानकारी ठीक है, ये इन्फॉर्मेशन तो है। तो प्रश्न संख्या 25 में करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? बी हो जाएगा, दूसरा, पहला, दूसरा और चौथा सही है, पहला सही है, दूसरा सही है, चौथा सही है, लेकिन ये तीसरा वाला इसमें से गलत है। नौ डिग्री चैनल जो है ना ये लक्षद्वीप और मिनिकाय को आपस में जोड़ता है, कावारत्ती से इसमें जोड़ने की बात कही गई है, वो गड़बड़ है। ठीक, तो ये वाला हमने इसमें से निकाल दिया, करेक्ट आंसर हमारा बी था। इसके बाद प्रश्न संख्या तीसरा वाला स्टेटमेंट गलत है। प्रश्न संख्या 26 को देखते हैं। यहाँ पर देखें सही बिंदु आपको या सही विकल्प चुनना है। तो भारत का सबसे उत्तरी बिंदु है इंदिरा कोल और यह जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है। भारत का सबसे पूर्वी बिंदु बिंदु है गुहार मोती गांव और यह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। दो समानांतर अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी 111 किलोमीटर होती है। गुजरात के कच्छ जिले में स्थित किबिथू भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु है। अब आप बताइए कि इसमें सही कौन सा है।
ध्यान से देखिएगा। और छब्बीसवां जो आप देख रहे हैं, इसका सही जवाब पहला और तीसरा हो जाएगा। इसमें पहला स्टेटमेंट सही है और तीसरा सही है, लेकिन ये दोनों उल्टे दे दिए हैं। गुहार मोती आपका गुजरात में है, ये सबसे पश्चिमी हो जाएगा, और किबिथू जो आप देख रहे हैं ये अरुणाचल में है, ये सबसे पूर्वी बिंदु हो जाएगा। तो ये उल्टी इंफॉर्मेशन दे दी है, इस वजह से गड़बड़ हो गया है। प्रश्न संख्या सत्ताईस को देखें, यहाँ आ जाइए। गलत विकल्प का आपको चयन करना है। भारत मुख्य भूमि का सबसे दक्षिणतम बिंदु जो है वो केप कोमोरिन है और ये तमिलनाडु राज्य के कन्याकुमारी में स्थित है। और डूरंड रेखा भारत और अफगानिस्तान के बीच में एक इंटरनेशनल बॉर्डर है। डंकन पैसेज उत्तर में दक्षिण अंडमान, उत्तर में दक्षिण अंडमान में स्थित रेटलैंड द्वीप और दक्षिण में लिटिल अंडमान को अलग करने का काम करता है। यहाँ पे डंकन पैसेज की बात हो रही है। तो अब ध्यान से देखिएगा कि इसमें से इनकरेक्ट कौन सा है या फिर कोई गलत नहीं है, किसको आप चुनेंगे। गलत की तलाश करनी थी और सही जवाब इसका बी हो जाएगा। इसमें आप देख रहे हैं कि गलती कहाँ पर है, ये वाला। डूरंड रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में एक इंटरनेशनल बॉर्डर है। हालांकि डूरंड रेखा का एक छोटा सा टुकड़ा जो है वो भारत और अफगानिस्तान के बीच में भी पड़ता है। पीओके वाला पार्ट जिसमें कि पाकिस्तान ने ज़बरदस्ती कब्जा जमाया हुआ है, लेकिन हमारी ज़मीन है, तो वहाँ पर एक बहुत छोटा सा बॉर्डर हमारा अफगानिस्तान के साथ लगता है, लेकिन इसका जो मैक्सिमम पार्ट है डूरंड रेखा का वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में पाया जाता है। तो यही इसमें एकमात्र इनकरेक्ट है, बाकी जितने हैं वो ठीक। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और प्रश्न संख्या 28 को देखते हैं। यहाँ पर आपको अरेंज करना था, तो अरेंज करना नहीं है, अरेंज किया हुआ है, बस जो सही है उसका चयन करना है। बात, बात दरअसल इसमें यह है कि जो देश दिए हुए हैं उनको उनकी सीमा रेखा की लंबाई के आधार पर आरोही क्रम में व्यवस्थित करिएगा, यानी असेंडिंग ऑर्डर में, बढ़ते क्रम में। अर्थात सबसे छोटी सीमा रेखा जिसकी है, लंबाई जिसकी सबसे कम है, उसको सबसे पहले रखेंगे। तो नेपाल, चीन, पाकिस्तान और बांग्लादेश दिए हुए हैं, अब इनका अरेंजमेंट करिएगा। देखिए 28 जो है इसका सही जवाब इसमें से हो जाएगा सी वाला। इसी क्रम में करेंगे तो सही रहेगा, नेपाल, उसके बाद पाकिस्तान, फिर उससे, उससे थोड़ा सा ज़्यादा लंबी सीमा चीन की, और सबसे बड़ी सीमा हमारी लगती है बांग्लादेश के साथ। नेपाल के साथ जो बॉर्डर लगता है वो सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर के आसपास, ठीक। चीन के साथ तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी, पाकिस्तान के साथ तीन हज़ार तीन सौ तेईस और बांग्लादेश के साथ चार हज़ार छियानवे दशमलव सात सबसे लंबी। तो ये हमने किया, सी वाले विकल्प को चुन लिया। इसके बाद उनतीसवें को देखते हैं। यहाँ आ जाइए, सही विकल्प का आपको चयन करना है। चार इसमें स्टेटमेंट दिए हुए हैं। तो भारत उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान और अफगानिस्तान से घिरा हुआ है, ठीक। इंदिरा पॉइंट ग्रेट निकोबार द्वीप पर स्थित है। भारत अफगानिस्तान के साथ 106 किलोमीटर लंबी सीमा रेखा को साझा करता है, डूरंड रेखा। और भारत पूर्व में चीन और नेपाल तथा साथ में भूटान से भी घिरा हुआ है। भारत के पूर्व में कौन कौन से देश हैं? चीन है, नेपाल है और भूटान है। तो अब आप देखें और बताएं कि इसमें से सही कौन सा है। प्रश्न संख्या उनतीस, और उनतीसवें का जो सही जवाब है वो इसमें आपका सी हो जाएगा। पहला, दूसरा और तीसरा तो ठीक है, लेकिन ये जो चौथा दिया हुआ है इसमें समस्या है। भारत के पूरब में जो यहाँ पर दिया हुआ है ना, तो ये सारे देश भारत के उत्तर में पाए जाएंगे, चीन भी, नेपाल भी और भूटान भी। सामान्य नक्शे की अगर आपको एक बेसिक इन्फॉर्मेशन है तो भी आप कर लेंगे। पूरब में कौन सा देश है? तो पूरब में बांग्लादेश है सबसे पहले और म्यांमार है, ये दोनों पूर्वी पड़ोसी। इसके बाद प्रश्न संख्या तीस को देखिए, यहाँ आ जाइए। इसमें आपको इनकरेक्ट ऑप्शन चुनना था, तो क्षेत्रफल के लिहाज से भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है लक्षद्वीप। रेड क्लिफ रेखा अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है। तो रेड क्लिफ रेखा अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में इंटरनेशनल बॉर्डर बनाती है। उत्तर पूर्वी राज्य त्रिपुरा तीन ओर से, यानी उत्तर, दक्षिण और पश्चिम से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। उत्तर पूर्वी राज्य त्रिपुरा बांग्लादेश के साथ जो सीमा साझा करता है वो आठ सौ छप्पन किलोमीटर लंबी है। कुछ इस प्रकार से ये इन्फॉर्मेशन दी हुई है। तो अब आपको बताना है कि इसमें से गलत कौन सा है। यहाँ गलत की जानकारी आपको देनी होगी। सही जवाब इसका बी हो जाएगा। यहाँ दिया हुआ है बी वाले विकल्प में देखिएगा, रेड क्लिफ रेखा के बारे में, ये भारत और पाकिस्तान के बीच में है और यहाँ पर दिया है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में, इसलिए ये इन्फॉर्मेशन गलत है। ठीक, ये साफ साफ देखकर भी मालूम हो रहा है। प्रश्न संख्या इकतीस में चलते हैं। यहाँ पर which among the following option is correct, फिर से आपको सही की तलाश करनी है। तो चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं। पंचनद, पंचनद जो शब्द है ये पंजाब की पांच मुख्य नदियों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और कौन-कौन सी नदियां हैं? तो सतलुज, ध्यान से देखिएगा, सतलुज, व्यास, रावी, चिनाब और झेलम, इन पांच नदियों को संयुक्त रूप से कहा जाता है पंज, पंचनद। और भारत की समुद्री तटरेखा अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप समूह के साथ मिलाकर पूरा जोड़कर है सात हजार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर। ठीक, गोंडवाना क्रम की चट्टानें तांबे के उत्पादन के लिए काफ़ी ज़्यादा जानी जाती हैं। कॉपर का प्रोडक्शन यहाँ से बहुतायत होता है। भारत में पेट्रोलियम पदार्थ द्वितीय क्रम की अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं। भारत में जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट है वो कहाँ पर पाए जाते हैं? ये सेडिमेंट्री रॉक्स जो सेकेंडरी ऑर्डर की हैं वहाँ से प्राप्त किए जाते हैं। तो अब आपको देखना है और बताना है करेक्ट कौन सा है। प्रश्न को ध्यान से देखिए, एक से ज़्यादा स्टेटमेंट इसमें सही हो सकते हैं और सभी सही हो सकते हैं, ऐसा भी संभव है। तो अब इकतीसवें को देखिएगा, देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा इसमें से ए वाला। ठीक, पहला और दूसरा सही कौन सा है? पहला सही है, दूसरा सही है, लेकिन तीसरा चौथा इसमें गड़बड़ है। गोंडवाना क्रम की जो चट्टानें हैं ये तांबे के लिए नहीं बल्कि कोयले के लिए जानी जाती है। कोयले का उत्पादन यहाँ से बड़े पैमाने पर होता है। और टर्शियरी क्रम की जो अवसादी चट्टानें हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स हैं, वहाँ से पेट्रोलियम निकाला जाता है और यहाँ पर सेकेंडरी दिया हुआ है, तो ये दोनों ही गलत है। ठीक, इसीलिए हमने ए को चुना। प्रश्न संख्या बत्तीस, यहाँ देखिएगा, इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। कुडप्पा संरचना का सर्वाधिक विकास आंध्र प्रदेश राज्य का जो कुडप्पा क्षेत्र है वहां पर हुआ है। धारवाड़ संरचना का सबसे ज्यादा विकास केरल के धारवाड़ धारवाड़ क्षेत्र में हुआ है। और पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला की उत्पत्ति सेनोजोइक युग में हुई है। सेनोजोइक इरा जो है उस समय ये उठकर खड़ी हुई है।
देखिए और बताइए। तो करेक्ट आंसर बत्तीसवें का अगर आपने देखा ध्यान से तो इसका हो जाएगा सी वाला। ठीक, पहला और तीसरा इसमें सही है, लेकिन ये जो दूसरा वाला धारवाड़ संरचना का दिया हुआ है ये गड़बड़। धारवाड़ संरचना ये धारवाड़ क्षेत्र से जुड़ी हुई तो है, लेकिन ये क्षेत्र कहाँ पर है? ये केरल में नहीं है बल्कि कर्नाटक में। ठीक, तो हमने सी चुना इसमें से। प्रश्न संख्या तैंतीस को देखते हैं। इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित पश्चिम की ओर बहने वाली जो नदियां हैं उनको उनके जलग्रहण क्षेत्र यानी जो कैचमेंट एरिया है उसके आधार पर डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करिए। तो नदियों के नाम देखिएगा, साबरमती, माही, ढांढर और कालिंदी, यही नदियां हैं। इनका अरेंजमेंट आपको सही तरीके से करना है और ध्यान दीजिएगा ऑर्डर कैसा रहेगा, डिसेंडिंग ऑर्डर रहेगा कैचमेंट एरिया के मामले में। तो प्रश्न संख्या तैंतीस को आप ध्यान से देखें, सही जवाब इसका हो जाएगा सी वाला। सबसे पहले आप माही को रखेंगे, उसके बाद उससे कम साबरमती का, उससे कम कालिंदी का और सबसे कम ढांढर का। यही इसका सीक्वेंस। ठीक, प्रश्न संख्या चौंतीस, arrange the following element in descending order on the basis of their chemical composition in the earth. ये टर्म ऑफ परसेंटेज है, मतलब परसेंट के टर्म में आपको देखना होगा। और यहाँ जो एलिमेंट दिए हुए हैं उसमें मैग्नीशियम है, सल्फर है, निकल है और सिलिकॉन है, यही है। इन्हें आपको अरेंज करना है। ऑर्डर कैसा रहेगा, तो ये डिसेंडिंग रहेगा, सबसे ज़्यादा वाले को पहले रखेंगे, सबसे कम वाले को सबसे बाद में। तो चौंतीसवां आप देख रहे हैं और इसका जो सही जवाब है उसमें से डी वाला हो जाएगा। सबसे पहले इसमें सिलिकॉन आएगा सबसे ज़्यादा, उसके बाद थोड़ा सा कम मैग्नीशियम, उससे कम सल्फर और सबसे कम निकल। वैसे अगर परसेंट के हिसाब से रासायनिक संरचना में देखा जाए तो आयरन जो है वो 35.5 परसेंट है, ऑक्सीजन की मात्रा 30 परसेंट है, सिलिकॉन है 15 परसेंट, मैग्नीशियम है 13, सल्फर 2.9, निकल 2.4, कैल्शियम 1.1 और एल्यूमिनियम 1.1। प्रश्न संख्या 35, यहाँ पर आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो जूट, कपास, तंबाकू, गन्ना, चाय, कॉफ़ी, रबर, ये सब रोपण फसलें हैं। रोपण फसलों का मतलब क्या? प्लांटेशन क्रॉप्स हैं। इनका प्लांटेशन करके इनसे फसल प्राप्त की जाती है या फल प्राप्त किया जाता है। जूट, कपास, तंबाकू और गन्ना जो है ये कैश क्रॉप्स भी हैं, मतलब नकदी फसल है। और चाय, कॉफ़ी, रबर, गन्ना, केला ये महत्वपूर्ण वाणिज्यिक फसलें हैं, यानी कॉमर्शियल क्रॉप्स हैं। तो अब आपको ये बताना पड़ेगा कि इसमें से सही कौन सा है। ए और बी दोनों सही है या फिर कोई एक सही है, देखिए और बताइए। तो 35 को आप देख रहे हैं और इसका जो सही जवाब है वो इसमें से बी हो जाएगा। ध्यान से देखिएगा, इसमें से हमें सही ही चाहिए था केवल। तो जूट, कॉटन, टोबैको और शुगर केन, यानी जूट, कपास, तंबाकू और गन्ना, ये नकदी फसलें हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। बाकी जूट, कपास, तंबाकू, गन्ना, चाय, कॉफ़ी और रबड़, ये सभी जो है ये वाणिज्यिक फसलों में आते हैं, ठीक, सारे ही नाम। और चाय, कॉफ़ी, गन्ना, रबड़, केला, ये सब महत्वपूर्ण रोपण फसलें हैं। केला जो है वो प्लांटेशन क्रॉप्स में आएगा, तो उसको इसमें रखा नहीं गया है। तो बाकी जितने स्टेटमेंट हैं गड़बड़ है, सिर्फ बी वाला इसमें सही है।
प्रश्न संख्या 36 में चलते हैं। यहाँ देखिएगा कुछ तीन स्टेटमेंट है, कौन सा सही है ये आपको बताना है। तो 1793 यानी सत्रह सौ तिरानवे का जो चार्टर एक्ट था उसके द्वारा लॉर्ड विलियम बेंटिंक को भारत का पहला गवर्नर जनरल बनाया गया। और संविधान सभा के द्वारा 24 जनवरी 1950 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में चुना गया। 20 फरवरी 1947 क्लीमेंट एटली ने घोषणा की थी, ये ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे, कि 30 जून 1948 तक भारत में ब्रिटिश शासन समाप्त हो जाएगा। अब आप बताएं कि इसमें से सही कौन सा है। एटली की घोषणा आप पढ़ते हैं, अब यहाँ ध्यान से देखिएगा। तो जो छत्तीसवां आप देख रहे हैं इसका सही जवाब इसमें से हो जाएगा आपका बी वाला, ठीक। दूसरा और तीसरा सही है, ठीक, ये दोनों सही है, लेकिन पहला वाला इसमें गलत है। ये जो चार्टर एक्ट है ये सत्रह सौ तिरानवे का नहीं बल्कि 1833 का था। इसके द्वारा कई सारे महत्वपूर्ण फैसले लिए जाते हैं और इसी के माध्यम से जो बंगाल के गवर्नर जनरल का पद था वो अब भार-, भारत के गवर्नर जनरल के पद के नाम से जाना जाता है। तो ये हमने देखा। आप ध्यान देंगे कि रेगुलेटिंग एक्ट से निरंतर केंद्रीकरण की प्रक्रिया चली आ रही है, मतलब एक कोई केंद्र बनाकर, और इसमें कलकत्ता या बंगाल क्षेत्र ही केंद्र हुआ करता था आमतौर पर, केंद्र बनाकर उसी पर सभी जितनी भी अन्य प्रेसिडेंसी हैं या जितने और प्रशासन के स्रोत हैं उन्हें केंद्रित कर दिया जाता था। तो ये सही है, लेकिन इसमें जो डेट है या सन दिया हुआ है वो ठीक नहीं था। बाकी जितने हैं वो सही है। तो हमने चुना किसको? हमने बी वाले को चुना, दूसरा और तीसरा ठीक। प्रश्न संख्या सैंतीस को देखते हैं, यहाँ आ जाइए। वर्ष अठारह सौ बासठ ये जो समय है, ठीक, वर्ष अठारह सौ बासठ, इसमें 1861 का जो इंडियन काउंसिल एक्ट आता है उसके अंतर्गत इलाहाबाद के लिए एक नई विधान परिषद की स्थापना का प्रावधान किया गया। ये पहला है। दूसरा स्टेटमेंट ये कहता है कि 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के दोषों को सुधारने के लिए ब्रिटिश संसद के द्वारा वर्ष 1781 में एक एक्ट ऑफ अमेंडमेंट यानी संशोधन अधिनियम को पारित किया गया, जिसे कि बंदोबस्त का कानून भी कहा जाता है, यानी एक्ट ऑफ सेटलमेंट भी कहा जाता है। और तीसरा स्टेटमेंट ये कहता है, ध्यान से देखिएगा, कि, अ, मूल संविधान में हिंदी संस्करण जो था संविधान का, उसमें सुलेखन का काम वसंत कृष्ण वैद्य के द्वारा किया गया था। कैलीग्राफी का काम हिंदी वर्जन में किसने किया था? कॉन्स्टिट्यूशन के, इनका नाम था वसंत कृष्ण वैद्य। और चौथा स्टेटमेंट है कि भीमराव रामजी अंबेडकर यानी बाबा साहेब अंबेडकर, इनको भारतीय संविधान की संविधान सभा की संचालन समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, किया गया था। ठीक, अब बताइए इसमें से आपका सही कौन सा है? स्टीयरिंग कमेटी की बात हो रही है, संचालन समिति की अंग्रेजी आप जानते हैं, तो सही उत्तर चुनना था। और सैंतीसवां जो आप देख रहे हैं इसका सही जवाब इसमें से हो जाएगा आपका ए वाला, केवल दूसरा और तीसरा सही है। ठीक, केवल दूसरा और तीसरा सही है, ना तो पहला सही है ना चौथा सही है, है ना, ये दोनों ठीक है, इनमें कोई समस्या नहीं है। कैलीग्राफी वाला याद रखिएगा, नाम पूछा जाता है कभी-कभी, और ये वाला आप जानते ही हैं कि ठीक है।
अच्छा, यहाँ पहले स्टेटमेंट में क्या समस्या है? तो पहले वाला स्टेटमेंट में दिक्कत ये है ना कि अठारह सौ बासठ में 1861 का जो भारतीय परिषद अधिनियम था उसके अंतर्गत बंगाल के लिए एक नई विधान परिषद का प्रावधान किया गया था, और यहाँ देखें इलाहाबाद दिया है तो ये गलत हो गया। और यहाँ पर आप भी जानते हैं कि स्टीयरिंग कमेटी का नहीं बल्कि बाबा साहेब अंबेडकर, यहाँ बाबा साहेब अंबेडकर की जगह किसका नाम होना चाहिए? हमारे पहले राष्ट्रपति यानी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का नाम होना चाहिए। इन्हें संविधान सभा की संचालन समिति यानी स्टीयरिंग कमेटी का अध्यक्ष चुना गया था। ठीक है, तो हमने चुना किसको? इसमें से हमारा उत्तर था ए, यानी दूसरा और तीसरा एकदम ठीक। इसके बाद प्रश्न संख्या अड़तीस में चलते हैं, यहाँ आ जाइए, फिर से स्टेटमेंट दिए हुए हैं कुल मिलाकर तीन, और इसमें से सही कौन सा है ये आपको बताना है। तो कहा गया कि संविधान सभा के गठन का विचार सबसे पहले वर्ष 1934 में भारत में कम्युनिस्ट आंदोलन के अग्रणी मानवेंद्र नाथ राय ने प्रस्तावित किया था। ठीक, ये पहला है। समय ध्यान दीजिएगा किसके द्वारा किया गया था वो देखिएगा। इसके बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने 1935 में पहली बार आधिकारिक तौर पर भारत का संविधान बनाने के लिए एक संविधान सभा की मांग की थी। वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस पंडित जवाहरलाल नेहरू ने यह घोषणा की थी कि स्वतंत्र भारत का संविधान वयस्क मताधिकार के आधार पर निर्वाचित संविधान सभा के द्वारा बनाया जाएगा और इसमें बाहर से कोई भी हस्तक्षेप नहीं होगा। अब आप बताएँ इसमें से सही कौन सा है। अड़तीसवां प्रश्न आप देख रहे हैं, नीचे विकल्प भी आपको दिखाई दे रहे हैं। तो अड़तीसवां आपने देखा, सही जवाब इसका क्या होना चाहिए? ए, पहला और दूसरा तो ठीक है, लेकिन ये जो तीसरा वाला है ना इसमें गड़बड़ है। ये उन्नीस सौ उनतालीस की बात कही गई है। असल में 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास का जो समय था उस समय संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित किया जाता है, अपनाया जाता है कुल मिलाकर। लेकिन उससे पहले की जो प्रक्रियाएं हैं उसमें 1938 में काफ़ी पीछे, यहाँ दिया हुआ है ना उन्नीस सौ उनतालीस, तो यहाँ सही डेट जान लीजिए, 1938 में पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा ही ये घोषणा की गई थी कि स्वतंत्र भारत का संविधान वयस्क मताधिकार के आधार पर निर्वाचित होगा। मतलब पहली चीज़ जो संविधान सभा है वो वयस्क मताधिकार के आधार पर निर्वाचित होगी, उसके द्वारा संविधान का निर्माण किया जाएगा, बाहर से उसमें कोई हस्तक्षेप नहीं होगा। तो इसमें गलत क्या है? सिर्फ तारीख, और इसीलिए हमने ए को चुना है, पहला और दूसरा स्टेटमेंट केवल सही है, तीसरा गलत है। प्रश्न संख्या उनतालीस में देखिए फिर से स्टेटमेंट आ गया। अब इसमें भी वही सही की तलाश करनी है, ध्यान से देखिएगा। 1833 का जो चार्टर एक्ट था उसके द्वारा द्वैध शासन व्यवस्था को स्थापित किया गया था, ठीक। और सत्रह सौ चौरासी का जो पिट्स इंडिया एक्ट आता है उसके अंतर्गत ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जो वाणिज्यिक और राजनीतिक कार्य हैं उनको सेपरेट कर दिया जाता है, अलग कर दिया जाता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 315 संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग के संबंध में प्रावधान देता है। और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाए गए भारतीय संविधान में एक प्रस्तावना, मतलब एक ही प्रस्तावना है वो आप जानते ही हैं, उसके अलावा तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां सम्मिलित थी, यानी जो मूल संविधान था उसके अंदर बताया जा रहा है। तो अब आप देखें और बताएं इसमें सही कौन सा है।
और उनतालीस, सही जवाब इसका बी हो जाएगा, है ना? दूसरा, तीसरा और चौथा ठीक है, लेकिन पहला वाला जो इसमें दिया हुआ है, दूसरा, तीसरा, चौथा सही है, केवल पहले वाले में समस्या है। ये जो द्वैध शासन व्यवस्था का प्रावधान था, ये पिट्स इंडिया एक्ट के अंतर्गत ही किया गया था सत्रह सौ चौरासी में। यहाँ पर ये 1833 के चार्टर एक्ट में ऐसा कोई बंदोबस्त नहीं था, तो ये गलत है। हमने चुना किसको? बी वाले को। प्रश्न संख्या 40, यहाँ देखिएगा कौन सा सही है आपको बताना है, विकल्प दिए हुए हैं। तो फ्रेड डब्ल्यू रिग्स, इन्होंने भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद कहा, ठीक है। फ्रेड डब्ल्यू रिग्स या एफ डब्ल्यू रिग्स, इन्होंने कहा कि इंडियन फेडरलिज्म जो है वो असल में कोऑपरेटिव फेडरलिज्म है, उसी का एग्जाम्पल है। और केनेथ क्विंटन, यहाँ ध्यान से देखिएगा, केनेथ क्लिंटन वियर ने कहा था कि भारत अर्ध संघीय राज्य है, क्वासी फेडरल state है भारत, ऐसा इन्होंने कहा था। अध्यक्षात्मक शासन का उदय सबसे पहले स्वीडन में होता है, प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट जो है। इसके अलावा ग्रैनविले ऑस्टिन का कहना था कि विकास प्रशासन की अवधारणाओं का संबंध भारत से है और इन्होंने कहा था कि विकास प्रशासन की अवधारणाएं जो हैं उन पर एक विस्तृत व्याख्या होनी चाहिए। तो इस चालीसवें प्रश्न का जो सही जवाब है वो इसमें से क्या होगा? देखिए इसका जो सही उत्तर है वो इसमें बी हो जाएगा, ठीक है। बी वाले विकल्प को हमने चुना। केनेथ क्विंटन क्लिंटन वियर ने कहा था कि भारत अर्धसंघीय राज्य है, यही एक, एकमात्र इसमें सही है। बाकी जितनी इन्फॉर्मेशन है सारी की सारी गलत है। जैसे कि ग्रैनविले ऑस्टिन ने कहा था कि सहकारी संघवाद है भारतीय संघवाद, और अध्यक्षात्मक शासन के उदय के बारे में अगर देखा जाए तो सबसे पहले इसकी शुरुआत प्रेसिडेंशियल रूल की कहाँ से होती है, माफ कीजिएगा प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट की कहाँ से होती है, ये अमेरिका से होती है, संयुक्त राज्य अमेरिका से। और रिग्स के द्वारा जो अवधारणाएं दी जाती हैं वो विकास प्रशासन से संबंध रखती थी। तो बाकी सारी चीज़ें इसमें गड़बड़ थी, केवल बी वाला जो इसमें दिया हुआ है वो सही दिया था। प्रश्न संख्या इकतालीस को देखते हैं। यहाँ पर कुछ चार स्टेटमेंट है। कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य होता है कमजोर वर्गों के कल्याण का प्रबंधन करना, और भारत में राजनैतिक सत्ता का सबसे मुख्य स्रोत जनता है। द्विसदनीय कार्यपालिका राष्ट्रपति शासन प्रणाली का आधारभूत तत्व है। राष्ट्रपति पद्धति में समस्त कार्यपालिका की शक्तियां राष्ट्रपति में निहित होती हैं। अब आपको बताना है कि इसमें सही कौन सा है, सही उत्तर की तलाश करनी है। तो इसमें अगर आप ध्यानपूर्वक देख रहे हैं तो इसका जो सही जवाब है वो इसमें से हो जाएगा सी वाला। पहला, दूसरा और चौथा सही है, ठीक है, पहला सही है, दूसरा सही है और चौथा सही है, लेकिन ये जो तीसरा वाला दिया हुआ है इसमें गड़बड़ है। द्विसदनीय कार्यपालिका नहीं बल्कि एकल कार्यपालिका, ये अध्यक्षात्मक शासन की विशेषता होती है, ठीक, एकल कार्यपालिका होती है न कि द्विसदनीय। तो यहाँ बाई कैमरल जो दिया हुआ था ये गड़बड़ है। इसके बाद प्रश्न संख्या बयालीस में आते हैं। यहाँ कहा जा रहा है कि which among the following option is correct. तो संसदीय संसदात्मक या संसदीय सरकार, स्वतंत्र न्यायपालिका और संघात्मक सरकार, ये तीनों ही भारतीय संविधान की विशेषताएं हैं। कौन कौन सी? पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट, इंडिपेंडेंट जुडिशियरी और फेडरल गवर्नमेंट, ये सारे फीचर हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के प्राधिकार का स्रोत है भारतीय संविधान।
तीसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि राजेंद्र प्रसाद जी ने भारतीय संविधान को पवित्र दस्तावेज कहा था और संप्रभुता को राज, राज्य के साथ साथ संघ का भी सबसे महत्वपूर्ण तत्व माना जाता है। तो अब आप देखिए और बताइए कि इसमें सही कौन सा है। प्रश्न संख्या बयालीस, संविधान के बारे में ही सारी चीजें हैं और इस बयालीसवें प्रश्न का जो एकदम सही उत्तर होगा वो इसमें से हो जाएगा। पहले देख लीजिए अच्छे से। देखिए इसका ए वाला सही होना चाहिए। ए को हम चुनते हैं इसलिए क्योंकि पहला दूसरा तो ठीक है, है ना, लेकिन तीसरा चौथा जो है इसमें गड़बड़ है। ये बाबा साहेब अंबेडकर का कथन था कि संविधान पवित्र दस्तावेज, उन्होंने ऐसा कहा था। और संप्रभुता जो है ये राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व माना जाता है, सॉवरेनिटी। तो यहाँ ये दोनों ही स्टेटमेंट गड़बड़ है। प्रश्न संख्या तिरालीस को देखते हैं, यहाँ आ जाइए। इसमें देखिए तीन स्टेटमेंट मोटे मोटे दिए हुए हैं, ये संविधान संशोधन से जुड़े हुए हैं और इसमें से जो सही है उसकी तलाश आपको करनी है। तो कहा गया कि इकसठवां संशोधन अधिनियम जो कि उन्नीस सौ नवासी में होता है, ये लोकसभा और विधानसभा में जो चुनाव होते हैं उनमें मतदान की उम्र को घटा देता है। मतलब पहले इक्कीस हुआ करती थी लेकिन इसके द्वारा घटाकर अट्ठारह कर दी जाती है। और दूसरा स्टेटमेंट जो चौवालीसवां था, यहाँ देखिए चौवालीसवें संशोधन के बारे में बताता है कि चौवालीसवां संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में होता है और इसके अंतर्गत अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए राष्ट्रीय आयोग में विशेष अधिकारी के स्थान पर एक बहुसदस्यीय व्यवस्था का उपबंध किया गया था। पैंसठवें संशोधन, संशोधन अधिनियम यानी सन 1990 वाला जो अमेंडमेंट था उसके अंतर्गत मूल अधिकारों की सूची से संपत्ति के अधिकार को समाप्त कर दिया गया था और इसे एक विधिक अधिकार के रूप में अलग से स्थान दिया गया था। मूल अधिकार यहाँ से सात से घटकर छह हो जाते हैं। तो अब आपको ये देखना है कि इसमें से सही कौन सा है। प्रश्न संख्या तिरालीस, हमारा सही जवाब इसमें से हो जाएगा, ध्यान से देख लीजिए, सही जवाब इसका ए वाला हो जाएगा। केवल पहला स्टेटमेंट सही है, ठीक है, केवल पहला जो ये इकसठवें संशोधन के बारे में यहाँ मतदान की आयु घटाने वाला है ये परफेक्ट है, बाकी दोनों ही गलत है। पैंसठवें संशोधन में जो कि 1990 में हुआ था, चौवालीसवां नहीं बल्कि पैंसठवां ये वाला, इसके माध्यम से अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए राष्ट्रीय आयोग में विशेष अधिकारी के स्थान पर एक बहुसदस्यीय व्यवस्था को लागू किया गया। और चौवालीसवें संशोधन में मूल अधिकारों की लिस्ट से संपत्ति के अधिकार को समाप्त, तो ये आपस में एक्सचेंज हो गया है, मतलब जानकारी इसकी है इसमें चिपका दी गई है। तो दूसरा तीसरा दोनों गलत है, पहला वाला सही है, हमने ए को चुना। प्रश्न संख्या चौवालीस, which among the following is correct. तो भारतीय संविधान के तीसरे अनुच्छेद के हिसाब से भारत एक संघों का राज्य है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय का उल्लेख है। वर्ष 2011 के छियानबेवें संविधान संशोधन के द्वारा उड़िया भाषा का नाम बदलकर ओडिया कर दिया गया, जैसे उड़ीसा का ओडिशा कर दिया गया वैसे ही। और बयालीसवें संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा वनों को राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया। मतलब पहले ये राज्य सूची का विषय हुआ करते थे, लेकिन अभी समवर्ती सूची में चले गए, अब दोनों के अधिकार में आ गए। तो अब आप बताएं कि इसमें से सही कौन सा है। चौवालीसवां।
सही जवाब हमारा सी वाला हो जाएगा। मतलब यह है कि इसमें दूसरा, तीसरा, चौथा तीनों सही हैं, तीनों में कोई समस्या नहीं है। समस्या है केवल पहले वाले में। भारतीय संविधान का देखिए पहला ही अनुच्छेद है जिसमें कि कहा गया है कि भारत राज्यों का संघ है। सामान्य सी परिभाषा है इसमें। तीसरे अनुच्छेद से आपको वैसे भी पकड़ में आ जाएगा कि ये गलत दिया है। ठीक, तो यही पहला वाला एकमात्र गलत है, बाकी तीनों सही, और तीनों सही है इसीलिए हम सी का चयन करते हैं। ठीक है, प्रश्न संख्या 45, यहाँ देखिए कौन सा विकल्प गलत है आपको बताना है। तो मौलिक कर्तव्यों को, फंडामेंटल ड्यूटीज, इनको स्वर्ण सिंह कमेटी की सिफारिशों के आधार पर भारतीय संविधान में सम्मिलित किया गया था। ठीक है, पहला स्टेटमेंट। दूसरा, अनुच्छेद तिरपन के अंतर्गत संविधान का जो आर्टिकल नंबर 53 है उसके अंतर्गत संघ की कार्यपालिका की शक्तियां राष्ट्रपति में निहित होती हैं, एग्जीक्यूटिव पावर्स जो हैं वो प्रेसिडेंट में होती हैं। और भारत का राष्ट्रपति वित्त आयोग के अध्यक्ष तथा केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासकों को नियुक्त करता है। अब आप बताएं कि इसमें से करेक्ट कौन सा है। 45 सही जवाब इसका डी वाला हो जाएगा। इसमें से कोई भी, यहाँ देखिए गलत की तलाश करनी थी, थोड़ा सा प्रश्न को ध्यान से देखना था, गलत विकल्प कौन सा है, यानी तीनों में से कौन सा गलत है। तो हमने डी को चुना। डी को इसलिए चुना क्योंकि इसमें गलती कहीं नहीं है, सारे के सारे स्टेटमेंट एकदम ठीक है। प्रश्न संख्या 46, यहाँ देखें, इसमें कुल मिलाकर चार स्टेटमेंट है, चार नहीं है बल्कि तीन है। डी वाले में कहा गया है कि बी और सी दोनों सत्य हैं। तो पहले देख लेते हैं सही कौन सा है। राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश को संसद का सत्र शुरू होने के बाद छह महीने तक लागू रखना आवश्यक होता है। इसके बाद कहा गया कि भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल के द्वारा किया जाता है और इस मंडल में राज्यसभा और लोकसभा दोनों के सदस्य सम्मिलित होते हैं। उपराष्ट्रपति भारत की कार्यपालिका का अध्यक्ष होता है। बताइए, सही की तलाश करनी थी, ध्यान से देखिएगा। तो छियालीसवां जो आप देख रहे हैं इसका सही जवाब बी हो जाएगा। ठीक, बी इसलिए होगा क्योंकि यही एकमात्र सही है कि निर्वाचन, मतलब जो उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होता है वो एक निर्वाचक मंडल के द्वारा किया जाता है और इसमें जो सदस्य होते हैं वो आप देख रहे हैं कि दोनों से होते हैं, मतलब राज्यसभा से भी होते हैं और लोकसभा से भी होते हैं। बाकी अगर देखें तो राष्ट्रपति के द्वारा जो अध्यादेश जारी किया जाता है वो संसद के द्वारा सत्र शुरू होने के बाद छः सप्ताह तक लागू रखना आवश्यक होता है। यहाँ क्या दिया है, छः महीने दिया है, ये गड़बड़ है। और भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन निर्वाचक मंडल के द्वारा किया जाता है, ये हमने देख ही लिया है। और ये राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, है ना। और भारत के उपराष्ट्रपति को उसके पद से राज्यसभा के द्वारा एक प्रस्ताव के माध्यम से हटाया जा सकता है। तो हटाने की प्रक्रिया यहाँ वैसे पूछ नहीं रहा है, लेकिन उपराष्ट्रपति के संदर्भ में जानना चाहिए। बाकी राष्ट्र, यहाँ उपराष्ट्रपति को दे दिया है कि वो कार्यपालिका का अध्यक्ष होता है, जबकि इसकी जगह होना चाहिए राष्ट्रपति। ठीक है, तो इसमें सिर्फ बी वाला सही है। प्रश्न संख्या सैंतालीस, यहाँ देखिए, इसमें से आपको सही की तलाश करनी है। तो सिंधी भाषा को भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवें संशोधन अधिनियम के द्वारा पंद्रहवीं भाषा के रूप में जोड़ा गया। ठीक, कोंकणी, मणिपुरी और संथाली ये भाषाएं उन्नीस सौ बानवे में जो इकहत्तरवां संशोधन होता है उसके द्वारा आठवीं अनुसूची का हिस्सा बनती हैं। इकतीसवां संशोधन हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में और इसके माध्यम से लोकसभा की सीटों की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दी गई थी। ये तीन भिन्न भिन्न स्टेटमेंट है, इसमें से सही कौन सा है ये आपको देखना है, बताइए। तो 47 सही जवाब इसका सी हो जाएगा। पहला और तीसरा तो ठीक है, सिंधी भाषा वाला भी सही है और ये लोकसभा की सीटों का बढ़ाने का जो दिया हुआ है ये भी ठीक है, लेकिन जो यहाँ दूसरा स्टेटमेंट है इसमें गड़बड़ है। कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, कोंकणी, मणिपुरी और संथाली नहीं नेपाली, ये जो भाषाएं हैं इनको बानवे, उन्नीस सौ बानवे में जो इकहत्तरवां संशोधन होता है उसके द्वारा जोड़ा जाता है। ठीक, तो यहाँ ये समस्या थी, भाषा का नाम गलत दिया था, हमने सी को चुना। प्रश्न संख्या 48 में आ जाते हैं। यहाँ पर जो स्टेटमेंट दिए हैं उन्हें कंसीडर करके देखिएगा कि कौन सा सही है। अब यहाँ से पॉलिटी समाप्त होती है और साइंस स्टार्ट होती है। तो साइंस में पहले केमिस्ट्री आ गया है। लाल स्याही का निर्माण इओसिन के द्वारा किया जाता है। रेड इंक जो है इसका प्रोडक्शन कैसे होता है? इओसिन से होता है। वायुयान के जो टायर होते हैं उसमें नाइट्रोजन गैस भरी जाती है। और अ, सोडियम टेट्राथियोनेट ये एक रसायन का नाम है, मतलब एक केमिकल है जो कि फोटोग्राफी में नेगेटिव और पॉजिटिव के स्थायीकरण के लिए किया जाता है। और चौथा मतलब इसका इस्तेमाल किया जाता है। चौथे वाले में कहा गया कि सेंधा नमक का अगर आप ज़्यादा प्रयोग करते हैं तो इससे आपकी किडनी खराब हो जाएगी और आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या हो जाएगी। सेंधा नमक समझ रहे हैं, रॉक साल्ट। तो अब आप बताइए कि इसमें सही कौन सा है। चार स्टेटमेंट हैं अलग-अलग और ध्यानपूर्वक देखिएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा ए वाला। पहला और दूसरा तो ठीक है, दोनों इन्फॉर्मेशन जो शुरुआती है वो सही दी है, लेकिन जो बाद वाले ये दोनों दिए हुए हैं इनमें गड़बड़ है। मतलब तीसरे स्टेटमेंट में समस्या ये है कि सोडियम थायोसल्फेट जो होता है, यहाँ दिया हुआ है टेट्राथियोनेट, तो केमिकल का नाम असल में क्या है, सोडियम थायोसल्फेट है, जो कि नेगेटिव पॉजिटिव स्टेबलाइजेशन के लिए काम आता है फोटोग्राफी में। और आप भी जानते हैं कि जो रॉक सॉल्ट होता है वो इन मामलों में फ़ायदेमंद होता है, हाई ब्लड प्रेशर के मरीज इसे ले सकते हैं, निश्चिंत होकर ले सकते हैं। जो समुद्री नमक होता है, जो कि समुद्र से निष्कर्षित करके प्राप्त किया जाता है, उसके अंदर ये समस्या होती है कि ज़्यादा सेवन अगर आप करते हैं तो हाई ब्लड प्रेशर, किडनी का खराब होना, यहाँ तक कि लीवर के अंदर भी गड़बड़ियाँ उससे आती हैं। ठीक, तो इसमें से केवल पहला दूसरा सही है और इसलिए हमने ए को चुना। प्रश्न संख्या उनचास को देखते हैं। एक सितार में अप्रगामी और अनुप्रस्थ प्रकार की ध्वनि तरंगें उत्पन्न होती हैं। सितार जो होता है उसके अंदर स्टैंडिंग और ट्रांसवर्स टाइप की जो साउंड वेव होती है वो प्रोड्यूस होती है। दिन के उजाले में मनुष्य की आंख को पीले हरे रंग के प्रति सबसे अधिक संवेदनशील माना जाता है। येलोविश ग्रीन कलर जो होता है इसके मामले में जो हमारी आंखें हैं वो सबसे ज़्यादा सेंसिटिव मानी जाती हैं दिन के उजाले में। और दो समान बल्बों को अगर आप समांतर क्रम में जोड़ते हैं तो ज़्यादा प्रकाश आपको प्राप्त होगा। ठीक, दो जो आइडेंटिकल बल्ब हैं उन्हें अगर पैरेलल कनेक्शन के साथ आप कनेक्ट करते हैं तो उनसे ज़्यादा लाइट आप प्राप्त कर सकते हैं। बताइए इसमें सही कौन सा है?
तो उनचासवां आप देख रहे हैं, सही जवाब इसका हो जाएगा आपका सी वाला। मतलब पहला, दूसरा और तीसरा तीनों ही सत्य हैं, तीनों में कोई समस्या नहीं है। अप्रगामी और अनुप्रस्थ प्रकार की जो ध्वनि तरंगे हैं वो उत्पन्न होती हैं सितार के अंदर। पीले हरे रंग के प्रति हमारी आंखें जो हैं वो ज़्यादा संवेदनशील हैं, आप जानते ही हैं। और दो समान मतलब एक समान बल्ब है, उनको अगर आप समानांतर क्रम में जोड़ते हैं यानी पैरेलल सीक्वेंस में जोड़ते हैं तो आप उनसे ज़्यादा प्रकाश प्राप्त कर सकते हैं तुलनात्मक रूप से series में जोड़ने के। श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो वैसा प्रकाश आपको नहीं मिलेगा। ठीक, तो यहाँ पर कुल मिलाकर हमारा तीनों सही है और इसलिए हमने सी को चुना था। प्रश्न संख्या पचास में आ जाते हैं और यहाँ देखिए इसमें भी तीन स्टेटमेंट हैं और कहा गया कि बताइए सही कौन सा है। तो ओंडोमीटर नाम की एक डिवाइस होती है जो कि विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति को नाप सकती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की फ्रीक्वेंसी को ये मेजर कर सकती है। समुद्र की गहराई अगर आपको नापनी है तो आप फैदोमीटर लेकर जाएंगे तो नाप सकते हैं। और स्फिग्मोमैनोमीटर जो है ये रक्तचाप नापने के लिए यानी ब्लड प्रेशर के मेजरमेंट के लिए काम आता है। बताइए इसमें सही कौन सा है? तो पचासवां आप देख रहे हैं, सही जवाब इसका सी हो जाएगा। तीनों सही है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वहाँ परीक्षा में भी तीनों सही हो जाएं आवश्यक नहीं है, कुछ ना कुछ उसमें गड़बड़ अवश्य ही होता है, एक आध स्टेटमेंट आपके इधर उधर हो जाते हैं। यहाँ फिलहाल इंफॉर्मेशन ठीक है। फैदोमीटर का यूज आप करते हैं समुद्र में गहराई के मापन के लिए। इसके बाद देखते हैं इक्यावनवें प्रश्न को। यहाँ पर चार नहीं बल्कि पांच स्टेटमेंट है और आपको बताना है कि सही कौन सा है। तो ऊर्ध्वाधर तल और क्षैतिज तल में अगर आपको कोणीय दूरी नापनी है तो आप थियोडोलाइट का इस्तेमाल करेंगे। थियोडोलाइट जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है एंगुलर डिस्टेंस और एंगुलर डिस्टेंस के मेजरमेंट के लिए। और कहाँ पर आप एंगुलर डिस्टेंस मेजर करेंगे तो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल प्लेन में। इसके बाद कहा गया कि एल्टीमीटर जो है ये समुद्र तल से वायुयान की ऊंचाई नापने के लिए काम आता है। ओडोमीटर, ध्यान दीजिएगा, ओडोमीटर जो है ये वाहन के पहियों द्वारा तय की गई दूरी को नापने के लिए काम में आता है। और मैनोमीटर एक ऐसी डिवाइस है जो कि दाब के मापन में काम आती है। और पॉलीग्राफ जो होता है ये झूठ का पता लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब आप बताइए कि सही कौन सा है। प्रश्न संख्या इक्यावन को आप देख रहे हैं तो इक्यावन जो है इसका सही जवाब इसमें से हो जाएगा आपका डी वाला। ठीक, सभी के सभी इसमें सही तलाशना था तो सभी के सभी सही है, कोई भी इसमें से गलत नहीं है। जितनी इंफॉर्मेशन है ठीक है। थियोडोलाइट का आप याद रखिएगा, बाकी एल्टीमीटर का आप देख रहे हैं और ओडोमीटर का भी, सभी इसमें ठीक है। प्रश्न संख्या बावन यहाँ देखिएगा, क्यूसेक क्यूबिक फीट प्रति सेकंड का संक्षिप्त रूप है, मतलब क्यूबिक फीट पर सेकंड आप कहिए चाहे क्यूसेक कहिए, बात एक है। वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत की ओजोन परत की मोटाई को नापने के लिए एंगस्ट्रॉम इकाई का इस्तेमाल किया जाता है, ऐसा दिया हुआ है। और जल का अपेक्षित घनत्व यानी रिलेटिव डेंसिटी जो है वो चार डिग्री सेल्सियस पर सबसे ज़्यादा होती है। अब आप बताएं सही कौन सा है। तो 52 जो आप देख रहे हैं इसका सही जवाब इसमें से हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, सी वाला। पहला और तीसरा सही है, लेकिन आप भी जानते हैं कि ओजोन परत की मोटाई नापने के लिए एंगस्ट्राम का इस्तेमाल नहीं बल्कि डॉब्सन का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि यहाँ नहीं दिया है। प्रश्न संख्या तिरपन, यहाँ पर फिर से तीन स्टेटमेंट और कहा गया कि बताइए गलत कौन सा है। अब यहाँ रॉन्ग जो है मतलब इनकरेक्ट जो है उसको आपको खोजना है। तो सरसों के तेल में तेल की मात्रा बढ़ाने के लिए सल्फर एक बहुत ज़्यादा उपयोगी तत्व है, उसके बिना ये नहीं हो सकता है। और हाइड्रोजन सल्फाइड प्रदूषक का जो मेन सोर्स है वो सड़ी हुई वनस्पतियाँ और जैविक पदार्थ होते हैं। हमारा शरीर प्राकृतिक रूप से केराटिन नाम के प्रोटीन का उत्पादन करता है, जो कि बाल, नाखून और त्वचा के निर्माण में सहायता करते हैं। बताइए इसमें से कौन सा गलत है और करेक्ट इसमें आंसर क्या हो जाएगा? इसका डी हो जाएगा। कोई भी गलत नहीं है, जितनी इन्फॉर्मेशन है सभी ठीक है। सल्फर बहुत आवश्यक होता है अगर आपको तिलहनों में तेल की मात्रा ज़्यादा चाहिए। और हाइड्रोजन सल्फाइड का मेन सोर्स माना जाता है सड़ती हुई वनस्पतियाँ और जैविक पदार्थ। हालांकि जो आजकल औद्योगिक निष्कर्षण होता है, औद्योगिक उत्सर्जन होते हैं, उनसे भी ये बड़े पैमाने पर निकल सकती है, लेकिन मूल रूप से यही माना जाता है। और केराटिन जो प्रोटीन है इसकी सहायता से आप बाल, नाखून और त्वचा का निर्माण देखते हैं। तो सही है, इसमें नॉन ऑफ these को चुना मतलब कोई गलत नहीं है। प्रश्न संख्या चौवन को देखते हैं। विटामिन बी और विटामिन सी जो कि पानी में घुलनशील विटामिन होते हैं, ये हमारे शरीर में टिकते नहीं हैं, ठीक। और मानव शरीर में विटामिन के लाल रक्त कोशिकाओं की परिपक्वता के लिए बहुत आवश्यक जो प्रोटीन होता है उसका संश्लेषण करता है। तुलसी के पौधे में एक बीजपत्री, मतलब तुलसी का पौधा जो आप देखते हैं वो एक बीजपत्री नहीं बल्कि द्विबीजपत्री, यहाँ देखें पढ़ने में यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है। तुलसी का पौधा एक द्विबीजपत्रीय शाकीय और औषधीय पौधा है। तो अब आपको ये देखना होगा कि इसमें गलती कहाँ पर है। तीन स्टेटमेंट है, डी वाले में कहा है इनमें से कोई नहीं। तो 54 को ध्यान से देखें, इसका जो इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो बी वाला है, विटामिन के का जो दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ बात क्या है असल में कि विटामिन बी ट्वेल्व जो है, जिसका रासायनिक नाम होता है साइनोकोबालामिन, ये पानी में घुलनशील विटामिन है और इसमें कोबाल्ट नाम की धातु उपस्थित होती है। तो ये लाल, जो लाल रक्त कोशिकाएं होती हैं, कणिकाएं होती हैं, उनकी परिपक्वता के लिए जो आवश्यक प्रोटीन होता है उसका संश्लेषण करता है, ठीक। ये काम विटामिन के का नहीं है, विटामिन बी ट्वेल्व का है। प्रश्न संख्या पचपन, यहाँ कुछ तीन स्टेटमेंट है, इसमें से आपको देखना है सही कौन सा है। तो gastric juice hydrochloric acid, lipase और पेप्सिन का एक संयोजन होता है, अनूठा संयोजन। प्लास्टर ऑफ पेरिस जो कि रासायनिक रूप से कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट है, ये जिप्सम को गर्म करके प्राप्त किया जाता है। और जिब्रेलिन एक पादप हार्मोन है जो कि कोशिका वृद्धि की सुविधा प्रदान करता है और इसकी सहायता से पौधे लंबे होते हैं। बताइए इसमें से ठीक कौन सा है? तो प्रश्न संख्या पचपन और इसका जो हमारा सही उत्तर होगा वो सी हो जाएगा। सी इसलिए होगा क्योंकि इसमें तीनों सही है, ठीक, तीनों स्टेटमेंट ठीक है, इनमें कोई दिक्कत नहीं।
प्रश्न संख्या छप्पन, ये देखिए, यहाँ पर कहा गया कि स्टेटमेंट जो है इन पर विचार करके बताइए सही कौन सा है। जब पानी में नमक आप डाल देते हैं तो पानी का जो क्वथनांक है यानी फ्रीजिंग पॉइंट वो आ, कम हो जाता है, माफ़ कीजिएगा, पानी का जो क्वथनांक है यानी बॉइलिंग पॉइंट है वो बढ़ जाता है और जो फ्रीजिंग पॉइंट है यानी हिमांक है वो घट जाता है, ठीक, पानी के संदर्भ में। और एथिलीन ग्लाइकॉल का प्रयोग स्वचालित इंजनों इंजनों के लिए हिमरोधी के रूप में किया जाता है। जो ऑटोमेटिक इंजन होते हैं उसमें ये एंटी फ्रीज के तौर पे काम आता है। अधिक आर्द्रता और कम तापमान पर गीले कपड़े सबसे ज़्यादा सूखते हैं और किसी पदार्थ को अगर गर्म करते हैं तो उसका आयतन बढ़ जाता है लेकिन उसका घनत्व कम हो जाता है। तो अब आप बताइए कि इसमें सही कौन सा है। देखिए इसमें चारों नहीं सही हो सकते, कुछ ना कुछ तो गलत है। अब कौन सा गलत है? तो इसमें से आप चुनेंगे बी वाले ऑप्शन को, जो हमें सही चाहिए था वो पहले निकाल लेते हैं इसमें से। तो पहला, दूसरा और चौथा ठीक है, पहला भी सही, दूसरा भी सही और चौथा भी सही। लेकिन यहाँ देखिए उल्टी कंडीशन दी हुई है, ज़्यादा आर्द्रता और टेम्परेचर का कम होना, इसमें कपड़े सूखते ही नहीं है, बड़ी दिक्कत हो जाती है। आप वॉशिंग मशीन के अंदर अंदर डाल के सुखाते हैं या तमाम तरीके के पैंतरे आजमाते हैं सुखाने के लिए, लेकिन तब भी नमी जो है वो जाने का नाम नहीं लेती है ना। अभी ऐसा ही मौसम बना हुआ है, ज़्यादा आर्द्रता है और तापमान भी बहुत ज़्यादा नहीं है, कम है। कब ऐसा होता है कि कपड़े आराम से सूख जाते हैं? आर्द्रता कम होनी चाहिए और तापमान ज़्यादा होना चाहिए। ऐसी परिस्थिति में कपड़े खूब आराम से सूखते हैं। तो यहाँ उल्टा दे रखा है, इसीलिए वही एकमात्र गलत है, बाकी सारे सही है। प्रश्न संख्या सत्तावन को देखते हैं। यहाँ पर तीन स्टेटमेंट है, उन पर आपको विचार करके बताना है कि सही कौन सा है। तो मक्के की फसल में जीन प्रोलामिन प्रोटीन पाया जाता है, दूध में केसीन पाया जाता है, ये भी एक प्रोटीन है, और मूंगफली में पाया जाता है ग्लूटेन, जो कि एक प्रोटीन है, मतलब प्रोटीनों के ही नाम दिए हैं, किसमें क्या पाया जाता है वो दिया हुआ है। तो इसमें से सही कौन सा है? सत्तावन, सही जवाब इसका क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा आपका ए वाला, केवल पहला और दूसरा ही सही है। ये मूंगफली में जो ग्लूटेन डाल दिया है ना वो गड़बड़ हो गया है। ग्लूटेन कहाँ पाया जाता है? आप जानते ही हैं गेहूं में पाया जाता है। गेहूं के अलावा ये जौ और राई में भी पाया जाता है। मूंगफली के अंदर जो प्रोटीन मिलता है वो ऑर्जेनिन होता है, ग्लूटेन नहीं होता है। इसके बाद प्रश्न संख्या अट्ठावन, यहाँ आ जाए, करेक्ट ऑप्शन आपको चुनना है। तो बेडाक्विलिन नाम की औषधि होती है जो कि तपेदिक रोग से संबंधित है, मतलब ये तपेदिक के उपचार में, ट्यूबरकुलोसिस के उपचार में काम आती है। बोरान पौधों में क्लोरोफिल के संश्लेषण और न्यूक्लिक एसिड के उपापचय के लिए आवश्यक होता है, ठीक। तांबा पौधों में विटामिन ए के निर्माण में सहयोगी होता है, कॉपर की सहायता से पौधों में विटामिन ए का प्रोडक्शन होता है या फॉर्मेशन होता है। तो आप बताइए कि इसमें से करेक्ट कौन सा है? 58 सही जवाब इसका सी हो जाएगा। पहला और तीसरा तो सही है, ठीक है, लेकिन ये बोरान की जो इन्फॉर्मेशन दी है ये गड़बड़ है। ये काम किसका होता है? देखिए बोरान का काम अगर देखा जाए ना तो ये कोशिका झिल्ली की पारगम्यता और प्रोटीन संश्लेषण में काम आता है, लेकिन न्यूक्लिक एसिड के उपापचय यानी उसके मेटाबॉलिज्म के लिए अगर देखें तो आयरन की आवश्यकता होती है। क्लोरोफिल का संश्लेषण भी उसी के माध्यम से होता है, तो यहाँ आयरन को चुनना चाहिए था, उसकी जगह बोरान दिया है। प्रश्न संख्या उनसठ की ओर चलते हैं। यहाँ देखिए चार अलग अलग स्टेटमेंट है, उसमें से जो सही है वही आपको चुनना है। तो एंथ्रेक्स पास्चुरेला पेस्टिस नाम के जीवाणु के कारण होता है। यहाँ रोग और उसके कारकों के नाम दिए हुए हैं। तो एंथ्रेक्स जो है ये पास्चुरेला पेस्टिस नाम के जीवाणु के कारण होता है। टेटनस जो है मतलब टिटनेस, वो क्लोस्ट्रीडियम टेटानी नाम के जीवाणु की वजह से होता है। बैक्टीरिया इसमें काम आते हैं, सभी में बैक्टीरिया का ही दिया है। और प्लेग जो है ये बेसिलस एंथ्रेसिस नाम के बैक्टीरिया की वजह से होता है, जबकि काली खांसी बोर्टेडेला पर्टुसिस नाम के एक बैक्टीरिया की वजह से होती है। तो सभी जीवाणु से होने वाले रोग ऐसे दे रखे हैं। अब इसमें आपको ये देखना है कि सारे सही हैं अथवा नहीं है, या कुछ ही सही है। 59 को देखिएगा, इसका देखिए जो सही उत्तर होगा वो ए होना चाहिए, यानी दूसरा और चौथा ही इसमें एकमात्र ऐसा दिया है जो कि ठीक है। बाकी एंथ्रेक्स और प्लेग का गलत दिया है। असल में प्लेग जो है ये पास्चुरेला पेस्टिस नाम के एक बैक्टीरिया की वजह से होता है और एंथ्रेक्स का कारण होता है बैसिलस एंथ्रेसिस। इसमें जरा सा आप एंथ्रेक्स से एंथ्रेसिस को मिलाएंगे तो भी आपको पकड़ में आ जाएगा, तो इसीलिए इसका पहला तीसरा गलत है। प्रश्न संख्या 60 में चलते हैं। यहाँ देखिए कहा गया कि डहलिया और शतावर, डहलिया आप जानते हैं ना, मौसम भी चल रहा है, ठंडी के मौसम में ही डहलिया के बड़े बड़े फूल नर्सरी से ले आकर आप लगाते हैं या बीज लगाते हैं तब भी पौधा जमता है। बहुत बड़े साइज के पौधे हो, फूल होते हैं इसके। और शतावर, ये दोनों जो वनस्पतियां हैं ये किस चीज़ का उदाहरण है, मतलब इनकी जड़ों के बारे में आपको बताना है। तो इनकी जो कंदीय जड़ें हैं, ठीक, मणिकामय जड़ों का उदाहरण है, पुलकित जड़ों का उदाहरण है, या फिर ग्रंथिल जड़, जड़ों का ये उदाहरण है। इनकी जड़ों के प्रकार को देखिए, मतलब डहलिया और शतावर ये दोनों वनस्पतियों का आप बताएं इसमें से किस प्रकार की जड़ों के ये एग्जाम्पल। ध्यान से देखिएगा साठवें प्रश्न को, और इसका जो हमारा सही जवाब होगा वो इसका सी हो जाएगा। ठीक है, पुलकित जड़ों का ये उदाहरण है। ठीक, इसमें से हम सी को चुनते हैं। आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या इकसठ में कहा गया कि कॉपर, जिंक और निकिल ये एक साथ मिलकर एक मिश्र धातु बनाते हैं, ठीक, एक एलॉय का निर्माण करते हैं। वो इसमें से कौन सा होता है? तो वो रोल्ड गोल्ड होता है, डच मेटल होता है, जर्मन सिल्वर होता है कि स्टेनलेस स्टील होता है। यहाँ किसको किसको मिलाने की बात हो रही है? कॉपर, जिंक और निकिल। बताइए तीनों को मिलाएंगे तो क्या, कौन सी मिश्र धातु बनेगी? सही जवाब इसका हो जाएगा इसमें से सी वाला, ठीक, जर्मन सिल्वर बनेगा। जर्मन सिल्वर कांसा बनता है तांबे और टिन को मिलाने से, और रोल्ड गोल्ड जो आप देख रहे हैं ना ये तांबा और एल्यूमिनियम को मिलाकर बनता है। इसमें गोल्ड दिया अवश्य है लेकिन गोल्ड का कोई नामो निशान नहीं होता है। पीतल में आप तांबा और जस्ता मिलाते हैं तो आप जानते ही हैं डच मेटल में तांबा जस्ता मिलता है, अनुपात अलग अलग होता है। और टाँका जो आप बनाते हैं टाँके में टिन और लेड का मिश्रण होता है, ठीक है, टिन और लेड का मिश्रण होता है। जर्मन सिल्वर में तांबा, जस्ता और निकल मिलता है, और स्टेनलेस स्टील में निकल तो रहता ही है, साथ में लोहा और क्रोमियम मिलाते हैं। तो इस तरीके से सी को चुना। प्रश्न संख्या बासठ को देखते हैं, यहाँ लिस्ट मिलान करने वाला आ गया। धातु दिया है और उसके जो ओर है यानी अयस्क है वो दे रखे हैं। तो थोरियम, कैडमियम, टिन और निकिल है। साथ में जो अयस्कों के नाम है उसमें मोनाजाइट, मिलेराइट, कैसी कैसीटेराइट और ग्रीनोसाइट, ये सारे क्या हैं, ये ओर्स हैं।
बताइए किसको किससे मिलाएं? विकल्प भी देख लीजिए। तो बासठवां जो है ना, इसका सही जवाब क्या होगा? डी हो जाएगा। डी के हिसाब से इसको मैच कर लेते हैं, ज़्यादा हेर फेर नहीं करनी पड़ेगी, लेकिन थोड़ा सा इसमें तीर मिलाना पड़ेगा। देखिए थोरियम का हो जाएगा मोनाजाइट आमने सामने, कैडमियम का क्या होगा? कैडमियम का हो जाएगा ग्रीनोसाइट, एकदम नीचे चौथा। अब बचता है टिन और निकिल। तो टिन का आपका जानते ही आप कैसीटेराइट होता है, मिला लिया आपने कैसीटेराइट से, अब निकिल को मिला लीजिए मिलेराइट से, हो गया। डी को हमने चुना था, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या अगला यानी तिरसठवां, यहाँ तीन मोटे मोटे स्टेटमेंट है और आपसे कहा गया कि बताइए सही कौन सा है। ठीक है, तो देखिए इसमें से अगर आप ध्यान से देख रहे हैं, कहा गया पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने वायु गुणवत्ता में सुधार लाने के उद्देश्य से जनवरी 2016 में राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम को शुरू किया था। रेचल लुइस कार्सन, ये वर्ष उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित पुस्तक इनकी थी साइलेंट स्प्रिंग, इसकी लेखिका है, मतलब इन्होंने ही उसे लिखा था। मिट्टी बचाओ आंदोलन 1977 में मध्य प्रदेश के होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में स्थित तवा बांध के कारण होने वाले जल जमाव और लवणता के खिलाफ शुरू किया गया था। बताइए इसमें से कौन सा सही है? ये तीन स्टेटमेंट है और आपको बताना है सही कौन सा है। देखिए इसमें सही जो है ना वो बी वाला है, मतलब दूसरा और तीसरा ये दोनों ठीक है, लेकिन पहला वाला गड़बड़ है। पर्यावरण पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, इसने 24 राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों में और उन राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों के 131 शहरों में वायु की गुणवत्ता को सुधारने के लिए जो अभियान शुरू किया था ना, ये 2016 का नहीं है, 2019 का है, बाद का है, ये काफ़ी पहले का दे दिया है। यही इसमें एकमात्र गड़बड़ है। स्वच्छ वायु गुणवत्ता कार्यक्रम या स्वच्छ वायु कार्यक्रम जो शुरू किया गया था उसका समय 2019 का है। बाकी रेचल लुइस कार्सन वाला जो दिया है ठीक दिया है और मिट्टी बचाओ आंदोलन का भी सही है। तो हमने बी को चुना। प्रश्न संख्या चौंसठ में आइए, यहाँ पर कुछ तीन स्टेटमेंट है, आपको सही की तलाश करनी है। तो क्लाइमेटिक क्लाई, यहाँ ध्यान से देखिएगा, क्लाइमेटिक क्लाइमेक्स थ्योरी, इसका विकास फ्रेडरिक एडवर्ड क्लेमेंट के द्वारा किया गया था। प्रकृति के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ की परिभाषा के हिसाब से आपको ये बताया गया है कि किसी प्रजाति को तब तक विलुप्त माना जाता है जब तक कि वह सौ वर्षों तक अपने प्राकृतिक आवास में न देखी जाए। मतलब तब तक शब्द का इस्तेमाल यहाँ मैंने क्यों किया, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है सौ वर्षों के लिए गायब है और एकदम से दृष्टिगोचर हो जाती है, ऐसा भी होता है, बहुत रेयर होता है लेकिन होता है। फिलहाल यहाँ विलुप्त की जो परिभाषा है वो दी हुई है, International Union for Conservation of Nature यानी आई यू सी एन के द्वारा इसे डिक्लेयर किया गया है। और तीसरा स्टेटमेंट ये कहता है कि हवा में तैरने वाले श्वसन योग्य जो सूक्ष्म कण हैं उनके आकार पाँच माइक्रॉन से भी कम होते हैं। अब आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। इन्वायरमेंट के कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं वो यहाँ डिजाइन किए गए।
प्रश्नों का स्तर थोड़ा सा ऊंचा है, लेकिन यह है कि परीक्षा का जो ट्रेंड है उसी के हिसाब से। तो चौंसठ को आपने देखा और इसका जो सही जवाब है वो इसमें ए हो जाएगा। पहला और तीसरा सही है, पहला सही है, तीसरा सही है, लेकिन ये जो दूसरा दिया हुआ है प्रकृति के संरक्षण के लिए सौ वर्षों तक नहीं, पचास वर्षों तक, सौ वर्ष तो कुछ ज़्यादा ही हो जाएगा, पचास वर्षों तक अगर अपने कोई भी प्रजाति अपने नेचुरल हैबिटेट में न देखी जाए तो हम मानते हैं कि वो विलुप्त हो गई। इसके बाद प्रश्न संख्या अगले को देखते हैं जो कि है पैंसठ। यहाँ पर फिर से तीन स्टेटमेंट है, आपको गलत की तलाश करनी है। तो सल्फर डाइऑक्साइड और फास्फोरस ऑक्साइड अप्रत्यक्ष ग्रीन हाउस गैसें हैं, मतलब इनडायरेक्ट हैं, सीधे सीधे इन्हें हम ग्रीन हाउस नहीं कहते हैं, जो कि अंततः वायुमंडल के अन्य जो रासायनिक घटक हैं उनके साथ अपनी अभिक्रिया करती हैं और जो डायरेक्ट ग्रीन हाउस गैसें हैं, प्रत्यक्ष ग्रीन हाउस गैसें हैं, उनके उत्पादन में योगदान देती हैं। मतलब ये खुद सीधे योगदान नहीं देती हैं, लेकिन ये उन गैसों को बनाती हैं जो कि असल में ग्रीन हाउस गैसें हैं और वो ओजोन को और पर्यावरण को नुकसान पहुंचाती हैं। ठीक, मूल रूप से ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाने का काम करती हैं। इसके बाद वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती सांद्रता के कारण पौधों की वृद्धि को कार्बन निषेचन कहा जाता है, कार्बन फर्टिलाइजेशन कहा जाता है। और भारत की पहली जलवायु परिवर्तन पर कार्य योजना 30 जून 2008 को उस समय के प्रधानमंत्री जी यानी मनमोहन सिंह जी के द्वारा जारी की गई थी। अब आपको बताना है कि गलत कौन सा है। प्रश्न संख्या पैंसठ, सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका ए हो जाएगा। ठीक है, केवल पहला वाला इसमें गलत है। ए को चुनने का मतलब है कि केवल पहला स्टेटमेंट गलत है। असल में सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड, फास्फोरस ऑक्साइड नहीं, नाइट्रोजन ऑक्साइड ऐसी दो ग्रीन हाउस गैसें हैं, मतलब इनडायरेक्ट ग्रीन हाउस गैसें हैं, जो कि बाकी ग्रीन हाउस गैसों को सपोर्ट करके पर्यावरण को नष्ट करने का काम करती। ठीक, तो ये इसमें नाम फास्फोरस वाला डाल दिया है, इसलिए काम गड़बड़ हो गया है, बाकी दोनों सही है। इसके बाद छाछठ, यहाँ आ जाइए, इसमें भी फिर तीन स्टेटमेंट। डीप इकोलॉजी नाम का एक शब्द है जो कि 1973 में नॉर्वेजियन फिलोसफर जिनका नाम था अर्नेस्ट, अर्नेस्ट नेस, ठीक, अर्नेस्ट नेस इन्हें कहा जाता है, इनके द्वारा गढ़ा गया था। समय था 1973 का और ये एक दार्शनिक हैं असल में, नॉर्वे के दार्शनिक हैं। डीप इकोलॉजी इन्होंने एक शब्द गहन पारिस्थितिकी ये अपनी ओर से गढ़ा था। और तंजानिया में ग्रीन बेल्ट आंदोलन की संस्थापिका थी, इनका नाम था वांगारी मथाई। इनको 2004 में पर्यावरण स्थिरता और महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। संयुक्त राष्ट्र संघ ने वर्ष 2009 से प्रत्येक वर्ष 22 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस मनाने का निश्चय लिया है। तो अब आप बताएं इसमें सही कौन सा है? छाछठ, और इसका जो सही जवाब है वो इसमें ए हो जाएगा। ठीक है, पहला और तीसरा तो ठीक है, पहला सही है, तीसरा सही है, लेकिन ये जो दिया हुआ है ना दूसरा स्टेटमेंट, ये ग्रीन बेल्ट आंदोलन की संस्थापिका थी, नाम तो ठीक दिया है, लेकिन ये रहने वाली कहाँ की है? तंजानिया की नहीं है, ये केन्या की रहने वाली है, ये केन्या की निवासी है और इन्हें नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सड़सठ, यहाँ आ जाइए।
I S O fourteen thousand श्रृंखला के मानक पर्यावरण की रक्षा करने का प्रयास, मतलब ये जो स्टैंडर्ड है ये series क्या करती है, ये मानक पर्यावरण की रक्षा करने का प्रयास करती है। और भारतीय संविधान का अनुच्छेद है इक्यावन ए, और उसके हिसाब से कहा गया कि भारतीय जो प्राकृतिक पर्यावरण है, हर भारतीय का कर्तव्य बनता है कि वो उसकी सुरक्षा करे। मतलब नागरिकों के जो कर्तव्य हैं उसके अंतर्गत ये नागरिक का ही कर्तव्य है कि वो जो हमारा प्राकृतिक पर्यावरण है उसका संरक्षण करे। इसके बाद ये भी कहा गया कि वह प्राकृतिक आपदा जिसमें कि गहरी झील के पानी से कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलने लगती है उसे कहा जाता है लिम्निक। ये तीन स्टेटमेंट हैं। अब आपको बताना है कि सही कौन सा है। सड़सठ, प्रश्न को ध्यान से देखिए, सही जवाब क्या हो जाएगा? डी, पहला और तीसरा, माफ कीजिएगा डी हमने चुना है, पहला और दूसरा इसमें सही है, लेकिन ये जो तीसरा वाला लिखा हुआ है ये गड़बड़ है। लिम्निक नाम की जो प्राकृतिक आपदा होती है, मतलब इसे हम प्राकृतिक आपदा की ही श्रेणी में डालेंगे, असल में गहरी पानी की झील से कार्बन डाइऑक्साइड निकलनी शुरू हो जाती है। ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं, कार्बन डाइऑक्साइड निकलनी शुरू हो जाती है। यहाँ गैस का नाम गलत दिया है। प्रश्न संख्या अड़सठ को देखते हैं। आइए यहाँ पर देखिए, यहाँ फिर से तीन हाजिर है। तीन तीन का जो स्टेटमेंट का जोड़ा है, जोड़ा नहीं बल्कि तिकड़ी है, वो आपका पीछा नहीं छोड़ रही, तो तीन तीन के गुच्छे में आ रहा है। यहाँ देखिए, सल्फर डाइऑक्साइड रॉकेट जेट और मिसाइलों के द्वारा उत्सर्जित होती है। तापमान, वर्षा और आर्द्रता जैसे जो कारक है ये नाइट्रोजन साइकिल को प्रभावित करते हैं। मानवीय गतिविधियों के कारण प्रतिकूल परिवर्तन लाना पर्यावरण अपकर्ष कहलाता है, इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन कहलाता है। तो बताइए कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका करेक्ट है। यहाँ सही की तलाश करनी है, ध्यान से देखिएगा। अब इसमें आप बी को चुन लीजिए, केवल पहला वाला स्टेटमेंट गलत है, अदरवाइज बाकी दोनों एकदम सही दिए हुए हैं। तो हमने बी को चुना। अब पहले वाले में क्या समस्या है, तो सल्फर डाइऑक्साइड या सल्फर ऑक्साइड नहीं बल्कि नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड हैं वो उत्सर्जित होते हैं रॉकेट जेट और मिसाइलों के द्वारा। यहाँ सल्फर ऑक्साइड देकर काम बिगाड़ दिया है। प्रश्न संख्या उनहत्तर, सिक्सटी नाइन, फिर से तीन। फास्फोरस साइकिल में वायुमंडल की भूमिका, मतलब फास्फोरस साइकिल की जो का जो पूरा सिस्टम है, आप पढ़ते हैं ना बायोजियोकेमिकल साइकिल यानी भूजैव रासायनिक चक्र, तो उसमें से जो फास्फोरस साइकिल होता है उसमें वायुमंडल की भूमिका नगण्य होती है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि जीवों और पर्यावरण के बीच में फास्फोरस का कोई आदान प्रदान नहीं होता है, ये प्राकृतिक चट्टानों के अंदर बंधा हुआ होता है। और कार्बन पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक और अजैविक दोनों घटकों में पाए जाने की संभावना होती है, बल्कि पाया ही जाता है। सूर्य का प्रकाश, ऑक्सीजन और तापमान इत्यादि जलीय पारिस्थितिकी तंत्र की उत्पादकता को सीमित करने का काम करते हैं। अब आप बताएं इसमें गलती कहाँ पर है? गलती कहीं नहीं है, तीनों ही स्टेटमेंट एकदम ठीक है।
फास्फोरस साइकिल में वायुमंडल की भूमिका नगण्य होती है, कोई भूमिका नहीं होती है, और कार्बन जो है वो सभी में पाया जाता है। मतलब कार्बन ऐसा खोजना पड़ेगा कि किस चीज़ में नहीं पाया जाता, ये हर जगह विद्यमान है। और सूर्य का प्रकाश और साथ में ऑक्सीजन और तापमान जो कि सूर्य के प्रकाश से डायरेक्ट अथवा इनडायरेक्ट जुड़े होते हैं, ये सब जो जलीय पारिस्थितिकी तंत्र है उसकी उत्पादकता को निर्धारित करते हैं। तो हमने डी को चुना, कोई भी गलत नहीं है। प्रश्न संख्या सत्तर में आ जाइए। यहाँ पर कहा जा रहा है कि गलत विकल्प का चयन करिएगा। कीटभक्षी पौधे मूल रूप से उस स्थान पर पाए जाते हैं जहाँ पर मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी होती है। अधिकांश कोयला खदानों में मीथेन और नाइट्रोजन के मिश्रण से भयंकर विस्फोट पैदा होता है और इसीलिए इस गैस को फायर डैम्प भी कहा जाता है। कार्बोफ्यूरॉन, मिथाइल पैराथियॉन और फोरेट, साथ में प्रोफेनोफोस और ट्राइजोफॉस, ये सब रसायनों के नाम हैं। इनका इस्तेमाल कृषि में कीटनाशकों के रूप में किया जाता है, पेस्टिसाइड के रूप में किया जाता है। तो अब आप ये बताइए कि इसमें गलती कहाँ पर है। ठीक, तीन स्टेटमेंट है और डी वाले में कहा है कि कुछ भी गलत नहीं है, तो सावधानी से इसमें चुनिएगा, लेकिन इसमें डी हमारा उत्तर नहीं होगा, इसमें उत्तर हो जाएगा बी वाला। गलती तो है, यहाँ जो दिया हुआ है ना मीथेन और नाइट्रोजन का मिश्रण, तो मीथेन का वायु के साथ संयोग बनता है, ये नाइट्रोजन के साथ नहीं होता है। ठीक, मीथेन का जब हवा के साथ संपर्क होता है और ऐसा अक्सर कोल माइन में होता है तो वहाँ भयंकर विस्फोट होता है, घातक होता है, और इसको कहा जाता है फायर डैम्प, मतलब इस गैस को। तो ये गलत दिया हुआ है, यहाँ नाइट्रोजन देकर काम बिगाड़ दिया है, बाकी सारे सही है। सेवेंटी वन इनकरेक्ट चुनना है और यहाँ पर कहा गया, ये current अफेयर का क्वेश्चन है, हाल ही में एंथोनी चेन के द्वारा निर्देशित फिल्म है जिसका नाम है ड्रिफ्ट, इसे चौवनवें भारत अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में प्रतिष्ठित आईसीएफटी यूनेस्को गांधी पदक से सम्मानित किया गया है। ये पहली इंफॉर्मेशन है। दूसरी सूचना यह है कि हाल ही में भारत के उच्चायुक्त विक्रम के दोराई स्वामी, इन्होंने यूनाइटेड किंगडम में India's moment changing power equation around the world नाम की पुस्तक को लॉन्च किया है। ये किताब का लंबा सा नाम है। और चेन्नई स्थित स्टार्टअप अग्निकुल अपने अभूतपूर्व रॉकेट अग्निबाण को लॉन्च करने की तैयारी कर रहा है, जो कि दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड इंजन होगा, मतलब जिसके अंदर दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड इंजन होगा। तो अब आप बताएं कि इसमें से करेक्ट कौन सा है। current अफेयर की तीन इन्फॉर्मेशन है, तीनों सही भी हो सकती हैं और गलत भी हो सकती है, तो बताइए। फिलहाल 71 जो आप देख रहे हैं इसका डी चुन लेंगे, इसमें गलती कहीं भी नहीं है, ये तीनों के तीनों जो दिए हैं ये सत्य हैं, तीनों सूचनाएं ठीक। 72 यहाँ फिर से तीन, तीन नहीं बल्कि चार, और इसमें आपको सही खोजना है। तो कहा गया कि हाल ही में रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी ने भारतीय नौसेना की आईएनएस इम्फाल के क्रेस्ट मतलब शिखा का अनावरण किया है। और इसके बाद आप देख रहे हैं स्टील्थ गाइडेड मिसाइल, और इसका नाम है विध्वंसक आईएनएफ, यहाँ ध्यान दीजिएगा, स्टील्थ गाइडेड मिसाइल विध्वंसक आईएनएस इम्फाल सतह से सतह पर मार करने वाली ब्रह्मोस मिसाइलों और पनडुब्बी रोधी जो स्वदेशी रॉकेट लॉन्चर है उससे सुसज्जित है। यहाँ पर आईएनएस इम्फाल की बात की जा रही है, इसके अंदर सारी ही सुविधाएं हैं। कौन-कौन सी सुविधा? तो ब्रह्मोस मिसाइल और पनडुब्बी रोधी स्वदेशी रॉकेट लॉन्चर की सुविधा।
इसके बाद देख रहे हैं आप तीसरा स्टेटमेंट, मणिपुर, दिल्ली में मणिपुर के मुख्यमंत्री N Biren Singh, CDS general Anil Chauhan और नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरिकुमार की उपस्थिति में आईएनएस इम्फाल के क्रेस्ट का अनावरण समारोह आयोजित किया गया। आईएनएस इम्फाल ये 15 बी स्टील्थ गाइडेड मिसाइल विध्वंसक परियोजना के अंतर्गत जो चार युद्ध पोत बनने वाले हैं उसमें से तीसरा है। ये है क्या? तो ये एक लड़ाकू जहाज है, असल में युद्धपोत है और उस चार युद्धपोतों की श्रृंखला में ये तीसरे नंबर का है। तो बताइए इसमें सही कौन सा है? 72 को आप देख रहे हैं और इसका जो सही जवाब है वो इसमें आपका हो जाएगा डी वाला। डी वाले को आपने देखा, चारों ही इसमें स्टेटमेंट ठीक है, चारों के चारों स्टेटमेंट ठीक है, इसमें कोई भी समस्या नहीं है। प्रश्न संख्या तिहत्तर में आ जाइए, यहाँ दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। पहले वाले में कहा गया कि हाल ही में इंडोनेशिया में जो सुंडा जलडमरू मध्य है वहां पर अनाक क्राकाटाऊ ज्वालामुखी में एक भयंकर विस्फोट हुआ है और खान मंत्रालय ने हाल फिलहाल में महत्वपूर्ण और रणनीतिक खनिजों की नीलामी की पहली किश्त को शुरू करने की घोषणा की है, जो भारत के आर्थिक विकास और राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए एक बड़ी उपलब्धि मानी जा रही है। बताइए कि इसमें सही कौन सा है और गलत कौन सा है। यहाँ गलती तलाशनी है, गलत विकल्प की तलाश करनी है और हमारा जो करेक्ट आंसर इसमें होगा वो डी हो जाएगा, गलत कुछ नहीं है, सभी के सभी इसमें सत्य है। 74 China slows India growth शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की गई है और S and P global ratings जो है उसमें एशिया प्रशांत क्षेत्र के आर्थिक परिदृश्य में 2026 तक भारत के लिए कितने प्रतिशत की वृद्धि का अंदाजा लगाया गया है। एक रिपोर्ट है चाइना स्लोज इंडिया ग्रोथ और इसमें ये सारी चीज़ें, ये शीर्षक है उस रिपोर्ट का असल में। 2026 तक भारत की जो ग्रोथ है वो कितने परसेंट होगी इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। नीचे विकल्प दिए हैं आप देख रहे हैं और 74 जो है इसका सही जवाब हो जाएगा हमारा बी वाला, 7 परसेंट, सात प्रतिशत की वृद्धि का अंदाजा लगाया गया है और ये 2026 तक का यहाँ आंकड़ा तय किया गया है। प्रश्न संख्या 75 में कहा गया कि सही विकल्प का चयन करिए। नई दिल्ली में आयोजित भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले का जो बयालीसवां संस्करण है उसमें उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए विद्युत मंत्रालय को आई I T F 2023 में विशेष प्रशंसा पदक से सम्मानित किया गया है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या से आंगनवाड़ी केंद्रों पर बच्चों को गर्म पका भोजन उपलब्ध कराने के लिए हॉट कुक्ड मील योजना का शुभारंभ किया है। अब आपको ये बताना है कि इसमें करेक्ट कौन सा है। 75 और इसमें जो हमारा सही जवाब होगा वो ए हो जाएगा, केवल पहला वाला सही है, दूसरा वाला जो है वो गलत है। ये योगी जी का काम है, यहाँ मोदी जी ने जो शुभारंभ करने का काम है वो नहीं किया है। योगी आदित्यनाथ ने अयोध्या में जो आंगनवाड़ी केंद्र है वहाँ ये हॉट कुक्ड मील योजना को शुरू किया है। इसके बाद प्रश्न संख्या छिहत्तर, यहाँ आ जाइए। इसमें भी दो स्टेटमेंट है, गलत की तलाश आपको करनी है। तो भारत प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड जो है इसने 2025 तक देश के वित्तीय बाजारों में निपटान प्रक्रिया में क्रांतिकारी बदलाव लाने के उद्देश्य से एक महत्वाकांक्षी योजना का अनावरण किया है। और इटली ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर सैंतालीस साल के बाद डेविस कप को जीत लिया है, डेविस कप 2023, और इस टूर्नामेंट में इटली दूसरी बार चैंपियन बना है। तो अब आपको ये देखना होगा गलती कहाँ पर है। 76 देखिए, गलती इसके पहले ही स्टेटमेंट में है, बाकी दूसरा वाला तो ठीक है और इसीलिए हम ए को चुन रहे हैं। असल में 2024 तक का टारगेट है ये, 2025 तक का नहीं है और बाकी सारी सूचनाएँ इसमें भी ठीक है, बस 2024 यहाँ पर होना चाहिए। ठीक है, तो हमने ए को चुना। फिलहाल सत-, इसमें 77 को देखते हैं, यानी 77, तीन स्टेटमेंट है और इसमें से आपको सही खोजना है। तो हाल ही में भारत की अग्रणी एयरलाइन इंडिगो ने, अ, इंडिगो ने विभिन्न भाषाओं में ग्राहकों के प्रश्नों को संभालने के लिए डिजाइन किया है एक एआई संचालित चैट सहायक और इसका नाम है सिक्स स्काई। ठीक, इसके बाद हाल ही में भारत प्रतिरक्षा विज्ञानियों ने बच्चों को खसरा और रुबेला से बचाने के लिए एक टीका लॉन्च किया जिसका नाम है माबेला। ठीक, मीजल्स और रुबेला से बचाव के लिए। थाईलैंड का पॉकीवेल इंस्टीट्यूट, इसके साथ साझेदारी में विकसित मोबेला वैक्सीन, जिसकी चर्चा अभी दूसरे स्टेटमेंट में हुई है, ये IIL division human biological institute के 25वें उत्सव के हिस्से के रूप में तमिलनाडु के ऊटी में जारी किया गया है। तो अब आप बताएँ कि इसमें जो ये इंफॉर्मेशन है तीनों, इसमें से सही कौन सी है? तो 77 को आपने ध्यान से देख लिया है और इसका जो, अ, सही उत्तर होगा इसमें से 77 को देखिए ध्यान से, इसका सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? ए वाला हो जाएगा, पहला और दूसरा इसमें ठीक है, लेकिन ये जो तीसरा वाला दिया है ना ये गड़बड़ है। इसमें समस्या क्या है तीसरे वाले में? ये वियतनाम का पॉलीबैक इंस्टीट्यूट है जिसके साथ साझेदारी में इसे विकसित किया गया है। वियतनाम के साथ हमने हाथ मिलाया है, न कि थाईलैंड के साथ। प्रश्न संख्या 78, यहाँ आ जाइए, सही विकल्प का आपको चयन करना है। हाल ही में 2023 में AUTHENTIC मरियम वेबस्टर का वर्ल्ड ऑफ द ईयर, यहाँ देखें, वर्ल्ड ऑफ द ईयर बन गया है। इसका मतलब क्या है? झूठ या नकल नहीं। ठीक, AUTHENTIC, AUTHENTIC ये जो नाम आप देख रहे हैं इसे वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया गया है, ठीक, 2023 के लिए। बाकी इसका अर्थ आप देख ही पा रहे हैं। उसके बाद दूसरा स्टेटमेंट जो है इसमें कहा गया कि कंबोडिया का अंकोरवाट मंदिर इटली के पोम्पेई को पछाड़कर दुनिया का 8वां अजूबा बन गया है। ठीक, ये देखें आप। हाल ही में भारत के अग्रणी निवेश सेवा प्रदाता एच डी एफ सी सिक्योरिटीज ने अमेजन वेब सर्विसेज क्लाउड पर अपना mobile trading application H D F C sky सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। तो अब आप ये बताइए कि इसमें सही कौन सा है। तीन स्टेटमेंट हैं, तीनों current अफेयर के हैं, इसमें से आपको देखना है सही कौन सा है। तो 78 बहुत ध्यान से देखिएगा, 78 का जो राइट आंसर है वो इसमें आपका डी हो जाएगा। तीनों ही सही है, यहाँ पर कुछ गलत नहीं है, सभी के सभी ठीक। प्रश्न संख्या उन्यासी, 79, दो स्टेटमेंट है, सही की तलाश करिएगा। एच डी एफ सी बैंक के निदेशक मंडल ने नौबा-, अ, नाबार्ड के पूर्व अध्यक्ष हर्ष कुमार भनवाला को अतिरिक्त स्वतंत्र निदेशक के रूप में नियुक्ति की मंजूरी दे दी है। नाम ध्यान से देखिएगा। और, अ, पी I D F योजना को आर बी आई ने 2 वर्षों के लिए और बढ़ा दिया है। इसमें अब पीएम विश्वकर्मा योजना के लाभार्थी भी सम्मिलित हो रहे हैं। तो अब ये दो स्टेटमेंट सही कौन सा है?
इसमें हमारा उत्तर हो जाएगा सी वाला, दोनों सही है, दोनों में से कोई भी गलत नहीं है। प्रश्न संख्या अस्सी, तीन स्टेटमेंट है, सही की तलाश करनी है। हाल ही में बेंगलुरु की खिलाड़ी है विद्या पिल्लई, इन्होंने दोहा और दोहा कतर में आयोजित विश्व six red women snooker championship को जीत लिया है। और हाल ही में 24 दिसंबर को शुरू होने वाले अल्टीमेट खो खो सीजन टू की मेजबानी ओडिशा राज्य को सौंपी गई थी। यहाँ मेजबान ओडिशा था। केरल स्थित धनलक्ष्मी बैंक के बोर्ड में निदेशक और शेयरधारक श्री सी के गोपा गोपीनाथन, इनका हाल फ़िलहाल में देहावसान हो गया। कोई चर्चित व्यक्ति अगर मरता है तो वो भी current अफेयर बन जाता है। कोई शख्सियत जो है वो चर्चा में आती है तो भी current अफेयर बन जाता है, तो आपको इन्हें ध्यान रखना है। तो अब ये तीन स्टेटमेंट हैं, इसमें से सही कौन सा है? सही देखिए आपका इसमें तीनों ही है, तीनों में से कोई भी गलत नहीं है। ऐसे प्रश्नों का उद्देश्य आपको ढेर सारी सूचनाएँ देने का होता है, तो इसमें हमने तीनों को चुना। प्रश्न संख्या इक्यासी, यहाँ देखिए केंद्र सरकार ने हाल ही में मौजूदा आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्रों का नाम बदलकर आयुष्मान आरोग्य मंदिर करने का निर्णय लिया है। और इसकी टैग लाइन निम्नलिखित में से क्या है ये आपको बताना है। नाम बदलकर क्या किया गया है वो भी याद रखिएगा। फिलहाल टैग चुनिएगा, इसमें से क्या टैग होगा? आरोग्यम परमम धनम या आरोग्यम परमम सुखम, आरोग्यम परमम ज्ञानम या आरोग्यम परम भाग्यम। बताइए। आरोग्यम तो साथ में जुड़ा ही है तो वो रहेगा ही, बाकी इसके साथ क्या जोड़ेंगे? तो 81 और इसका जो सही जवाब है वो ए हो जाएगा, आरोग्यम परम धनम। चूंकि यहाँ पर कुल मिलाकर स्वास्थ्य की बात हो रही है, स्वास्थ्य के साथ हम सुख, ज्ञान और भाग्य को नहीं जोड़ रहे हैं, उसका यहाँ कोई दूर दूर तक का सरोकार नहीं है, तो आप अंदाजा भी लगा सकते हैं और यही सत्य है। ठीक, इसके बाद 82 की ओर आते हैं, यहाँ आ जाइए। सही विकल्प का आपको चयन करना है, तीन स्टेटमेंट है। तो फिनो पेमेंट्स बैंक को हाल में अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में रजत कुमार जैन की नियुक्ति के लिए भारतीय रिजर्व बैंक से परमिशन मिल गई है। हाल ही में गुजरात वन विभाग ने प्रोजेक्ट लायन के हिस्से के रूप में वर्धा वन्यजीव अभ्यारण्य को शेरों का दूसरा घर बनाने का प्रस्ताव प्रस्तुत किया है। गिर जो है वो एकमात्र घर है एशियाई शेरों का। हाल ही में भारत की इंजीनियरिंग निर्यात ने संयुक्त राज्य अमेरिका, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात जैसे जो मुख्य बाजार हैं वहां पर काफ़ी बढ़त दर्ज की। तो ये सारी सूचनाएं अलग-अलग जगह की हैं, फिलहाल यहाँ एक साथ है और current अफेयर में ऐसे ही घालमेल खिचड़ी आपको दिखाई देती है, मतलब मिक्स क्वेश्चन दिखाई देते हैं। तो इसमें से आपको देखना है सही कौन सा है, बताइए। सही तीनों है, ठीक। अगर आपने current अफेयर की जो हेडलाइंस है उन्हें ध्यान से पढ़ा होगा तो आप जानते हैं कि तीनों कथन इसमें सत्य है। प्रश्न संख्या तिरासी को देखते हैं और current अफेयर के लिए आपको कहीं दूर नहीं जाना है। study for civil services के जो पापा वीडियो current अफेयर के आते हैं, अगर आप फ्री इनिशिएटिव से जुड़े हुए हैं तो आप उनका फायदा लीजिए।
ठीक, current अफेयर की एक एक चीज़ आपकी वहाँ से क्लियर हो जाएगी। और अगर आप पेड ग्रुप से जुड़े हैं तब आपको कहना ही नहीं है, वहाँ तो आपको सारी चीज़ें पका कर परोसी जाती। चलिए तो 83 को देखते हैं। यहाँ तीन स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि हाल ही में भारतीय तटरक्षक के द्वारा नौवां राष्ट्रीय स्तर प्रदूषण प्रतिक्रिया अभ्यास गुजरात का जो वडनगर है वहां पर आयोजित किया गया और अभ्यास में 31 से ज़्यादा विदेशी पर्यवेक्षकों और 80 प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया है। ठीक है, ये पहला स्टेटमेंट है। दूसरा स्टेटमेंट ये कहता है कि अप्रैल 2020 से भारत को चीन, बांग्लादेश, पाकिस्तान, भूटान, नेपाल, म्यांमार और अफगानिस्तान सहित अपनी जो ज़मीनी सीमाएं हैं उनको सा, साझा करने वाले देशों से एक लाख करोड़ के एफडीआई प्रस्ताव पास प्राप्त हुए हैं। ठीक है, भारत को इन सभी सीमावर्ती देशों से एक लाख करोड़ के एफडीआई यानी प्रत्यक्ष विदेशी निवेश वाले प्रस्ताव प्राप्त हुए हैं और कुल प्रस्तावों में से 50 प्रतिशत को मंजूरी भी दे दी गई है। ठीक, ये रोचक तथ्य है। और तीसरा स्टेटमेंट ये कहता है कि एंड्री रा, राजोएलिना को मेडागास्कर कोर्ट के द्वारा राष्ट्रपति पद के लिए चयनित किया गया है। तो अब ये तीन स्टेटमेंट आप देख ही रहे हैं, देखिए इसमें सही कौन सा है, तीनों सत्य हैं या फिर कुछ गलत। अब यहाँ पर भी तीनों सच हैं, ठीक है, तीनों स्टेटमेंट में कोई समस्या नहीं है, इसीलिए हम डी का चयन करते हैं जिसमें फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों दिया हुआ है। ठीक, 84 को देखते हैं, यहाँ आ जाइए। इथोपिया के संघीय लोकतांत्रिक गणराज्य में भारत के वर्तमान राजदूत हैं रॉबर्ट शेट की किटोंग। इनको हाल फिलहाल में मोजाम्बिक गणराज्य में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नामित किया गया है। ठीक है, भारत के वर्तमान राजदूत की हैसियत से रॉबर्ट शेट किटोंग वहां पे कार्यरत हैं और इन्हें मोजाम्बिक में बना दिया गया है उच्चायुक्त। हाल ही में अनीश भानवाला ये आईएसएसएफ विश्व कप फाइनल में पुरुषों की 25 मीटर रैपिड फायर स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय निशानेबाज बन गए अनीश भानवाला। हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने अभिनेता विक्रम गोखले की पहली बरसी पर सड़क की एक प्रमुख सड़क का नाम उनके शहर की एक प्रमुख सड़क का नाम उनके नाम पर रखने का फैसला लिया है। तो अब ये तीन इंफॉर्मेशन है, सही कौन सी? 84। देखिए इसका जो सही जवाब है वो इसमें सी हो जाएगा, पहला और तीसरा तो ठीक है, लेकिन ये बीच वाला जो अनीश भनवाला वाला दिया हुआ है ये गड़बड़ है। इसमें इन्होंने कांस्य पदक जीता है, स्वर्ण नहीं जीता है। ठीक, हमेशा स्वर्ण जीता जाए तो ही चर्चा में रहे, ये आवश्यक नहीं है, और इसीलिए हमने सी को चुना है, पहला और तीसरा। इन्होंने जीता है कांस्य पदक। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं जो कि है 85, और यहाँ पर पूछ लिया गया कि इनकरेक्ट कौन सा है। तो ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने 10 प्रमुख परियोजनाओं को अभी हाल फिलहाल में मंजूरी दी है। इन परियोजनाओं से पर्याप्त रोजगार का सृजन होगा और विभिन्न क्षेत्रों में करीब बयालीस हजार दो सौ इक्यासी लोग लाभान्वित होंगे। इन परियोजनाओं में कुल चौरासी हजार नौ सौ अट्ठारह दशमलव सात पाँच करोड़ रुपए का निवेश होगा। तो अब आप ये बताइए कि इसमें गलती कहाँ पर है।
गलती देखिए इसमें केवल पहले वाले स्टेटमेंट में है, गलत ही तलाशना था। यहाँ पर दिया हुआ है ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक, तो इन्होंने 10 प्रमुख परियोजना नहीं बल्कि जब परियोजनाओं का हम यहाँ आंकड़ा ही गिन रहे हैं तो यहाँ 12 परियोजनाएं थी, 12 अलग अलग परियोजनाएं थी। मूल उद्देश्य था आर्थिक समृद्धि को बढ़ावा देना, जिसमें कि रोजगार सृजन पर बल दिया गया था। प्रश्न संख्या 86 को देखते हैं, यहाँ पर कॉन्सिडर करके बताइएगा सही कौन सा है। कुल 3 स्टेटमेंट है। उत्तर प्रदेश राज्य में हर बच्चे के लिए एक, यहाँ ध्यान से देखिएगा, हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य में हर बच्चे के लिए हर अधिकार नामक एक अभियान को शुरू किया गया है और यह अभियान उत्तर प्रदेश मानवाधिकार आयोग के द्वारा शुरू किया गया है। यह अभियान स्कूलों में समानता और समावेशन, लैंगिक समानता पर केंद्रीय गतिविधियां, बच्चों और बाल अधिकारों की देखभाल और समर्थन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से शुरू किया गया है। मतलब कुल मिलाकर यहाँ हर बच्चे के लिए हर अधिकार नाम का जो अभियान है उसी पर चर्चा है। तो अब आप देखिए इसमें सही कौन सा है। देखिए इसका जो सही जवाब है वो सी हो जाएगा। पहला और तीसरा तो ठीक है, लेकिन ये जो दूसरा स्टेटमेंट है ना कि this campaign has been launch by Uttar Pradesh human rights commission, यही गड़बड़ है। तो अब यहाँ सही इसका डाटा क्या हो सकता है? यहाँ देखिए जो उत्तर प्रदेश state गवर्नमेंट है यानी प्रदेश सरकार है उसके द्वारा इसे शुरू किया गया है, ना कि कमीशन के द्वारा। ठीक, तो ये डाटा इसमें जो बीच वाला है वो गलत दिया है, बाकी सारी सूचनाएं एकदम परफेक्ट। प्रश्न संख्या अगला यानी सत्ताईस, सत्तासीवां, एट्टी सेवन, वाराणसी शहर में रविदास घाट पर एक floating compressed natural gas mobile refuelling unit station को उद्घाटित किया गया है। ठीक है, ये फ्लोटिंग कंप्रेस्ड नेचुरल गैस यानी CNG mobile refuelling unit station है और वाराणसी का जो रविदास घाट है वहां पर इसका उद्घाटन हुआ है। वाराणसी शहर का ये दूसरा, यहाँ देखिएगा दूसरा स्टेटमेंट, यह वाराणसी शहर का दूसरा floating compressed natural gas refuelling unit station है, यानी पहला कहीं और स्थापित हुआ है। इसका उद्घाटन हाल फिलहाल में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी ने किया है। तो अब बताइए इसमें से कौन सा सही है। देखिए सही जवाब इसका ए हो जाएगा, पहला और दूसरा तो ठीक है, लेकिन जो तीसरा वाला है वो गड़बड़ है। इसका उद्घाटन किसने किया है? हरदीप सिंह पुरी जी के द्वारा किया गया है, जो कि भारत के पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हैं। और ये दूसरा floating compressed natural gas refuelling unit station है। तो पहला वाला कहाँ पर है जरा बताइएगा, ये आपके लिए क्वेश्चन है, फिलहाल ए को चुना। प्रश्न संख्या 88, यहाँ देखिए पहला दूसरा दो स्टेटमेंट सही कौन सा है। तो उत्तर प्रदेश का चौथा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम लगभग 6 एकड़ भूमि पर माह नौ मतलब नवंबर के महीने में 2023 में, 2023 का जो बीता वर्ष है उसमें वाराणसी शहर में बनाए जाने की स्वीकृति प्राप्त कर चुका है। और उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने मार्च 2023 में अलीगढ़ शहर के राजा तालाब क्षेत्र में लगभग 31 एकड़ भूमि पर राज्य का तीसरा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाने की परमिशन दे दी है। राजा तालाब, अलीगढ़। अब बताइए इसमें सही कौन सा है।
तो अट्ठासी डी, ठीक है, डी को चुनेंगे। इसमें दोनों ही स्टेटमेंट गड़बड़ है। अलीगढ़ विकास प्राधिकरण की अगर बात की जाए, यहाँ पर क्या दिया हुआ है, ये उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के माध्यम से, तो इसमें अलीगढ़ विकास प्राधिकरण ने हाल फिलहाल में जो ग्रेटर अलीगढ़ है वहाँ पर अलीगढ़ पलवल राष्ट्रीय राजमार्ग पर लगभग छः एकड़ की भूमि पर उत्तर प्रदेश का जो चौथा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम है उसको बनाने की परमिशन दे दी है। और बीस हजार दर्शकों की इसमें क्षमता है और लागत करीब 400 करोड़ रुपए है। नवंबर 2023 महीने की, मतलब 2023 के नवंबर महीने की ये बात है। इसमें से कोई भी डाटा ठीक नहीं, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं जो कि है नवासी। यहाँ तीन स्टेटमेंट है, आपको सही की तलाश करनी थी। तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने हाल फिलहाल में तेल, साबुन, टूथपेस्ट और शहद इस तरह के जो शाकाहारी उत्पाद हैं उनके लिए हलाल प्रमाण पत्र पर प्रतिबंध लगा दिया है। मतलब यहाँ पर ऐसे कोई प्रमाणीकरण की आवश्यकता नहीं है। और उत्तर प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि उत्तर प्रदेश ने अंतर्देशीय मत्स्य पालन मैदानी क्षेत्र के लिए पुरस्कार जीता है। और यह पुरस्कार दिल्ली में आयोजित दो दिवसीय ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस में दिया गया था, जो कि 21-22 नवंबर को दिल्ली में ऑर्गेनाइज की गई थी। तो अब आप देखिए इसमें सही कौन सा है। प्रश्न संख्या नवासी, सही जवाब हमारा इसमें सी हो जाएगा। पहला, दूसरा, तीसरा, तीनों ही स्टेटमेंट इसमें ठीक है, तो कोई समस्या ही नहीं है, तीनों सही है। अगले वाले को देखते हैं, नब्बे। उत्तर प्रदेश की राज्य सरकार ने हाल ही में एनसीआर मॉडल की तर्ज पे राज्य राजधानी क्षेत्र को विकसित करने के लिए एक नए विधेयक में छह जिलों का प्रस्ताव दिया है। तो कौन सा इसमें से जिला ऐसा है जो कि इन छह जिलों में शामिल नहीं है? मतलब चार विकल्प दिए हैं, उस जिले का नाम आपको चुनना है जो कि छह में शामिल ना होता हो, बताइए। और हमारा जो इसमें सही जवाब होगा, देखिए इसमें जिलों के नाम के तौर पे सीतापुर, बाराबंकी और हरदोई दिया है। अब मजे की बात यह है कि ये तीनों ही उसमें शामिल हैं, तो फिर इनमें से कोई नहीं, डी वाले विकल्प को हम चुन लेते हैं। अब जिलों के नाम आपको पता होने चाहिए। तो छह जिलों का प्रस्ताव लखनऊ, सीतापुर, बाराबंकी, रायबरेली, हरदोई और उन्नाव, ये छह जिले। प्रश्न संख्या इक्यानवे, लिस्ट मिलान करना है आपको। यहाँ पर ये कोड जो है इनको मिलान करके चुनना होगा, इसमें से कौन सा होगा। तो फर्रुखाबाद, गोंडा, अमरोहा और अमेठी दिया है। इनका नाम दे रखा है साथ में जयप्रकाश नगर, ज्योतिबा फुले नगर, पांचाल नगर और छत्रपति शाहू जी महाराज नगर। तो अब कौन सा नाम किस जगह से मिलता है आपको मिलान करना है, देखिए और बताइए। तो शहर और उनके अन्य नाम के तौर पे फर्रुखाबाद को हम लोग जानते हैं पांचाल नगर के नाम से, पांचाल महाजनपद है ना। और गोंडा को जयप्रकाश नगर के नाम से, अमरोहा को ज्योतिबा फुले नगर के नाम से और अमेठी को छत्रपति शाहू जी महाराज के नाम से। तो इसमें से हम चुनेंगे किसको? सी वाला जो कोड इसमें मैच कराया है वो ठीक दिखाई देता है। 92, यहाँ देखिए ये यूपी स्पेशल है। तो सोनभद्र जिला मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार राज्यों के साथ सीमा साझा करता है उत्तर प्रदेश का। और छत्तीसगढ़ राज्य का जो बलरामपुर डिस्ट्रिक्ट है वो उत्तर प्रदेश राज्य के सोनभद्र जिले के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। झारखंड राज्य का गढ़वा जिला उत्तर प्रदेश के राज्य सोनभद्र के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। सोनभद्र चार अलग-अलग राज्यों के साथ जुड़ा है, आप जानते ही हैं। तो अब इसमें जिलों का मिलान किया हुआ है।
राज्य वाला मिलान बहुत बार पूछा जा चुका है, तो अब जिले के हिसाब से पूछा जाएगा कि कौन सा जिला किससे लगता है। तो अब यहाँ देखिए सही कौन सा है। देखिए 92 जो है ना, इसका सही जवाब इसमें सी हो जाएगा। तीनों ही सत्य हैं, तीनों में कोई समस्या नहीं दिखाई देती है, तो इसमें से हम सी को चुन लेते हैं। ठीक, सोनभद्र जिला जो है, जैसे आप चार राज्य देखते हैं तो चार राज्यों में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। अब बलरामपुर जिला जो है छत्तीसगढ़ राज्य का, ये सोनभद्र के साथ लगा हुआ है, और गढ़वा जो है ये भी सोनभद्र के साथ लगा है जो कि झारखंड का है। तो सभी सही दिया था। 93 में चलते हैं, यहाँ आ जाइए। उत्तर प्रदेश की सबसे छोटी सीमा रेखा हिमाचल के साथ लगती है, सबसे लंबी सीमा लगती है मध्य प्रदेश के साथ। बस्ती जिला जो यूपी का है वो मध्य प्रदेश से तीन ओर से घिरा हुआ है। क्षेत्रफल के लिहाज से सबसे छोटा जिला है भदोही। तो अब आप बताइए कि सही कौन सा है। 93 सही जवाब इसमें से ए हो जाएगा। ठीक, ए यानी पहला और दूसरा सत्य है, केवल पहला और दूसरा सत्य है, लेकिन ये दोनों गड़बड़ है। ललितपुर जिला जो है ना, ये मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है तीन ओर से, और क्षेत्रफल के लिहाज से सबसे छोटा जिला है हापुड़, भदोही नहीं। और सबसे बड़ा कौन है? लखीमपुर खीरी। अगले प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न संख्या चौरानवे। यहाँ पर देखे कहा गया कौन सी जनजाति मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश के ललितपुर में निवास करती है? सहरिया, चेरो, अगरिया और भुइयां, बताइए। अब इसमें से अगर जनजातियों के नाम देखें तो सही जवाब हमारा इसमें से हो जाएगा ए वाला। जो सहरिया जनजाति है ये ललितपुर में निवास करती है। बाकी जो जनजातियों के नाम दिए हैं वो भी पता होने चाहिए। चेरो लोग निवास करते हैं सोनभद्र और वाराणसी दोनों जगह। अगरिया आपको सोनभद्र में ही मिलेंगे, बैगा भी सोनभद्र में ही मिलेंगे, और भुइयां जो आप देख रहे हैं ये भी सोनभद्र में ही पाए जाते हैं। प्रश्न संख्या पंचानवे, यहाँ पर स्टेटमेंट दिए हुए हैं। अब ये उत्तर प्रदेश से संबंधित, खासतौर पे जनजातियों से संबंधित सूचनाएं हैं, कौन सी सही है ये आपको देखनी है। तो जालौन तथा अयोध्या जिलों में एक भी जनजाति नहीं पाई जाती। थारू जनजाति में बदला विवाह का प्रचलन है। बजहर नाम का एक उत्सव है जो कि थारू लोग मनाया करते हैं। बुक्सा जनजाति के लोगों की अर्थव्यवस्था का मूल आधार है कृषि, यानी ये मुख्य रूप से किसान हैं। तो अब आप बताइए इसमें सही कौन सा है? 95 डी वाला हो जाएगा, सभी सही है, सारी ही इंफॉर्मेशन ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है ना, कोई समस्या नहीं। इसके बाद आगे चलते हैं 96 को देखते हैं। यहाँ देखिए कुल चार अलग अलग विकल्प हैं, मतलब चौथा तो उपरोक्त सभी वाला है, तीन स्टेटमेंट इसमें। पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने 25 अक्टूबर 2022 को वाराणसी से Ayushman Bharat health infrastructure mission की शुरुआत की थी। Ayushman Bharat health infrastructure mission Varanasi से शुरू किया गया था, तारीख आप देखें। और मोदी जी ने वर्ष 2021 में भारत के 28वें अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन किया था। वायु प्रदूषण नियंत्रण टावर का उद्घाटन ये राज्य में पहली बार हुआ था 2021 में गौतम बुद्ध नगर का आ, मतलब गौतम बुद्ध नगर जिले के नोएडा में किया गया था इसका उद्घाटन, ऐसा दिया हुआ है। अब आप बताइए कि इसमें सही कौन सा है।
96 आप सी को चुनिए, इसमें सही की ही तलाश करनी है तो सी वाला एकमात्र ठीक दिया है, बाकी सारी जो सूचनाएं हैं वो गड़बड़ हैं। असल में 25 अक्टूबर 2021, 2022 नहीं, 2021 में ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर मिशन है इसको लॉन्च किया गया था वाराणसी से, और 2021 में उनतीसवां जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, अट्ठाईसवां नहीं बल्कि उनतीसवां, और समय था 2021 का ही। यहाँ जो क्रम दिया है ना हवाई अड्डे का वो गड़बड़ दिया है। उनतीसवें अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का कुशीनगर में उद्घाटन किया गया था और ये यूपी का तीसरा हवाई अड्डा था, ये भी ध्यान दीजिएगा। तो इसमें एकमात्र जो सी वाला है वही सही है। प्रश्न संख्या सत्तानवे को देखते हैं। यहाँ इनकरेक्ट ऑप्शन आपको खोजना है, गलत की तलाश करनी है। तो पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था उसके प्रवर्तक और पहले शहीद मंगल पांडे का जन्म बलिया के नगवा गांव में हुआ था। भारत छोड़ो आंदोलन के समय चित्तू पांडे ने 10 अगस्त 1942 को बलिया में अपनी अस्थायी सरकार खड़ी कर ली थी। अंग्रेजों को ऐसा खदेड़ा कि उनकी वापस लौटने की हिम्मत नहीं हो रही थी। जितने सरकारी दफ्तर और थाने इत्यादि थे उन पर चित्तू पांडे का कब्जा हो गया था। और माहीगीर जनजाति के लोग स्प्रिट का प्रयोग शराब के रूप में करते हैं नशे के लिए। महापंडित राहुल सांकृत्यायन का जन्म 9 अप्रैल अठारह सौ तिरानवे को मुजफ्फरनगर के पंदहा नाम के गांव में हुआ था। बताइए गलती कहां पर है? तो गलती आप ध्यान से देखिएगा, इसके डी वाले में है। राहुल सांकृत्यायन का जन्म आजमगढ़ में हुआ था। मुजफ्फरनगर जो क्षेत्र दिया हुआ है ना ये गड़बड़ है। आजमगढ़ में पंदहा नाम का गांव है, वहां पर ये पैदा हुए थे। और इनका मूल नाम राहुल सांकृत्यायन नहीं था। ये तो जब लेखक और कवि बन जाते हैं, घूमने लगते हैं जगह जगह घूमकर बौद्ध ग्रंथों की और तमाम जो बौद्धिक साहित्य हैं उनकी प्रतियां इकट्ठी करने लगते हैं, तो इनका नामकरण होता है। लेकिन ऐसे इनका नाम, मूल नाम क्या था जरा बताइएगा। ये आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क है, कमेंट सेक्शन में अगर आप सुन रहे हैं मेरे प्रश्न को तो इसका जवाब दीजिएगा। इनका मूल नाम क्या था? 9 अप्रैल अठारह सौ तिरानवे को पैदा हुए थे। पंदहा जो है ये आजमगढ़ में पड़ता है। बाकी सारी इंफॉर्मेशन ठीक। प्रश्न संख्या अट्ठानवे, यूपी का बजट यानी 2023-24 वाला ही, इसके संबंध में आपको गलत विकल्प का चयन करना है। राजस्व बचत जो है ये अड़सठ हजार पाँच सौ ग्यारह करोड़ पैंसठ लाख रुपए अनुमानित है। राजस्व की जो बचत है, रेवेन्यू सेविंग की बात की जा रही है, उसका एस्टिमेट कितना है? अड़सठ हजार पाँच सौ ग्यारह करोड़ पैंसठ लाख रुपए, ठीक, इतनी ढेर सारी। राज्य के हिसाब से देखा जाए तो कुछ ज़्यादा नहीं है। और राजकोषीय घाटा वित्त वर्ष 2023-24 के लिए अनुमानित सकल राज्य घरेलू उत्पाद का तीन दशमलव आठ चार फीसदी है। आंकड़ों पर ध्यान दीजिएगा। कुल व्यय छह लाख नब्बे हजार दो सौ बयालीस करोड़ तिरालीस लाख रुपए अनुमानित किया गया है। अब इनमें से कोई भी जो है वो गलत नहीं है, ये भी कहा गया है। तो बजट के एक एक आंकड़े पर आपको ध्यान देना है। फिलहाल इसका जो सही जवाब होगा वो इसमें से बी हो जाएगा। गलती तो है और बी वाले में है, बी वाले को चुन लीजिए। देखिए यहाँ जो फिजिकल डिफेक्ट दिया हुआ है ना, वो असल में कितना है, वो तीन दशमलव चार आठ फीसदी है, न कि आठ चार। मामूली इसमें गड़बड़ है और इसी वजह से ये यहाँ गलत हो गया है। मतलब चौरासी हज़ार आठ सौ तिरासी करोड़ रुपए सोलह लाख रुपए का ये पूरा जो बंदोबस्त है अनुमानित किया गया है। ठीक, ये सब एस्टिमेट है।
और अगर हम इसे सकल राज्य घरेलू उत्पाद के परसेंट के रूप में देखें तो ये तीन दशमलव चार आठ फीसदी होता है। तो हमने बी को चुना कुल मिलाकर, बाकी सारे सही हैं। प्रश्न संख्या निन्यानवे, उत्तर प्रदेश को किस वर्ष तक आत्मनिर्भर राज्य और एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने के उद्देश्य से यहाँ के वित्त मंत्री यानी राज्य के वित्त मंत्री सुरेश खन्ना जी ने वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए 6.9 लाख करोड़ रुपए का बजट पेश किया था? ये कौन से साल तक पूरा आत्मनिर्भर और एक ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बन जाएगा, वो वर्ष बताइए। तो वर्ष यहाँ दिया हुआ है, आप देखें, और इसका जो सही जवाब है वो इसमें हो जाएगा आपका 2027। ज़्यादा दूर नहीं है, देखा जाएगा। ठीक, 2027। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 100। और यहाँ देखिए केंद्रीय बजट से संबंधित प्रश्न है, गलत जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको चुननी है। 2023-24 का जो अभी तक का latest बजट है, टेस्ट बनने की डेट तक का। तो भारतीय अर्थव्यवस्था का आकार बढ़ गया है और यह पिछले 9 साल में 10वीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था से दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गई है। मतलब लगातार 10वीं पोजीशन से हम तीसरे स्थान पर आ गए हैं, तेजी से ग्रोथ हुई है। 2014 के बाद लगभग 9 वर्षों में प्रति व्यक्ति आय दोगुनी होकर एक दशमलव नौ सात नौ सात लाख रुपए हो गई। और केंद्रीय वित्त और कारपोरेट मामलों की मंत्री हैं निर्मला सीतारमण जी, इन्होंने 1 फरवरी 2023 को संसद में जो बजट पेश किया था वो 45, यहाँ ध्यान से देखिएगा, पैंतालीस लाख तीन हजार सत्तानवे करोड़ रुपए का केंद्रीय बजट था। तो अब आपको ये बताना है कि इसमें जो स्टेटमेंट दिए हुए हैं गलत कौन सा है। वास्तविक जीडीपी वृद्धि दर वित्तीय वर्ष 2022-23 में 7% रहने का अनुमान है। गलत विकल्प का आपको चयन करना है। सौवां प्रश्न आप देख रहे हैं। तो अब इसमें अगर ध्यानपूर्वक देखा जाए तो सही जवाब इसका हो जाएगा, गलती तलाशनी थी ना, तो इसका ए वाला जो है वो इसमें गलत है। अर्थव्यवस्था का आकार बढ़ गया है और दसवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था जो यहाँ मतलब पूरी दुनिया में गिनी जाती है उसमें से अब भारत पांचवें स्थान पर आ गया है। पहले क्या था, 9 वर्षों में दसवां जो दसवीं रैंक थी वहां से ये तरक्की करते करते पांचवें स्थान पर आ गया है, तीसरे स्थान पर नहीं, यहाँ पर पांचवां होना चाहिए था, तो वो नहीं दिया है इसलिए ये गलत है। इसके बाद 101वां प्रश्न देखिएगा, आर्थिक समीक्षा यानी इकोनॉमिक सर्वे से संबंधित यहाँ चार स्टेटमेंट है। 2022-23 का जो इकोनॉमिक सर्वे था इसके आधार पर देखिएगा सही कौन सा है। पर्यावरण के लिए जीवन शैली लाइफ के रूप में जन आंदोलन शुरू किया गया है और नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन से भारत वर्ष 2047 तक ऊर्जा के मामले में आत्मनिर्भर बन जाएगा। वर्ष 2021-22 में कृषि क्षेत्र में निजी निवेश बढ़कर 9.3 फीसदी हो गया है और राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत लगभग बयासी दशमलव चार करोड़ जो लाभार्थी हैं उनको एक साल के लिए निःशुल्क अनाज मिलेगा। तो अब ये सारा सिस्टम है, इसमें से सही कौन सा है? सारे कथन सही हो सकते हैं या नहीं भी हो सकते हैं, ध्यान से देखिएगा। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो सिर्फ इसमें पहला और दूसरा ही ठीक बताता है, ए को चुनेंगे, बाकी इसमें जो तीसरे और चौथे स्टेटमेंट दिए हुए हैं ना ये गड़बड़ है। समस्या क्या है? समस्या ये है ना कि यहाँ जो इन्वेस्टमेंट की बात की जा रही है, मतलब निजी क्षेत्र का जो निवेश है वो बढ़कर 9.3 हो गया है, तो यहाँ पर गड़बड़ी है।
असल में 2021-22 नहीं होगा, बल्कि 2020-21 होगा, जिसमें कि कृषि क्षेत्र में प्राइवेट सेक्टर का निवेश बढ़कर 9.3 हो गया था, वर्ष गलत दिया है। और खाद्य सुरक्षा वाला जो अधिनियम आप देख रहे हैं, इसमें इक्यासी दशमलव चार करोड़ लाभार्थियों की गणना की गई थी, न कि बयासी दशमलव चार। तो ये दोनों ही गलत है। ठीक, पहला इसमें ए वाले को चुना, पहला दूसरा सत्य है। इसके बाद 102 में फिर से इकोनॉमिक सर्वे से चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं। भारत ने वर्ष 2035 तक शून्य उत्सर्जन हासिल करने का संकल्प व्यक्त किया है। पीएम किसान के अप्रैल जुलाई 2022-23 भुगतान चक्र में लगभग ग्यारह दशमलव तीन करोड़ किसानों को इस योजना के अंतर्गत कवर किया गया है। भारत का ई कॉमर्स बाजार वर्ष 2028 तक प्रतिवर्ष 18 फीसदी की दर से बढ़ने की उम्मीद है। और भारत वर्ष 2022 में 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर प्राप्त करके दुनिया भर में प्रेषण का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता बन गया है। अब आप बताइए इसमें से सही कौन सा है? इकोनॉमिक सर्वे को आप देख रहे हैं, एक सौ प्रश्न है और इसका जो सही जवाब है वो इसमें आपका बी हो जाएगा। दूसरा और चौथा सही है, ठीक, केवल दूसरा और चौथा सही है, पहले और तीसरे में समस्या है। समस्या क्या है, ध्यान से देखिएगा। देखिए, भारत 2070 तक, 2035 नहीं, 2070 तक शून्य उत्सर्जन हासिल करने का संकल्प जताता है। और ई कॉमर्स बाजार की जहां तक बात है तो 2025 तक, 2028 नहीं, 2025 तक 18 फीसदी की दर से इसे बढ़ने की उम्मीद दिखाई देती है। तो हमने इसमें से चुना किसको? बी वाले को। इसके बाद next 103, consider the following statement. अब यहाँ भी कुल मिलाकर चार स्टेटमेंट हैं। तो वैश्विक स्तर पर भारत मोबाइल फोन का दूसरा सबसे बड़ा निर्माता बन गया है। 2021 वर्ष जो था इसमें भारत दोपहिया और तिपहिया वाहनों का दुनिया में सबसे बड़ा निर्माता और यात्री वाहनों का चौथा सबसे बड़ा निर्माता बन चुका था। दिसंबर 2022 में भारत बिक्री के मामले में जापान और जर्मनी को पछाड़कर तीसरा सबसे बड़ा ऑटोमोबाइल बाजार बनने के लिए तैयार खड़ा है। प्रसंस्कृत खाद्य निर्यात सहित जो कृषि खाद्य निर्यात मूल्य है ये वर्ष 2021-22 के दौरान भारत के कुल निर्यात का लगभग दस दशमलव नौ फीसदी था। अब ये सारा डाटा यहाँ देख लीजिए और बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। प्रश्न संख्या 103 को आप देख रहे हैं और डी वाला चुनेंगे तो सभी सही हो जाएगा। फिलहाल जो हमारा करेक्ट आंसर है 103वें का वो हो जाएगा इसमें से आपका डी वाला ही, क्योंकि तीनों सत्य हैं। आर्थिक समीक्षा का अगर हम पूरा डाटा देखें तो इसमें जो स्टेटमेंट आप देख रहे हैं इसका हमने डी चुना है ना, तो चारों ही सत्य हैं, तीन नहीं बल्कि चार स्टेटमेंट है और चारों सही। ठीक, ये आपने देखा, डी को चुना, आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या 104, यहाँ गलत की तलाश करनी है। तो उन्नत उपज किस्म वितरण कार्यक्रम, इसकी शुरुआत उत्तराखंड राज्य के कुमाऊं मंडल के उधम सिंह नगर जिले में स्थित पंत नगर के गोविंद वल्लभ पंत कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय से की गई थी। ये पहला स्टेटमेंट है। दूसरा यह है कि हरित क्रांति शब्द उन्नीस सौ अड़सठ में डॉक्टर विलियम गॉड के द्वारा एक ऐसी प्रक्रिया का वर्णन करने के लिए गढ़ा गया था जिसे कि कृषि उत्पादकता में सुधार लाने के लिए बनाया गया है। तीसरा स्टेटमेंट भी है जो कि कहता है कि चिदम्बरम सुब्रमण्यम को हरित क्रांति के राजनैतिक जनक के रूप में माना जाता है। चिदम्बरम सुब्रमण्यम, इनको जाना जाता है पॉलिटिकल फादर ग्रीन रिवॉल्यूशन का। बताइए कि इसमें से इनकरेक्ट कौन सा है। डी कहता है कि कोई गलत नहीं है, लेकिन हम चुनेंगे किसको?
तो हम डी को चुन लें, इसी में भलाई है, क्योंकि इसमें गलती कहीं नहीं है। सारे के सारे स्टेटमेंट यानी तीनों ही सत्य हैं। प्रश्न संख्या 105, यहाँ फिर से तीन स्टेटमेंट है, अब यहाँ सही ढूंढना है। तो पहली पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू की गई थी, जो कि मुख्य रूप से प्राथमिक क्षेत्र यानी प्राइमरी सेक्टर को विकसित करने पर केंद्रित थी। पहली पंचवर्षीय योजना कुछ संशोधनों के बाद हेराल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी और राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया था उन्नीस सौ बावन छह अगस्त की तारीख में, और इसका काम था पंचवर्षीय योजनाओं को मंजूरी देना। बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। तो सही इसमें से आपका ध्यान से देख लीजिए पहले, इसका डी वाला हो जाएगा, पहला दूसरा तीसरा तीनों सत्य है। ठीक, कुछ संशोधन अगर इसमें हटा दिया जाए तो ये हेराल्ड डोमर, डोमर मॉडल पर आधारित थी और कुल मिलाकर इसमें तीनों ही सत्य हैं, कोई समस्या नहीं। इसके बाद प्रश्न संख्या 106 को देखते हैं। यहाँ देखिए, 23 जून को पीसी महालनोबिस यानी प्रशांत चंद्र महालनोबिस के जन्म दिवस के अवसर पर प्रतिवर्ष राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। योजना आयोग और वित्त आयोग के विलय का सुझाव दिया था एम वी माथुर ने, और भारत में राष्ट्रीय आय से संबंधित सभी पहलुओं की गणना केंद्रीय सांख्यिकी संगठन ही करता है। तो अब आप बताइए कि इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। प्रश्न को देख रहे हैं और सही जवाब इसका हो जाएगा आपका बी वाला। देखिए इसमें सारे नहीं सही हो सकते हैं, पहला इसमें स्टेटमेंट गड़बड़ है, ये जो तारीख दी हुई है और ये जो स्टेटमेंट दिया है ये गड़बड़ है। हाँ, दूसरा और तीसरा सत्य है, तो इसमें से हम चुनेंगे किसको, बी वाले को। ठीक, इसका उत्तर हो जाएगा बी। 29 जून को पीसी महालनोबिस का जन्मदिन पड़ता है, यहाँ लिखा हुआ है 23 जून, तो यहाँ तारीख ही गलत है असल में, बाकी सारी इन्फॉर्मेशन सही है। और उन्हीं के जन्मदिवस के अवसर पर राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है, तो 29 जून याद रखिएगा। प्रश्न संख्या 107 में चलते हैं, यहाँ आ जाइए। यहाँ पर पुस्तक और लेखक का नाम दिया है और मिलान पहले से किया है, लेकिन सभी जो इसमें मिलान किए हुए हैं सब गलत हैं, कोई एक सही है और जो सही है उसी की तलाश आपको करनी है। The wealth of nation, Das Kapital, principles of economics, foundation of economic analysis. तो वेल्थ ऑफ नेशन के लेखक हैं पॉल सैमुअल्सन, दास कैपिटल के हैं Karl Marx, principle of economics के हैं एडम स्मिथ और फाउंडेशन ऑफ इकोनॉमिक एनालिसिस के हैं अल्फ्रेड मार्शल। अब आप बताइए कि इसमें सही कौन सा है। 107 सही जवाब इसमें जो दिया है वो आसान है, बाकी जो है वो आप देख लीजिए। दास कैपिटल वाला ठीक दिया है, है ना। बाकी अगर द वेल्थ ऑफ नेशन को देखें तो ये एडम स्मिथ के द्वारा लिखी गई है, इसको आप इनसे मिला लीजिए। और प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स इसको लिखने वाले अल्फ्रेड मार्शल हैं, इनको नीचे वाले से मिला लीजिए। अब बचता है फाउंडेशन ऑफ इकोनॉमिक एनालिसिस, तो इसको पॉल सैमुअल्सन से मिला लीजिए। ठीक, एकमात्र बी वाला सही दिया था। 108 पे आ जाइए, यहाँ स्टेटमेंट आ गया और ये आपका डेटा है, मतलब एग्रीकल्चरल डाटा है, स्टैटिस्टिकल डाटा है या बाकी बजट से संबंधित इंफॉर्मेशन है, सब इकट्ठा है। तो जो latest एग्रीकल्चरल डाटा है 2023 का, उसके हिसाब से प्रति व्यक्ति दूध की उपलब्धता के मामले में टॉप पर है पंजाब।
ठीक, पशुपालन सांख्यिकी आंकड़े जो 2022 वाले हैं उसके हिसाब से दूध उत्पादन में जो शीर्ष राज्य है, सबसे ऊपर स्थान पाने वाला राज्य है, वो राजस्थान है। उत्तर प्रदेश के बजट के आंकड़ों की अगर हम माने तो दूध के उत्पादन में टॉप पर है उत्तर प्रदेश। और जो latest एग्रीकल्चर का डाटा 2023 वाला हमें प्राप्त हुआ है उसके आधार पर राष्ट्रीय स्तर पर प्रति व्यक्ति दूध की उपलब्धता 448 ग्राम प्रतिदिन है। ये कुछ महत्वपूर्ण आंकड़े यहाँ दिए हुए हैं और आपको ये देखना होगा कि इसमें सही कौन सा है। प्रश्न को देख रहे हैं और इसका जो सही जवाब है वो इसमें आपका बी हो जाएगा। सारे के सारे बटोर कर सही नहीं कर देंगे। देखिए इसमें चौथा वाला गलत है, यही एकमात्र इसमें गलत है, बाकी जितने दिए हुए हैं वो सभी सही है। देखिए latest जो एग्रीकल्चर का डाटा है उसके हिसाब से दूध की जो उपलब्धता हमें प्राप्त होती है राष्ट्रीय स्तर पर वो 444 है, 448 नहीं है। ये मामूली अंतर इसमें आप देख रहे थे और इसी वजह से ये स्टेटमेंट गलत था, बाकी सारे सही। प्रश्न संख्या अगला देखें, नमूना पंजीकरण प्रणाली की रिपोर्ट मई 2022 की आ, मतलब मई 2022 में रिपोर्ट आई थी, उसके हिसाब से उच्चतम जन्म दर के मामले में उत्तर प्रदेश राज्य को कौन सा स्थान दिया गया है? नमूना पंजीकरण प्रणाली की रिपोर्ट और आई थी ये मई 2022 में। स्थान कौन सा था यूपी का, आप देखें और बताएं। तो यूपी की पोजीशन इसमें थी दूसरी। सबसे ज़्यादा जन्म दर वाला राज्य था बिहार, दूसरे नंबर पर था यूपी और तीसरे नंबर पर था मध्य प्रदेश। न्यूनतम जन्म जन्म दर की अगर बात करें तो उसमें पहले स्थान पर था गोवा, दूसरे स्थान पर नागालैंड और तीसरे स्थान पर त्रिपुरा। तो इसमें से दूसरा स्थान मिला था और इसीलिए हम बी को चुनते हैं, सेकंड प्लेस। प्रश्न संख्या 110, consider the following statement regarding the census of 2011, 2011 की ही जनगणना चल रही है। तो अब यहाँ देखिए, भारत की कुल साक्षरता दर है तिहत्तर परसेंट, ग्रामीण साक्षरता दर है सड़सठ दशमलव आठ, लिटरेसी रेट की बात हो रही है, और शहरी साक्षरता दर यानी अर्बन लिटरेसी रेट जो इंडिया का है वो 84.1 परसेंट यानी चौरासी दशमलव एक फीसदी है। भारत में पुरुष साक्षरता यानी मेल लिटरेसी रेट जो है वो अस्सी दशमलव नौ जीरो परसेंट है। तो अब आप ये देखिए कि इसमें करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, 110, और सही जवाब इसमें से हो जाएगा आपका डी वाला। सारी ही सूचनाएं ठीक हैं तो इसमें कोई समस्या नहीं है, है ना। ठीक, आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या 111 में आइए और यहाँ देखिए फिर से चार स्टेटमेंट हाजिर है, जनगणना से है। 2011 के सेंसस के आंकड़ों के हिसाब से यूपी में सबसे ज़्यादा ग्रामीण आबादी है और भारत के सिख समुदाय, भारत में जो सिख समुदाय है उसमें लिंगानुपात सबसे कम है। पश्चिम बंगाल राज्य भारत में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है और विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है 22 जुलाई को। ये कुछ चार स्टेटमेंट इसमें आपको दिखाई दे रहे हैं। तो अब आप देखें, बताइए इसमें सही कौन सा है।
और इसका जो सही इसमें जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ए वाला, क्योंकि पहला और दूसरा तो ठीक है, पहला सही है, दूसरा सही है, लेकिन ये तीसरा चौथा गड़बड़ है। 2011 की जनगणना की अगर हम माने तो बिहार राज्य जो है ये सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व वाला था, है ना? ये जगजाहिर बात है, पश्चिम बंगाल कहाँ से आ जाएगा। और विश्व जनसंख्या दिवस हम लोग मनाते हैं 11 जुलाई को, 22 को नहीं, ठीक। तो हम चुनेंगे किसको? ए वाले को। प्रश्न संख्या 112, यहाँ आ जाइए। latest जो ऊर्जा सांख्यिकी डाटा है 2021 वाला, 31 अगस्त 2021 तक इसे अपडेट किया गया था, तो उसके हिसाब से 2020 में उपयोगिताओं के आधार पर बिजली उत्पादन की जो क्षेत्रवार स्थापित क्षमता है उसके लिहाज से कौन से क्षेत्र का योगदान सबसे ज़्यादा था? मतलब यहाँ दिशावार आपको बताना है। पश्चिमी क्षेत्र का ज़्यादा था, दक्षिणी क्षेत्र का ज़्यादा था, उत्तरी का ज़्यादा था या पूर्वी का ज़्यादा था। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा, पश्चिमी क्षेत्र का ज़्यादा था, ठीक। पश्चिमी क्षेत्र का यानी वेस्टर्न जो है उसमें ज़्यादा अपना रोल प्ले कर रहा था। बिजली उत्पादन की क्षमता को यहाँ आंका गया था और उस लिहाज से पश्चिमी क्षेत्र जो है वो सबसे ज़्यादा योगदान, मतलब 35%, उसके बाद दक्षिण, फिर उत्तर, उसके बाद पूरब और सबसे अंत में उत्तर पूर्व। तो आगे बढ़ते हैं, इसके बाद 113, यहाँ पर केंद्रीय ये सही विकल्प इसमें से चुनना है। मिलान तो किया हुआ है लेकिन सारे मिलान गड़बड़ है, कोई एक ठीक है। तो सेंट्रल इलेक्ट्रोकेमिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट ये देहरादून उत्तराखंड में है, विद्युत रासायनिक अनुसंधान संस्थान। फिर central institute of mining and fuel research ये आपका कराईकुडी में पड़ता है यानी तमिलनाडु में, खनन और ईंधन अनुसंधान संस्थान। Central institute for cotton research ये नागपुर महाराष्ट्र में है और फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है ये धन्य धनबाद में है, धनबाद माने झारखंड में है। तो अब इसमें सही कौन सा है? संस्थानों का अता पता आपको होना चाहिए। फिलहाल इसका जो सही जवाब है वो सी वाला हो जाएगा। एकमात्र कपास वाला ठीक दिया है, बाकी जितने हैं सब गड़बड़ हैं। जैसे कि विद्युत रासायनिक अनुसंधान वाला कराईकुड़ी में है, ये कराईकुड़ी में है माने तमिलनाडु में है, और ईंधन अनुसंधान संस्थान पड़ता है धनबाद में, जबकि केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान आप जानते ही हैं कि देहरादून में है, वो धनबाद में कहाँ से चला जाएगा, है ना। तो इसमें सी वाला सही है। प्रश्न संख्या 114 में आते हैं। जनसंख्या के पिरामिड में कौन से लेकर, मतलब कौन सी आयु से लेकर कौन सी आयु के वर्ष तक या आयु वर्ग तक सामान्यतः आश्रित जनसंख्या के तौर पे उसे देखा जाता है। मतलब कितनी आयु से कितनी आयु तक के लोग आश्रित जनसंख्या में गिने जाते हैं, यानी वो आत्मनिर्भर नहीं होते हैं, दूसरे के ऊपर आश्रित होते हैं। तो 114 को आप देख रहे हैं, सही जवाब इसका क्या होगा? जीरो से लेकर चौदह, पैदा होने से लेकर चौदह साल की उम्र तक आश्रित माना जाता है, यानी किसी किसी के अधिकार में रहकर वो जीवन यापन करते हैं। अब नीचे लाइव स्टॉक सेंसस का दिया हुआ है और ये 2019 की ही पशु गणना है, बीसवें नंबर की है, ये हर साल नहीं होती है, लगभग पाँच साल के गैप पर होती है फिलहाल। तो यहाँ पर जो बीसवीं पशु गणना है उसमें आप गलत विकल्प का चयन करिएगा। श्रेणी और शीर्ष राज्य दिया है। लाइव स्टॉक के मामले में टॉप पर है मध्य प्रदेश, मुर्गी पालन के मामले में तमिलनाडु, मवेशियों के मामले में वेस्ट बंगाल और भैंसों के मामले में यूपी।
अब इसमें गलती कहाँ पर है बताइए? तो 115 का जो सही जवाब है वो इसमें ए हो जाएगा। पशुधन के मामले में, कुल पशुधन के मामले में उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है, न कि मध्य प्रदेश का। तो इसमें से हमने जो लाइव स्टॉक वाला पहला विकल्प है इसी को निकाल दिया, बाकी सारा सही है। अच्छा, मवेशियों के मामले में, कैटल के मामले में पहले नंबर पर वेस्ट बंगाल है, दूसरे नंबर पर अपना यूपी है। प्रश्न संख्या 116 को देखते हैं, यहाँ आ जाइए। यूपी का सेंसस 2011 का, इस पे जो कथन दिए हैं विचार करना है। सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला है प्रयागराज और सबसे अधिक दशकीय वृद्धि दर वाला जिला है गौतम बुद्ध नगर, सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व वाला जिला है गाजियाबाद और सबसे ज़्यादा लिंगानुपात वाला जिला है जौनपुर। उत्तर प्रदेश की जनगणना को विशेष रूप से आपको पढ़ना है। अब इसमें बताइए सही कौन सा है? तो सही जवाब हमारा हो जाएगा इसका डी वाला। सभी सही दिए हैं, कोई समस्या नहीं है। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा सबको बटोर कर चुन लिया। प्रश्न संख्या 117, यहाँ पूछ लिया गया कि गलत कौन सा है। तो बिमस्टेक के सदस्य देश हैं बांग्लादेश, भूटान, भारत, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड। बिमस्टेक की बात हो रही है और इसके महासचिव का नाम है इंद्रमणि पांडे। पांचवा बिमस्टेक का जो शिखर सम्मेलन 2022 वाला था वो कोलंबो में आयोजित किया गया था। कोलंबो मतलब श्रीलंका में। और 2023 बिमस्टेक की स्थापना के 25वें वर्ष को चिन्हित करता है, यानी 2023 में बिमस्टेक की स्थापना को 25 साल पूरे हो जाएंगे, मतलब हो चुके हैं। तो अब आप बताइए इसमें गलती कहाँ पर है? 117 सही जवाब हमारा डी वाला हो जाएगा। ये जो डी वाला ऑप्शन है यही गलत है इसमें, बाकी सारी इंफॉर्मेशन ठीक है। बिमस्टेक की स्थापना का जो 25 साल पूरे होने का तारीख है वो 2022 में ही थी, 2023 में नहीं, 2022 में ये पूरा हो गया, बाकी सारी इंफॉर्मेशन ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और प्रश्न संख्या 118 को देख लेते हैं। Consider the following statement. Lalit Kala Akademi की स्थापना जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई थी और संगीत, नृत्य, कला, नाटक के लिए भारत की पहली राष्ट्रीय अकेडमी संगीत नाटक अकेडमी जो है इसकी स्थापना 31 मई उन्नीस सौ चौवन को संस्कृति मंत्रालय के एक प्रस्ताव के द्वारा की जाती है। तो अब आपको ये देखना होगा कि इसमें से करेक्ट कौन सा है। 118 और 118 का जो सही जवाब है वो इसमें आपका डी हो जाएगा, कोई भी ठीक नहीं है। समस्या यह है कि 5 अगस्त उन्नीस सौ चौवन की तारीख में जो राष्ट्रीय कला एकेडमी है, ललित कला एकेडमी, वो इस्टेब्लिश की जाती है नई दिल्ली में और उस समय शिक्षा मंत्री थे अबुल कलाम आज़ाद, तो उन्हीं के सौजन्य से स्थापित की जाती है। 1860 की जो 1860 का जो अधिनियम था सोसाइटी पंजीकरण वाला, उसी के तहत इसका पंजीकरण होता है उन्नीस सौ सत्तावन में। तो यहाँ पर ये प्रस्ताव जो संस्कृति मंत्रालय का दिया हुआ है वो गड़बड़ दिया है। और दूसरी बात यह है कि संगीत नाटक एकेडमी की बात अगर की जाए, मतलब इसमें दो इन्फॉर्मेशन दी हुई है ना कि ललित कला एकेडमी को इस्टेब्लिश किया जाता है जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, तो ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा इस्टेब्लिश की जाती है, ऐसा इसमें आपको जानना चाहिए। और दूसरी जो इन्फॉर्मेशन यहाँ दी हुई है कि संगीत नाटक एकेडमी ये इकतीस मई उन्नीस सौ चौवन को स्थापित की गई थी, तो इसको एक प्रस्ताव के द्वारा जो कि शिक्षा मंत्रालय का प्रस्ताव था उसके द्वारा इकतीस मई उन्नीस सौ बावन को बनाया गया था। तो ये दोनों ही इन्फॉर्मेशन गलत है। डी को हमने इसीलिए चुना है, नॉन ऑफ these कोई सही नहीं है। प्रश्न संख्या 119, सिंधी भाषा को उन्नीस सौ सड़सठ में गुजरात, राजस्थान और महाराष्ट्र के कुछ क्षेत्रों में मान्यता दी गई थी।
संथाली को 2003 में झारखंड, बिहार और पश्चिम बंगाल के कुछ क्षेत्रों में मान्यता दी गई थी। होले तासो डुकना राम ये एक खेल है जो कि मणिपुर में खेला जाता है और इसमें जानवरों की नकल उतारी जाती है। तो अब इसमें सही कौन सा है? 119 और हमारा जो सही जवाब है वो इसमें ए हो जाएगा। पहला और दूसरा तो ठीक है, लेकिन ये जो तीसरा वाला होले तासो डुकना राम दिया हुआ है ये गड़बड़ है। इसमें गड़बड़ी कहाँ पर है? ये अरुणाचल का है, ठीक है, ये मणिपुर का नहीं है, अरुणाचल का है। इसमें इंसान जानवर बनने की कोशिश करते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और अगले वाले प्रश्न को देखते हैं। इसमें हमारा सही जवाब क्या था? इसका ए वाला। 120, यहाँ लिस्ट मैच करनी है। फोक डांस दिया है और state दिया हुआ है। तो गोंढाल है, वारी लीबा है, पढ़ियनी है और लाहो है। राज्य के तौर पे महाराष्ट्र, केरल, मणिपुर और मेघालय। मिलान करके जल्दी से बताइए इसका कौन सा किससे मैच करेगा। तो मिलाने के लिए भाई इसमें जो कोड है ना, ए वाला चुन लीजिए। मतलब पाला हो जाएगा उड़ीसा का, गोंदल हो जाएगा महाराष्ट्र का, वारी लीबा मणिपुर, पदायनी आपका केरल का और लाहो मेघालय का। इस तरीके से मिलाएंगे। 121, यहाँ पर तीन स्टेटमेंट है यूपी से रिलेटेड। उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने राजभाषा संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे में, आ, मतलब यहाँ थोड़ा सा स्टेटमेंट को ध्यान से देखिएगा। उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में जो राजभाषा संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी वाला था उसके द्वारा उर्दू भाषा को राज्य की दूसरी आधिकारिक भाषा की मान्यता दी। ठीक, मतलब मान्यता देने का काम इक्यानवे में किया गया था, लेकिन अधिनियम जो है वो उन्नीस सौ नवासी का है। इसके बाद उत्तर प्रदेश राज्य अभिलेखागार की स्थापना होती है उन्नीस सौ उनचास में केंद्रीय अभिलेख कार्यालय के रूप में प्रयागराज में। और वर्ष 1973 में उत्तर प्रदेश राज्य अभिलेखागार का मुख्यालय लखनऊ से स्थानांतरित कर दिया गया और प्रयागराज स्थित लखनऊ में स्थानांतरित कर दिया गया, मतलब लखनऊ भेज दिया गया और प्रयागराज में जो कार्यालय था उसको क्षेत्रीय अभिलेखागार बना दिया गया। तो अब आप बताइए इसमें सही कौन सा है? 121, और सही जवाब इसका बी हो जाएगा। इसमें देखिए दूसरा और तीसरा ठीक है, लेकिन पहला गलत है। उर्दू भाषा को राज्य की दूसरी आधिकारिक भाषा घोषित किया गया था उन्नीस सौ नवासी में, यहाँ दिया हुआ है इक्यानवे, डेट गलत दी है। इसके बाद प्रश्न संख्या 122 में आए और यहाँ पर जो कृषि जनगणना है दसवीं 2015-16 में हुई थी, उसके संदर्भ में आपको कुछ कथन दिए। अब इसमें कहा गया कि जिस किसान के पास केवल तीन हेक्टेयर खेती की जमीन है उसे अर्ध मध्यम कि, किसान की श्रेणी में रखा जाएगा, सेमी मीडियम फार्मर की श्रेणी में वो आएगा। जिस किसान के पास केवल सात हेक्टेयर कृषि भूमि है उसे मध्यम श्रेणी में रखा जाएगा और नौ हेक्टेयर या उससे ज़्यादा की कृषि भूमि है तो उसे बड़े किसानों की श्रेणी में रखा जाएगा। तो अब आप ये बताइए कि सही कौन सा है? 122, और 122 का जो सही जवाब है वो इसमें ए हो जाएगा। पहला दूसरा तो ठीक है, लेकिन इसका जो तीसरा वाला है वो गड़बड़ है। तीसरे वाले में समस्या क्या है? यहाँ दिया हुआ है कि जिस किसान के पास 9 हेक्टेयर कृषि भूमि है, देखिए बड़े किसान जो है उनके पास 10 हेक्टेयर या उससे ज़्यादा की होनी चाहिए। जो मध्यम श्रेणी के हैं उनके पास 4 से 10 हेक्टेयर के बीच में होना चाहिए। तो यहाँ जो रेंज दिया है वो गड़बड़ है। इसके बाद प्रश्न संख्या 123 में देखिए, यहाँ पर फसल और उनसे संबंधित रोग दे रखे हैं। तो तिल का जो पौधा होता है, तिल की जो फसल होती है, उसमें फाइलोडी नाम की बीमारी लग जाती है। भिंडी और पपीते में टिक्का रोग लगता है। मोलिया डिजीज जो है ये लगती है गेहूं और जौ में, और बक आई रोट नाम की जो डिजीज है ये असल में लगती है टमाटर में। तो अब बताइए इसमें सही कौन सा है? 123 सही जवाब इसका बी हो जाएगा। पहला, दूसरा और माफ कीजिएगा, पहला, तीसरा और चौथा सही है, लेकिन भिंडी और पपीता वाला जो टिक्का रोग दिया हुआ है ये गड़बड़। टिक्का रोग मूंगफली में लगता है, है ना, तो आप आराम से पहचान सकते हैं। भिंडी और पपीते में पीत शिरा रोग यानी जो येलो वेन मोजैक वाला रोग होता है जो कि विषाणु से होता है, ये लगता है। प्रश्न संख्या एक सौ चौबीस को देखते हैं। यहाँ फल, सब्जी या खाद्य पदार्थों के नाम दिए हैं, साथ में उनसे संबंधित जो अम्ल हैं, मतलब उसमें पाए जाने वाले जो एसिड हैं उनके नाम दिए हैं। तो मक्खन में पाया जाता है ब्यूटेरिक एसिड, संतरा और नींबू से संबंध है साइट्रिक एसिड का, रेपसीड का जो तेल होता है उससे ऑक्जेलिक एसिड प्राप्त होता है, और रेवचंद चीनी जो होती है उससे प्राप्त होता है एरोसिक एसिड। तो अब बताइए इसमें से कौन सी, कौन सा सही है, मतलब कौन सा सही सुमेलित है। तो 124 को आपने देखा और इसका जो सही जवाब है वो इसमें आपका ए हो जाएगा। ठीक, केवल पहला और दूसरा सही है, लेकिन बाकी जो आप देख रहे हैं ना वो गड़बड़ है। जैसे कि इसमें दिया हुआ है रेपसीड, तो रेपसीड से एरोसिक एसिड, रेपसीड और सरसों दोनों से एरोसिक एसिड का संबंध है, और पालक, गोभी और रेवचंद चीनी जो है इससे आपका ऑक्जेलिक एसिड का कनेक्शन। ठीक, इसके बाद आगे चलते हैं और अगले वाले को देखते हैं। प्रश्न संख्या 125, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में है, गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है, पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान बरेली में है और सब्जी अनुसंधान संस्थान वाराणसी में है। सही कौन सा है आप बताइए। तो सही है इसका डी वाला, यानी सारे सही हैं, इसमें कोई समस्या नहीं है। आइए आगे चलते हैं। अब यहाँ पे ये रीजनिंग आ गई जो कि चलेगी। तो 126वें को देखिएगा, चार विकल्प दिए गए हैं जिसमें से तीन जो है वो किसी न किसी रूप में एक जैसे हैं, जबकि एक अलग है, और अलग कौन सा है ये आपको बताना है। तो देखिए और बताइए। तो देखिए इसमें से जो डी वाला है ना, ई जी लिखा हुआ है, ये गड़बड़ है। असल में इसमें बाकी अगर आप देखें तो डी और जी इनका अगर आप क्रमांक निकालेंगे, मतलब एक क्रम से अल्फ़ाबेट लिखकर गिनेंगे तो डी के लिए चौथा अंक मतलब चार अंक मिलेगा और जी के लिए सात नंबर, चार और सात को जोड़ देंगे ग्यारह। वैसे ही एफ और ई का छः और पाँच जोड़ेंगे तो ही ग्यारह हो जाएगा। आई और बी का जोड़ेंगे नौ और दो तो भी ग्यारह होगा। लेकिन ई और जी का अगर आप क्रमांक आप आपस में जोड़ते हैं तो ये ग्यारह नहीं बल्कि बारह आएगा, इसलिए अलग है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। यहाँ देखिए ये बॉक्स बने हुए हैं, बीच में गोला बना है। अब इसमें सारी चीज़ें भरी हुई हैं, लेकिन यहाँ जो ये सर्किल बना है इसमें ब्लैंक स्पेस है। क्वेश्चन मार्क की जगह हम क्या भरेंगे?
तेईस और बावन दिया है, बीच में सोलह है। यहाँ छब्बीस और पंद्रह दिया है, बीच में सत्रह है। तो इसके लिए हम क्या करें बताइए। तो इसमें अगर आप देखें तो दो में तीन का आप गुणा करते हैं तो छः आता है और पाँच में दो का गुणा करते हैं तो दस आता है, छः में आप दस जोड़ देते हैं तो सोलह हो जाता है है ना। इसी प्रकार से बाकियों को भी करेंगे तो इसमें जो अगला आपका सीक्वेंस यहाँ क्वेश्चन मार्क जो है उसकी जगह क्या आएगा, उसकी जगह आपका आएगा छब्बीस, और छब्बीस कौन से नंबर पे है, बी वाले पे। इसके बाद अट्ठाईस को देखते हैं, यहाँ आ जाइए, चार शब्द दिए हुए हैं, तीन इसमें से तीन जो है वो किसी तरह से एक जैसे, लेकिन कोई एक जो है वो अलग है और असंगत जो है, मतलब अलग का मतलब यहाँ पे असंगत से है, उसकी पहचान आपको करनी है। तो भारत का कनेक्शन जोड़ा है बाघ से, चीन का विशाल पांडा से, पाकिस्तान का मारखोर से और श्रीलंका का भी जोड़ दिया है बाघ से। इसमें से कौन सा भिन्न है? तो यहाँ सारे देशों के राष्ट्रीय पशु असल में दिए हुए हैं और उसमें से जो इसमें मिसमैच या असंगत दिखाई दे रहा है वो डी वाला है। श्रीलंका का बाघ से कनेक्शन नहीं है, श्रीलंका को आपको जोड़ना चाहिए हाथी से, ठीक। इसके बाद एक सौ उनतीस में आते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ पर जो सदृश शब्द युग्म है उनका चयन करना है। सैंडल पीक राष्ट्रीय उद्यान, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, वैसे ही मौलिंग राष्ट्रीय उद्यान का कनेक्शन किससे है? अरुणाचल से है, यूपी से है, मिजोरम से है कि दमन से है? तो मौलिंग कहाँ पे है? अरुणाचल में है। यहाँ पर रीजनिंग के साथ साथ आपका जो GS का नॉलेज है वो भी चेक हो रहा है, तो ए को चुनते हैं। प्रश्न संख्या 130 को देखते हैं। यहाँ देखिए लुप्त सदृश संख्या जो संख्या होती है उसका चयन आपको करना है। तो यहाँ जो मिसिंग नंबर है उसे ध्यान से देखिएगा, अड़तालीस रेशियो टू दिया हुआ है। अब उसके बाद वाला जो है वो आपको तलाशना है, इसमें से कौन सा होना चाहिए, छियालीस और पाँच का होना चाहिए, अड़तालीस और तीन का होना चाहिए, उनतालीस तीन पंद्रह तीन, कौन सा होगा? तो अड़तालीस और दो का दिया था, तो इसे हम आठ बटे चार, मतलब आठ में चार से आप डिवाइड कर दीजिए, अड़तालीस को आप तोड़ दीजिए, बटे में कर दीजिए, तो आ, मतलब आठ में चार से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, दो आएगा। वैसे ही उनतालीस में अगर आप तीन से भाग देते हैं तो तीन आना चाहिए, मतलब उनतालीस में तीन से भाग नहीं देना है, असल में उनतालीस आप देख रहे हैं ना यहाँ पे ये वाला, तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, तीन और नौ को अलग अलग कर लीजिए, मतलब आप नौ को ऊपर लिख दीजिए, तीन को नीचे लिख दीजिए, तीन से आप नौ में डिवाइड करेंगे तीन आएगा, ठीक। तो ये वाला जो रेशियो है ये इसी हिसाब से है, मतलब जैसे जिस सिस्टम से इसको अरेंज किया गया है उसी सिस्टम से सी वाला है इसमें। इसके बाद 131 को देखते हैं। यहाँ देखिए एक निश्चित कोड में डिजिटल को लिखा गया है 20933, ऐसी ही कोडिंग आपको करनी है पेंसिल्स की, तो कैसा कोड आपको मिलेगा बताइए। अब इसमें तो आप कोडिंग कर लेंगे तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी होना चाहिए, आप करके देखिएगा इसका बी आएगा three five three four zero, three five three four zero यहाँ आप देख रहे हैं। इसके बाद 132 को देखते हैं। यहाँ पर नंबर ऑफ ट्रायंगल, ये टेलीग्राम का सिंबल बना हुआ है, लेकिन इसका इस्तेमाल करके आपसे त्रिभुजों की संख्या पूछी जा रही है, ठीक। टेलीग्राम आप ऐसे बखूबी यूज करते हैं, लेकिन यहाँ बताइए।
तो इसमें जो नंबर ऑफ ट्रायंगल है वो कितने होंगे बताइए? इसमें तीन ही ट्रायंगल हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है। पाँच और सात के फेर में मत पड़िएगा, सिर्फ तीन है, गिनकर देख लीजिएगा। 133, फाइंड द मिसिंग नंबर। अब ये क्यूब वाला आप देखिए, इसमें क्यूब में आपको मिसिंग नंबर ढूंढना है। जो अंतिम क्यूब है ना, इसमें ऊपर की जो ऊपर का जो फलक है इस पर संख्या नहीं लिखी हुई है। तो 133 जो आप देख रहे हैं इसका सही जवाब ए हो जाएगा। यहाँ पर एक भरा जाएगा, ठीक है, यहाँ पर एक भरा जाएगा, इसके ए वाले ऑप्शन को चुनेंगे। प्रश्न संख्या 134, यहाँ देखिए ये आकृति जो है बनी हुई है, यहाँ आप देख रहे हैं, इसका दर्पण प्रतिबिंब आपको बताना है कैसा बनेगा, मिरर इमेज कैसी बनेगी। तो मिरर इमेज इसकी कैसी बनेगी, जैसा है वैसी ही बनेगी, इसमें उल्टा सीधा तो कुछ है नहीं कि इसमें हम एंबुलेंस वाली स्टाइल में देखेंगे कि अक्षर उलट जा रहे हैं। यहाँ तो आप उल्टेंगे चाहे पलटेंगे, ये जैसा है वैसा ही दिखने वाला है, क्योंकि ये सर्कुलर शेप का है और इसमें डिज़ाइन भी उसी प्रकार से बना हुआ है। तो ए को चुनेंगे, कॉमन सेंस की बात है। 135 को देखते हैं। यहाँ देखिए जो विकल्प है उसमें से आपको वो संख्या चुननी है जो कि क्वेश्चन मार्क की जगह आए, तो बी डी एच जे, अब उसके बाद क्या भरेंगे ये आपको बताना है। तो इनका पैटर्न आपको पता होना चाहिए। देखिए 135 और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें सी होगा, टीवी भरेंगे। अब टीवी क्यों भरेंगे, रीज़न होना चाहिए ना इसके पीछे। तो यहाँ पर वही प्लस छः प्लस छः वाला जोड़ दीजिए, मतलब छः छः जोड़ते जाइए। बी का एच से कनेक्शन बिठा लीजिए, डी का आप जे से बिठा लीजिए। पहले पहले छः जोड़िए, उसके बाद फिर एच जे का अगर टीवी से जोड़ते हैं तो उसमें बारह जोड़ दीजिए, तो इसमें एक सीक्वेंस बनेगा। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, सी वाला हो जाएगा, टीवी, है ना। इसके बाद 136 को देखते हैं, यहाँ आ जाइए। यहाँ पर कहा गया कि 33 प्लस छब्बीस बराबर अगर 15 होता है तो फिर यहाँ पर दो अलग अलग दिए हुए हैं। 33 प्लस छब्बीस बराबर 15 दिया है और 24 प्लस 15 बराबर 11 दिया है, तो फिर 42 और 26 जोड़ेंगे तो कितना आएगा। यहाँ सामान्य गणित नहीं बल्कि लॉजिक काम करेगा। तो यहाँ जब आप निकालेंगे ना तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका बी वाला, 16 आएगा, ठीक 16 आएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं जो कि है 137। और 137 में कहा गया कि कौन सा शब्द अंग्रेजी शब्दकोश में तीसरे स्थान पर आएगा। तो यहाँ योक लिखा है, यार्ड लिखा है, यूथ लिखा है और यॉर्निंग लिखा है। तीसरे स्थान पर डिक्शनरी में आपको कौन सा मिलेगा बताइए। तो यहाँ जो तीसरे स्थान पर आपको शब्द प्राप्त होगा वो है योग, और ये ए वाले ऑप्शन में आपको मिलेगा, ये हमने चुना। 138, 138 में पूछ लिया गया कि जिस प्रकार पुष्कर सिंह धामी का संबंध उत्तराखंड से है, वैसे ही सिद्धरामैया का संबंध किससे है। तो पहली चीज़ पुष्कर सिंह धामी है कौन, ये आपको पता है, तो उसी आधार पे आप कनेक्शन लगा लीजिए। तो यहाँ राज्य चुनिएगा, तमिलनाडु होगा, कर्नाटक होगा, यूपी होगा कि गोवा होगा। तो पुष्कर सिंह धामी क्या है, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री। तो वैसे ही यहाँ पर सिद्धरामैया का कनेक्शन किससे हो जाएगा, कर्नाटक से हो जाएगा। आपने बी को चुना। प्रश्न संख्या एक सौ उनतालीस को देखें, यदि अंक दो और अंक तीन को आपस में बदल दें तो जो नीचे समीकरण बना हुआ है, नीचे एक इक्वेशन बना हुआ है, इसका मान कितना होगा। मतलब दो और तीन की अदला बदली कर दें तो यहाँ जो इक्वेशन होगा वो बदल जाएगा थोड़ा सा। अब कैलकुलेशन करके जब आप निकालेंगे तो इसका जो सही जवाब है वो इसमें ए हो जाएगा, अट्ठासी आएगा।
और अंतिम प्रश्न देखिएगा, इसमें कहा गया कि find the wrong number in the series. ये जो series बनी हुई है, नंबर series दी हुई है, इसमें से रॉन्ग नंबर यानी गलत संख्या का चयन आपको करना है। छब्बीस, सोलह, बारह, ग्यारह, तेरह, कोई एक संख्या इसमें गलत भरी हुई। और जो गलत संख्या भरी हुई है वो आपकी डी वाली है, यानी तेरह। तेरह इसमें नहीं होना चाहिए था, ये इसमें series में गलत दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये mock test कंप्लीट किया है। ऐसे ही OFFLINE test आपको वीडियो के माध्यम से एक्सप्लेन करके दिए जाएंगे। थोड़ा लंबा वीडियो अवश्य ही था, लेकिन सारे प्रश्नों पर विस्तार से चर्चा की गई है। इसमें इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।